अतीत को मैं कोई खास महत्वन नहीं दिया करता हूँ और नहीं उसके बारे में शायत कभी सोचता हूँ फिर भी संचेप में मैं यह बताना चाहता हूँ कि किस तरह से मैं एक अध्यात्मिक सिक्षक बना और किस तरह से यह किताब वजूद में आई अपनी उम्र के तीसवे साल तक मैं लगभग लगतार ही व्यग्रता, चिंता और मन स्ताप की अवस्था में रहता आया था जिसके बीच में कभी कभी आत्म घाती और साथ का दौर भी आ जाया करता था यह बताते हुए अब तो मुझे ऐसा लग रहा है, जैसे कि मैं अपने पुरुव जनम की या किसी और के जीवन की बात को आपको बता रहा हूँ मेरे 29 जनम दिन के कुछ ही दिनों बात की बात है, कि एक सुबह जब मेरी निद काफी जल्दी खुल गई थी, तब एक अजीव सी घाबराहट का एसास मुझे पर हावी था इससे पहले भी कई बार में ऐसी अवस्था में जाग चुका था, तेकिन पिछली किसी भी बार की अपेक्छा, इस बार यह एसास कुछ अधिखी सगन था रात का सनाटा, अंधेरे कमरे में फरनीचर के धुंदली आकिरतियां, कहीं दूर से गुजरती रेल की आवाज, वो सब कुछ, मुझे इतना गैर, इतना खराब, इतना बेमानी लग रहा था कि उसने मेरे अंदर संसार का प्रती, एक गहड़ी विरक्ती, और उची और अनिक्छा पैदा कर दी लेकिन सबसे बड़ी अनिक्छा वो और उची तो मेरे अपने अस्तित्व के प्रती थी दुख के इस बोज को ढोते-ढोते जिन्दा रहने का क्या मतलब है इस आव विराम संगर्स में जूशते हुए जीना क्या जरूरी है मैं महसूस कर रहा था कि जिन्दा रहने की सहज इक्छा के मुकाबले जीवन को खत्म कर देने की, अपने वजूद को मिटा देने की एक प्रबल इक्छा उस समय अधिक सबल हो गई थी अपने इस जीवन को मैं अब और नहीं खीच सकता यहीं बात मेरे मन में बार बार आये जा रही थी और तब अचानक ही मैंने ध्यान दिया कि एक अजीब सा विचार मेरे ही अंदर से उठकर आ रहा है मैं एक हूँ या दो हूँ अगर मैं अपने जीवन को खीच नहीं पा रहा हूँ तो फिर तो मुझे में दो अस्तित्व मौझूद है मैं और यह जीवन जिसे कि मैं खीच नहीं पा रहा हूँ ऐसा हो सकता है मैंने सोचा लेकिन उनमें से एक ही तो वास्तुईक होगा इस अनोखे बोट से मैं इतना चकित था कि मेरा दिमाग एकदम ठाहर सा गया था हाला कि मैं पित्र सचेत था लेकिन मन एकदम विचार रही था फिर मुझे लगा जैसे मैं किसी शक्ति के अंदर शक्ति के एक भावर में घुमता हुआ नीचे की और जा रहा हूँ आरंब में तो इसके गती धीमी थी लेकिन फिर तेज होती गई एक प्रचंड भैने मुझे दबोच लिया था और मेरा सारा शरीर कांपने लगा था तब मुझे ये शब्द सुनाई पड़े किसी भी चीज का परतिरोध ना करो यह ध्वनी जैसे मेरे ही हिर्दे स्थल से आई थी मैं खुद को एक सुन्य में खीचता हुआ महसूस कर रहा था और मुझे यह भी लग रहा था कि वह सुन्य वह रिक्तिता कहीं बाहर नहीं बलकि मेरे ही भीतर है और फिर अचानक ही मेरा वह भय तिरोहित हो गया और फिर मैंने खुद को उस सुन्य में उतर जाने दिया इसके बाद क्या हुआ वह मुझे याद नहीं है मेरी नींद खिड़की के बाहर चीडियों के चहकनी की आवास से तुटी ऐसा लग रहा था जैसे ऐसी ध्वनी मैंने पहले कभी नहीं सुनी थी मेरी आखे अभी भी बन थी लेकिन मुझे एक किमती हीरे की छवी दिखाई दी जी हाँ, हीरा अगर ध्वनी कर सकता तो उसकी ध्वनी साइद ऐसी ही होती मैंने अपनी आखे खोली भोर की पहली किरने पर्दों से छन छन कर अंदर आ रही थी बिना कोई विचार किये मैंने महसूस किया मुझे भान हुआ कि जितना हम जानते हैं उससे कही अधिक तो अभी परकाश में आना सेस है और वह असीम है पर्दों में से जागता वह सौम्य जियोतिर में परकास साख्षात प्रेम था मेरी आखों में आशु छलक आये थे मैं उठ गया और कमरे में जहर कदमी करने लगा वह कमरा मेरा जाना पहचाना था लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैंने वह कमरा पहले कभी देखा ही नहीं था हर चीज एकदम नई और पहली बार देखी जा रही लग रही थी मानो वह अभी अभी अस्तितों में आई हो मैंने कुछ चीजों को उठा कर देखा पैंसिल को एक खाली बोतल को और उनकी सुन्दरता वह सजीवता को मंतरगमुग्ध होकर देखता रह गया उस दिन मैं सहर में घूमता रहा और इस धर्दी पर जीवन के चमतकार पर विश्मित वचकित होता रहा जैसे इस संसार में मैंने अभी अभी जन्म लिया हो अगरे पांच महीनों तक मैं एक अन्वरत व अव विच्छिन गहन शान्ती व अनन्द की अवस्था में रहा उसके बाद उसकी सिद्धत कम होने लगी या ऐसा सायदा इसलिए लगा क्योंकि वहीं अब मेरी सुभाविक अवस्था रहने लगी थी अपने सांसारी कामकाज में तब भी करता रहा था लेकिन मुझे यह बहुत तो हूँ ही गया था कि जो कुछ भी मैं करूंगा वो शायद ही उसमें कोई इजाफा करे जो कि मेरे पास पहले से ही है दरसल मैं यह तो जान गया था कि मेरे साथ कुछ बहुत ही महतुपूर्द अर्थपूर्द वह सांकेतित घटित हुआ है लेकिन वह क्या है यह मैं नहीं समझ पा रहा था और यह बात मेरी समझ में तब तक नहीं आई जब तक की कई साल तक अध्यातमिक ग्रहंतों का अध्यन करने और अनेक अध्यातमिक गुरूओं की संगत में रहने का बात मुझे यह भान नहीं हो गया कि लोग जीस चीज की तरास में है वह तो मुझे पहले ही प्राप्ट हो चुकी है मैं समझ गया कि उस रात की पीरा के सखन दबाव ने दुख और भैसे भरे मेरे अहंग के साथ मेरी तादत मेयता से मेरी चेतना को बलपुर्वक अलग कर दिया है वह अहंग जो की मुलता मंद वारा रचीत एक मिथ्या रूप में ही हुआ करता है निश्ची थी वह अलग वह असंग किया जाना इतना जोड़दार रहा था कि मिथ्या तसा दुख रूपी वह अहंग ततकाल ही पूरी तरस ऐसे द्वस्त हो गया जैसे हवा से फुलाए गए खिलोने में से डाट को निकाल दिया गया हो उसके बाद जो कुछ सेस रह गया था वह था मेरा वास्तुविक सरूप यानि सदा सरवदा विद्धमान रहने वाला जो मैं हूँ अर्थात नाम वो रूप के साथ तादात में किये जाने से पहले वाली मिरी चितना अपनी विसुद अवस्ता में बाद में अपने अंदर इस्थित उस खेत्र में परवेश करना भी मैंने सीखा जो की समय वो मिर्थियू से परे रहता है जिसे की मैंने उस सुन्य में लेकिन पूरी तरह चेतन्य रूप में अनुभव किया था मैं इतनी अर्णी विचर्णिया अनंद तथा पवित्रता की अवस्ताओं में रहा कि जिस आरंभिक अनुभव का वर्णन मैंने अभी उपर किया है वो अभी इनकी तुल्दा में फिका पड़ जाता था एक ऐसा भी समय आया कि जो भौती वो संसारिक इस्तर पर मेरे पास कुछ नहीं बचा ना कोई संबंध न रोजगार न घर और नहीं समाजिक पड़िभासा वाली कोई पहचान लगवग दो साल मैंने पार्कों की बेंचों पर परम अहर्द की अस्था में बैठे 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 ब्यतित किये वैसे तो ऐसे परम सुंदर अनुभाव का आना जाना होता रहता है लेकिन किसी भी अनुभाव की तुल्ला में साइध जो सबसे अधिक मौलिक अनुभाव रहता है वह है अपने अंदर सांती के उस अंतर प्रवाह का बना रहना जो कि उस रात से मुझे छोर कर फिर नहीं गया है कभी कभी तो यह बहुत सबल हो जाता है इतना सबल कि लगवग इस पर्स गोचर हो जाए और दूसरे भी उसे महसूस कर पाएं और कभी कभी यह प्रिश्ट भूमी में चला जाता है कहीं दूर बज़ती संगीत की किसी स्वर्द लहडी की तरह हो जाता है बाद में लोग अकसर मेरे पास आने लगे और कहने लगे जो आपको मिला है वह मुझे भी चाहिए क्या आप मुझे वह दे सकते हैं या उसको पाने का तरीका बता सकते हैं और मैं कहता है वह तो आपके अंदर पहले सही है उसे आप बस महसूस नहीं कर पा रहे हैं और वह इसलिए क् आपका मन बहुत अधिक शूर मचाय रखता है। मेरा यहीं उत्तर बाद में एक पुस्तक के रुप में विक्षित हो गया जो की अब आपके हाथों में है। इससे पहले कि मैं जान पाता मुझे पुना एक संसारिक पहचान दे दी गई थी। मुझे एक अध्यात्मिक सिक्षक कहा जाने लगा था वह सत्य जो आपके भीतर विराजमान है। उनकी स्वेक्षा के लिए, उनके चुनौती सरीखे प्रशनों के लिए और सुनने की उनकी उत्सुकता वतत्परता के लिए। उनके बिना यह पुस्तक अस्तित में नहीं आपाती। वे लोग उन अध्यात्मिक अग्रदूतों में से हैं, जिनका समुदाय अभी छोटा अवस्य हैं, लेकिन स्वभाग से वह बढ़िधी कर रहा है। यह वे लोग हैं जो उस मुकाम पर पहुँच रहे हैं, कि जहां की वे इतने सक्षम हो जाएं, कि विरास्त में मिलने वाले उन सामुहिक मानसिक संसकारों को, उन धर्रों को तोर कर बाहर आ सकें, जिन्होंने चीरकाल से मनस्यों को दुख के बंधन में डाला हुआ है। मुझे विश्वास है कि जो लोग इतने आमूल रुपांतरन के लिए तयार हैं, उन तक पहुँचने का रास्ता यह पुस्तक अपने आप खोज लेगी और उनके लिए यह एक उत्प्रेड़क का काम करेगी। मुझे यह भी आशा है कि यह पुस्तक उन अन्य अनेक लोगों तक भी पहुँचेगी जो इसकी विश्वास्तु को विचारने महसूस करेंगे। और उनके भीतर सजग वसजी हो उठे। यह पुस्तक जिस रूप में है वह सेमिनारों, ध्यान के कक्छाओं और नीजी परामर्स वाले सत्रों के दवरान पूछेगर प्रश्णों के उत्तर के रूप में खुद वा खुद बनती चली गई है और इसलिए मैंने इसे प्रश प्रश्णों वह उत्तरों को तो मैंने शर्ष सब्द जयों कातियों लिख दिया है। पूर्ण रहा है कि उसे मैंने वैसा बोला भी नहीं था। संपादक त्वरा भी कुछ अत्रिक्त प्रश्णों पूछे गए हैं ताके कुछ मुद्दों को अलधिक इस पश्टिता दी जा सके। पहले पन्ने से अंतिम पन्ने तक आप देखेंगे कि ये समवाद दो विभीन इस्तरों के बीच लगतार बदलते रहते हैं। एक इस्तर पर तो मैं आपका ध्यान उस चीज की और आक्रिष्ट करता हूँ कि जो मिथ्या आपके अंदर बैठी हुई है। वहाँ मैं मानविय अच्चय तन्यता तथा उसके विकार विक्रिति वाली प्रक्रिति के बारे में वात करता हूँ और उसके सर्व समानने रूप से प्रकट होने वाले वयोहार के बारे में यानि समानी समंधों में होने वाले द्वंद वा टकराव से लेकर कभी लों और देशों के बीच होने वाली यूद इस्थिती तक यह ग्यान होना बहुत महत्पुर्ण है क्योंकि मिथ्या को मिथ्या का रूप में असत को असत के रूप में, खोट को खोट के रूप में, गलत को गलत के रूप में देखना, नो कि उसे खुद के रूप में देखना जब तक आप यह नहीं सीख रहे थे, तब तक कोई स्थायर रूपांतरन आप में नहीं आ सकता और इसलिए आप मिथ्या, माया, मोह और भरम में पुना पुना फस्ते रहेंगे और इसी कारण दूख के किसी न किसी रूप में भी इस इस तर पर मैं आपको यह भी पताता हूँ कि जो कुछ भी मिथ्या, असत, खोट या गलत आपके भीतर है उसे कैसे आप अपना स्वरूप ना बनाए और कैसे उसे अपनी व्यक्तिगत समस्या ना बनाए ना माने, क्योंकि इसी तरह तो मिथ्या अपने अस्तितु को इस्थाईत्व दिया करता है दूसरे इस्तार पर मैं मानवत चितना के परम सोरूप, परम रुपांतरन की बात करता हूँ कभी भविश्य में होने वाले किसी संभावना की तरह नहीं बलकि अभी इसी समय उप्रवद रुपांतरन के रूप में चाहे आप कोई भी हो और कहीं भी हो इसमें आपको बताया जाता है कि कैसे आप अपने मन की गुलामी से खुद को मुक्त करें कैसे आप चैतन्यता वाली इस आत्म ग्यान की अवस्था में परवेश करें और कैसे इसे अपने दिन परतिन के जिवन में बनाये रखें पुस्ता के इस स्तर पर शब्दों को हमेशा ही कोई जानकारी देने के प्रयोजां से प्रयोग नहीं किया गया है बलकि उन्हें पढ़ने के साथ आपको नई चेतना में परवेश दिलाने के लिए तयार किया गया है बार-बार मैं प्रयास करता हूँ कि आपको अब में अत्यंत चेतन्य विद्धमानता वाली काल निरपेक्ष अवस्था में यानि अतीप वभुश में न भटकने वाली अवस्था में अपने साथ ले चलूँ ताकि आपको आत्मग्यान का स्वात चखा सकूँ जो मैं कह रहा हूँ उसे जब तक आप अनुभूत करने योगिन नहीं हो जाते तब तक वे अंश आपको पुनाराविर्थी जैसे लग सकते हैं लेकिन जब आप उसे अनुभूत करने में सक्षम हो जाएंगे तब मेरा विश्वास है कि आप जान जाएंगे कुन में बहुत अधिक अध्यात्मिक शक्ती है और आपके लिए वे इस पुस्तक के सबसे अधिक फलदाई अंसो की तरह हैं क्योंकि हर व्यक्ति के अंदर आत्म ग्यान का वीज मौझूद रहता है इसलिए अक्सर में खुद आपके अंदर बैठे उस घ्याता से बात किया करता हूँ जो विचारक के पार रहता है यानि वह अंतरात्मा जो की अध्यात्मिक सत्य को तुरंत पहचान लिया करती है उस के लिए वहाँ पढ़ना रोक सकते हैं शांत बैठ सकते हैं और अभी जो कुछ पढ़ा गया है उसे महसुस कर सकते हैं उसके सत्य को अनुभाव कर सकते हैं इस पुस्तक में अनेक अन्य जगा भी ऐसी आ सकती है जा आप स्वता और स्वेक्षा से थोड़ा थमना चाहोंगे त प्रजेंस लेकिन आप पढ़ते जाएगा जब आप पढ़ते जाएंगे तब आपके दिबाग में कभी कुछ प्रश्ट उठेंगे तो कभी कुछ अपतिया उठेंगी उनका उत्तर आपको इस किताब में शायद कहीं आगे मिल जाए या यह भी हो सकता है कि जैसे जैसे अपने अंदर भी गहरे उठरते जाएंगे वैसे वैसे वे प्रश्ट वे अफतिया आपको और प्रसांगे की लगने लगें इस किताब को क्योल अपने दिमाग से ना पढ़ें पढ़ते पढ़ते अगर आपके अंदर की गहराई से उठती कोई सद्भाव की अनुक्रिया दिखाई दे और जो पढ़ा गया है उसके प्रतिस्वी कारुकती सुनाई दे तो उस पर ध्यान दे मैं आपको कोई ऐसा अध्यात्मिक सक्ते बता ही नहीं सकता जिसे कि आपका अंतर्मन पहले से ही न जानता हो जो कुछ मैं कर सकता हूँ वह केवल इतना है कि आपको याद दिला दूँ कि आप क्या भूल गये हैं और तब जिवन्त ग्यान वह ग्यान जो पुरातन होतुए भी नितनूतन रहता है जाग जाता है और आपके शरीड के भीतर हर एक कोजिका से प्रस फुटी थोने लगता है हमारा मन हमेशा ही वर्गी करन करना और तुलना करना पसंद किया करता है लेकिन यह किताब आपको बेहतर प्रिदाम तब देगी जब आप इसके सब्दों वो परिभासाओं की तुलना अन्य सिक्षाओं के सब्दों वो परिभासाओं से नहीं करेंगे अन्य था आप भ्रम नहीं अर्थ रखते हो किसी भी सब्द के साथ पंध मत जाए सब्द तो केवल वे पाइदान है जिन पर कदम रखते हुए हमें आगे बढ़ना होता है और फिर तुरंत ही उन्हें पीछे छोड़ देना होता है मैं जब जीजस या बुद की किसी उक्ती का उलेह करता हूँ या एक कोर्स अफ मिरेकल से या अन्य किसी सिच्छा से किसी उद्धरन का उलेह करता हूँ तब मैं कोई तूलना करने के लिए ऐसा नहीं करता हूँ बलकि आपका ध्यान इस तत्य की और अक्रिष्ट करने के लिए करता हूँ कि सार तत्यों के रूप में अध्यात्मिक संदेश एक ही है और एक ही रहा है भले ही उसे भीन-भीन परकार से अभिव्यक्त किया गया हो इन में से कुछ जैसे की प्राचीन धर्म इतने सारे बाहरी और असंगत आडंबरों से इसकदर लग चुके हैं कि उनका अध्यात्मिक सार वो सच्टो लगवक छिपी गया है इसलिए काफी हद तक उनका गहरा अर्थ अब पहचान में ही नहीं आ रहा है और यहीं कारण है कि अपनी रुपांतरन कारी शक्ति को उन्होंने खो दिया है जब मैं प्राचीन धर्मों से या अन्य सिक्छाओं से कोई उधरन देता हूँ तब मैं ऐसा उनके गहन अर्थ को प्रकट करने के लिए और इस परकार उनके रुपांतरन कारिश शक्ति को पुणा उजागर करने के लिए ही किया करता हूँ खास तोर से उन पाठकों के लिए जो कि उन धर्मों या सिक्छाओं के अनुयाई है उनसे मेरा कहना है सत्य के लिए कहीं अन्यात्र जाने की कोई आवशक्ता नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आप में पहले सही है उसमें ही गहराई तक कैसे उतरा जाए अधिकतर मैंने यहीं प्रयास किया है कि मैं वह सब्दावलिष प्रयूक्त करूँ जो याथा संभाव सर्वधम संभाव वाली हो ताकि अधिक से अधिक लोगों की समझतक बात पहुँच सके इस पुस्तक को काल के प्रभाव में न आने वाली एक परम अधियात्मिक सिक्षा का तथा सभी धर्मों के सारांस का एक आधुनिक संस्क्रन कहा जा सकता है इसे किसी बाहरी सुरोच से नहीं लिया गया है बलकि भीतर के ही एक सच्चे सुरोच से लिया गया है इसलिए इसमें कलपनाओं, अटकलों और अनुमानों वाला कोई सिधान शामिल नहीं किया गया है मैं अपने आंतरिक अनुभाव में से ही बोलता हूँ और कभी कभी मैं अगर जोड़ देकर बोल रहा होता हूँ तो ऐसा मैं अवरोध की उन बहारी परतों को हटाने के लिए करता हूँ जो कि आपके मन पर लदी हुई है और आपको अपने भीतर के उस स्थल पर ले जाने के लिए करता हूँ जिसे कि आप पहले से ही जानते हैं वैसे ही जैसे कि मैं जानता हूँ वह अस्थल जहांकि सत्य को सुनकर पहचाना जा सकता है और तब आप में उल्लास, प्रसंता और उत्थित सजीवता का एक भाप्रस्पुटित होता है जैसे आपके अंदर कोई कह रहा हो हाँ मैं जानता हूँ कि यही सत्य है आत्म ग्यान में सबसे बड़ी बाधा आत्म ग्यान या एनलाइटमेंट क्या होता है या एक भीखारी तीस से भी अधिक वर्षों से एक सरक्टे किनारे बैठकर भीख मांगा करता था एक दिन एक अजनभी उसके पास से गुजरा उसको देखकर भीखारी अपनी आदत के अनुसार गिरगराया कुछ पैसा दे दे बाबा मेरे पास छुट्टा नहीं है उस अजनभी ने कहा और फिर भीखारी से उसने पूछा जिस पर तुम बैठे हूँ वह क्या है भीखारी ने लापरवाहिस से जवाब दिया कुछ नहीं ये तो एक पुराना लकडी का बक्सा है मैं तो नजाने कब से इसी पर बैठता आया हूँ अजनभी ने पूछा इसमें क्या है कभी देखा भीखारी बोला नहीं तो क्या करना है देखकर क्या होगा इसमें कुछ नहीं अजनभी ने जोड़ देकर कहा अरे भाई तनी की देखो तो सही भीखारी ने बड़ी कोशिस करके और बड़ी मुश्किल से उसका धकन खोला तो अश्चड़ और विश्वास और खोशी से उसकी आँखे खुली की खुली रह गई जब उसने देखा कि वह बक्सा तो सोने कसी को से भरा हुआ था मैं उसी अजनभी जैसा ही हूँ जिसके पास आपको देने के लिए तो कुछ नहीं है लेकिन वह आपको अंदर जाकने के लिए कह रहा है बाहर रखे किसी बक्से के अंदर नहीं जैसा कि कहानी में बताया गया है बलकि उससे भी बहुत निकट खुद अपने अंदर जाकने के लिए लेकिन मैं कोई भिखारी तो नहीं हूँ साइद आप ऐसा कहे है हर वह व्यक्ति जिसे की अपनी असल दौलत नहीं मिली है और उस दौलत के साथ आने वाला आत्मा का अनंद और गहडी तथ अविचल सांती भी जिसे नहीं मिली है वह विखारी ही तो है भले ही उसके पास धेड़ सारी सांसारिक सपत्तिक की नहो ऐसे लोग सुख या उपलब्धी के चंद टुकरों के लिए मान्यता, सुरक्षा और प्रेम के लिए बहार भटकते रहते हैं जबकि असल खाजाना तो खुद उनके भीतर ही मौजुद रहता है जिसमें कि ये सब चीजे तो सामे रहते ही है साथ ही ये खाजाना किसी भी ऐसे खाजाने के मुकाबले असीम रूप से महान होता है जो कि ये संसार उन्हें देश सकता है आत्मग्यान ये एनलाइट्मेंट शवद में एक अति मानुए उपलब्धी वाले विचार के कल्पना कर ली गई है और हमारा अहम इसे इसी रूप में देखना पसंद भी करता है लेकिन आत्मग्यान का सिधा सच्चा अर्थ है अपने बिइंग के साथ अभिंता की अवस्था में रहना यानि खुद को अपने अस्तितु से भिंदा समझने की एक स्वभाविक अवस्था में रहना यह किसी ऐसी चीज के साथ जूड़ने की अवस्था है जो आपड़ी में है और विनासी है जो की तत्व रूप में तो वह आप ही है लेकिन फिर भी वह आप से कहीं अधिक महान है नाम और रूप से परे अपने सच्चे स्वरूप को पहचानना है यह इस अभिनात्तों को इस एक्यात्तों को अनभाव करने में अक्षम होना ही तो प्रित्थक्ता कवव भिनता का भ्रम पैदा किया करता है खुद से भी और अपने चारों तरफ के संसार से भी तब आप स्वयम को जाने अंजाने एक अलग विलग खंड के रूप में देखने वह महसूस करने लगते हैं इसमें इससे आपमें भाय का सामावेश हो जाता है और परिनाम सरूप आपके भीतर बाहर द्वन्द का रहना एक समाने अवस्था बन जाती है आत्मग्यान के लिए बुद्ध द्वारा दी गए सीधी सरल परिभासा मुझे बहुत अच्छे लगती है दुख का अंध हो जाना इस परिभासा में अलोकिता या दिव्यता जैसा कुछ नहीं है फिर भी एक परिभासा के रूप में यह सचमुच अधूरी है यह तो बस इतना बताती है कि आत्मग्यान क्या नहीं है दुख का नौ होना लेकिन जब कोई दुख नहीं रहता तब शेष क्या रह जाता है बुद्ध इस पर मौन है और उनके मौन में यह संकेत समाहित है कि इसे आपको अपने लिए स्वयम ही खोजना होगा उन्होंने एक नकरात्मक परिभासा का प्रियुक इसलिए किया है ताकि मन इसे कोई ऐसे चीज नव बना डाले जिस पर विश्वास कर लिया जाए या मन इसे कोई अलोकिक या दिवी उपलब्धी ना बना डाले यानि वह इसे कोई ऐसा लक्ष ना बना डाले जिसे पाना आपके लिए समभाव ही न हो बुद्ध दुआरा इतना सतर्क कर देने के बावजूद भी अधिकास बौध यहीं मानते हैं कि आत्म ग्यान तो किवल बुद्ध के लिए था उनके लिए नहीं है कम से कम इस जिवनकाल में तो नहीं अपने बीइंग शम्द कब प्रियू किया है क्या आप बता सकते हैं इसे आपका क्या अभिप्राय है बीइंग वह है जो शास्वत है अमर है छीरिस्थाई है यह वह जिवात्मा है जो जन्दम बरण के चक्र में रहने वाले असंखी रूपों से परे एक समीकित जिवन है तथा पी यह बीइंग यह अस्तित्व किवल पार वह परे ही नहीं है बलकि हर रूप के अंदर अपने अंतरतम, अद्रिश तथा और विनासित तत्व के रूप में यह विद्वान रहता है इसका तत्व पढ़ी अया है कि यह आपकी अंतरात्मा के रूप में आपके वास्त्विक सोरूप में अभी भी उपलव्द है लेकिन अपने मन से इसे पकड़ने का प्रयास मत कीजिएगा इसे समझने का भी प्रयास मत कीजिएगा आप इसे किवल तब जान सकते हैं जब आपका मन बिलकुल निश्चल हो, बिलकुल सांथ हो जब आपका अवधान पुरी तरह से और नितान्त रूप से अब में हो जब आप अब में बिदमान हो तब बीइंग को मुसूस किया जा सकता है लेकिन मानसिक इस तर पर उसे कभी समझा नहीं जा सकता बीइंग के प्रती सजगता को पुना प्राप्त कर लेना और उस सजगता की बोध अनुभूती की अवस्था में अवस्थित रहना यहीं है आत्मक्यान अनलाइटमेंट जब आप बीइंग कहते हैं तब किया आप इश्वर के बारे में बात कर रहे होते हैं और अगर ऐसा है तो आप इश्वर शब्द का ही प्रयोग क्यों नहीं करतें हजारों वर्षों से इश्वर शब्द का ब्राध दुरुप्योग होता आया है और इसलिए यह शब्द अपना अर्थ खो चुका है इसका कोई अर्थ नहीं रह गया है मैं इस शब्द का प्रयोग तो करता हूँ लेकिन बस कभी कभी दुरुप्योग से यहां मेरा अभिप्राया है कि जिन लोगों ने पवित्रता के इस सब्राज की इस शब्द के पीछे के अनंत विस्तार की एक जलग भी नहीं देखी है वे लोग इसका प्रयोग इतने द्रिट विश्वास के साथ करते हैं जैसा कि वे जानते हैं कि वे किस बारे में बात करने हैं या इश्वर के विरुद वे ऐसे बहस करते हैं जैसे कि वे जानते हैं कि वे क्या चीज है जिसे वे औस्विकार कर रहे हैं ऐसा दुरुपियों बेतु के विश्वासों, हट धर्मिताओं और आंकार भड़े मिथ्या आभासों को जरम देता है जैसे मेरा यह हमारा इश्वर ही एक मात्र वास्तुक इश्वर है और तुम्हारा इश्वर मिथ्या है, भ्रहम है यह निच्से की यह परसुद उकती इश्वर मर चुका है यह इश्वर सब्द आज एक सीमित वस्वकुचित अवधारना बनकर रह गया है जैसे ही इस शब्द को बोला जाता है तो तुरंत एक मांसिक चवी उभर कर आती है हलांकि अब वह एक सफेद दाढ़ी वाले ब्योब्रित व्यक्ति की चवी तो शायद नहीं बनती लेकिन इश्वर सब्द सुनने पर या सोचने पर आप किसी ऐसे व्यक्ति या किसी ऐसी चीज का तो मांसिक चितरण कर ही लेते हैं जो कि आप से बाहर कही है और हाँ वह व्यक्ति या चीज प्राया पुलिंग हुआ करती है इश्वर, बीइंग या कोई भी सामानार्थि शब्द नो तो उस शब्द के पीछे की अनिर्वचनिया और अवर्ननिया वास्त्विक्ता को परवाशित कर सकता है और नो ही व्याख्या कर सकता है इसलिए एक मात्र महत्पुन प्रश्णिया है कि या शब्द जिसकी और संकेत करता है क्या उसे अनुभाव करने में वो आपके लिए सहायक सिध होता है या बाधक बनता है क्या यह शब्द खुद से परे उस वास्त्विक्ता की और संकेत करता है जो की अत्यांत गुड है अनुभावत्तीत है या यह खुद को आपके मन में केवल एक ऐसी अधारना के रूप में एक ऐसी मासिक मुर्ती के रूप में बड़ी असारी से ढल जाने देता है जिसमें की आप विश्वास रखते हैं बीइंग शब्द कुछ भी ब्यान नहीं करता और इश्वर सब्द भी नहीं करता तथा पी बीइंग शब्द के साथ एक अच्छी बात या है या कोई सीमित वसंकुछित आवधारना नहीं है यह शब्द उस असिम अद्रिश को घटा कर एक सीम पूलता तो है और आपकी अपनी विद्वानता की अनुभूती के रूप में यानि मैं यह हूं या मैं वह हूं के बजाए मैं हूं के बोत के रूप में बीइंग के रूप में यह आपकी तुरंद पंगुच में रहता है इसलिए बीइंग शब्द और बीइंग को अनुभ इसा तादात में कर लेना यानि उसके साथ एककार वह एक जान हो जाना ही सबसे बड़ी बाधा है ऐसा करना विचार को अनिवारे बना देता है विचार को सोचने को रोग पाने में अस्मर्थ होना एक दुखदाई अवस्था है एक बड़ा भारी कलेश है लेकिन हमें इसका भान इसलिए नहीं हो पाता है क्योंकि लगभाग हर कोई इसे पीडित रहता है इसलिए हमने इसे एक आम बात मान लिया है लगतार होता यह मांसिक सोर आपको आंतरिक शांती के उस परदेश में परवेश करद पाने से वंचित कर देता है जो कि बीइंग के साथ और प्रिश्तार चर्चा करेंगे दार्शनिक डेस्कॉट्स ऐसा मानता था कि उसने आधार मुद तथा वास्त्विक सत्य को पालिया है और इसलिए उसने यह वक्तव्य दिया चुकि मैं सोचता हूं इसलिए मैं हूं दरसल जिस सबसे बड़ी और बुनियादी गल्ती को उसने अपने शब्दों में प्रकट किया है और वह्या है कि उसने अपनी विचारना को बीइग के सम्तुल्य माल लिया है और अपनी पहचान को विचारना के सम्तुल्य आदता सोचने को मजबूर व्यक्ति यानि हम में से लगभग हर व्यक्ति इस पश्टिता एक प्रिथकता की अवस्था में रहा करता है एक निडंतर सम्नस्या तथा द्वंद वाले पागलपन की जटीलता से भरे संसार में रहा करता है वह एक ऐसे संसार में रहा करता है जोकि मन के लगातार बढ़ते विखंदन को दर्शाता है जबकि आत्म ग्यान अखंडिटा की पुर्णता की अवस्था होती है जीवन के प्रकट रूप इस संसार के साथ भी एकत्व और सांथी जीवन के अप्रकट रूप अपने अंतर्तम स्वरूप के साथवी एकत्व अर्थात भी इंग के साथ एकत्व और इसलिए यह एक सांथी में अवस्था होती है केवल दुखों का तथा भीतर बाहर के द्वन्त का अंत होना ही आत्म ज्यान हो जाना नहीं है बलकि अन्वरत और दिरंतर रूप से सोचते रहने की इस दुखदाईस दास्ता से मुख्ध होना भी यह है अपने मन के साथ खुद को तादात्मे कर लेना उसके साथ खुद को एक रूप व एक जान कर लेना यह धारनाओं, लेबलों, छवियों, दिशकर्सों और परिभासाओं का एक ऐसा धूदला परदा बना देता है जो सभी सच्चे समंधों में बाधक बन जाता है यह परदा आप और स्वयम आपके बीच, आप और आपके संगी साथियों के बीच, आप और प्रोकृति के बीच, आप और इश्वर के बीच आ जाता है यह विचार का परदा ही है जो प्रिथकता का, अलगाव का भ्रम पैदा कर देता है या भ्रम की एक आप है और एक बिल्कूल अलग कोई और है तब आप एक सारभूत तथे भूल जाते हैं कि सारेडिक प्रतिती तथा पिर्थक रूपो वाले इस्तर के नीचे नीचे आप जो कुछ भी है उसके साथ आप एक के है भूल जाने से मेरा अभिप्राय यह है फिर आपको यह एक कत्व एक स्वयम सिधर सत्य जैसा लगता ही नहीं है आप इसके सत्य होने का विश्वास भले ही कर ले लेकिन फिर भी आप जान नहीं पाते हैं यह सत्य है कोई विश्वास कितना ही सरल सुख़ लगे लेकिन खुझ अपनी अनुभूती द्वारा ही सत्य आपको बंधन मुक्त कर सकता है सोत्य राना तो जैसा एक रूग बन चुका है कोई रूग तब होता है जब चीजे संतुलन से बाहर हो जाती है उदाहरन के लिए शरीर में कोशिकाओं का विभाजित होना और उनका ब्रिधी करना इसमें कुछ गलत नहीं है लेकिन जब यहीं प्रकेडिया संगहटी शरीर रचना की अपेक्छा करती है तब कोई कोशिकाएं बहुत जनन करने लगती है और हम रोगी हो जाते है ध्यान दीजे मन एक बहुत ही उत्कृष्ट उपकरण है बसरते की इसका सही इस्तमाल किया जाए गलत तरीके से इस्तमाल किये जाने पर यह बरा विनाशकारी हो जाता है और भी इस पश्ट रूप से कहा जाए तो बात के और इतनी नहीं है कि आप अपने मन का इस्तमाल गलत तरीके से करते हैं बल्कि आम तोर पर आम तोर तो इसका तो आप इसका इस्तमाल करते ही नहीं है दरसल वो अभी आपका इस्तमाल किया करता है यही रोग आप समस्ते हैं कि आपका अपना मन है यह एक भ्रांती है भरम है मिथ्या अभास है यानि यह उपकरण आप पर हावी हो चुका है मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ यह सच है कि मैं काफी निरुद्दस से सोच विचार किया करता हूँ जैसा कि सभी लोग करते हैं लेकिन फिर भी मैं चीजों को पाने और पुरा करने के लिए अपने मन का इस्तमाल करता हूँ करना तो चुनता हैं हूँ और ऐसा मैं हमेशा करता हूँ केवल इसलिए कि आप शब्द पहली भड़ लेते हूँ या पर्मानु बम बना लेते हूँ इसका अर्थ या नहीं हो जाता कि आप अपने मन का इस्तमाल कर रहे हैं जैसे कुत्ते हड़ी को चबाना चुसना पसंद करते हैं ठीक वैसे ही मन को समस्याओं में अपने दात गड़ना पसंद है इसलिए वो शब्द पहली भड़ने बैठ जाता है पर्मानु बम बनाने लगता है जवकि आपको इन में से किसी में भी दिल्चस्पि नहीं है अच्छा मैं आपसे एक सवाल पुछता हूँ क्या आप जब चाहें तब अपने मन से मुक्त हो सकते है क्या आपको मन का ओफ बटन मिल गया है आपका मतलब है कि सोचने पर पुर्ण विराप नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता सुआए एक या दो पलों के लिए तब तो आपका मन आपका इस्तमाल कर ही रहा है अंजाने ही आप उसके साथ तादात्मय हो गए है उसके साथ एका कार वह एक जान हो गए है इसलिए आप यह जानते तक नहीं है कि आप उसके गुलाम हो गए है यह लगभग ऐसा ही है जैसे आपके दिल दुमाग पर हावी हो जाए और आप यह बात जानते भी नो हो और फिर उस हावी होने वाले के स्वरूप को आप अपना ही स्वरूप समझने लगे स्वतंधरता की आज आदे की शुरूआत इस बोट से होती है कि जो आप पर हावी है वह आप नहीं है आप उससे अलग है यानि आप विचार करता नहीं है उससे अलग है यह जानना आपको अपने स्वरूप को देखने की छमता देगा जियो ही आप विचार करता को देखना उसका अउलोकर करना अरम करते हैं तियो ही चैतन्यता का एक उच इस्टार आप में सक्रिय हो उड़ता है तब आपको यह बोध होना अरम हो जाता है कि विचार से परे प्रग्या का एक विशाल समराज्य है कि विचार तो उस प्रग्या का एक छुद्र वो नगन्य पक्ष है आपको यह भी बोध हो जाता है कि सचमुच महत्वाली चीये जैसे सुन्दड़, प्रेम, रचनात्मक्ता, हर्ष, भीत्री, शांती ये सब मन से भड़े ही पैदा होते हैं या बोध हो जाने पर आप जागरा, चतन्य होना अरंब करते हैं खुद को अपने मन से मुक्त कीजिए विचार करता का अउलोकर करने से आपका सही सही अर्थ क्या है कोई अगर किसी डॉक्टर की यहां जाएं और उससे कहे मुझे अपने सिर में कोई आवाज सुनाई देती है तो बहुत संभव है कि उसे किसी मनोरोक चिकित्सा के पास भेज दिया जाएगा लेकिन सच तो यह है कि हर कोई अपने सिर में कोई न कोई आवाज या बहुत सारी आवाजे वास्तों में हर समय सुना ही करता है यह वह बे इरादा, बे इक्तियार और खुद बखुद चलने वाले विचार परकिडिया है जिसके बारे में आपको यह पता ही नहीं है किसे रोकने का समर्थे आप में है इस अनवरत चलने वाले स्वगत कथन या कथोप कथन को रोकने का समर्थे सच्मूच आप में है आपने सरक पर आते जाते ऐसे पागल को शायद देखा होगा जो अपने आप से ही बत्याते या बरबराते हुए चले जाते हैं लेकिन वह पागल जो कर रहा है उसमें और आपने तत्ता अन्य समाने लोगों में कोई खास अंतर नहीं है सिवाए इसके कि आप उसकी तरह आवाज नहीं बुरा करते हैं सिर में बोलती यह आवाज टिका टिपनी किया करती है अटकले लगाती है निर्णाय वह निशकर्ष निकालती है तुड़ना करती है शिकायत करती है पसंद ना पसंद करती है वगयरा वगयरा यह भी जरूरी नहीं है कि आप जहां हो या जिस पर स्थिती में हो या आवाज उस समय उसी प्रसंग की बात पुर्ट ही हो हो सकता है कि वह हाल ही में गुजरे समय को या काफी पहले गुजरे समय को फिर से जिला रही हो यानि अतीत के गड़े मुर्दों में फिर से जान डार ही हो या किसी संभावित भावी इस्थिती की रिहलसल कर रही हो या कुछ कल्पना कर रही हो अक्सर वो चीजों के बिगरने की या नकरात्मों प्रिणाम पाने की कल्पना अधिक किया करती है इसी को चिंता कहते हैं कभी-कभी तो इस साउंट्रेक के साथ दृष्य कल्पना या मानसिक चल्चेत्र भी जूर जाय करता है भले ही वह आवाज प्रतेक्ष परिस्थेती के प्रसंग में हो लेकिन उसके व्याख्या वह अतीत के अनुसार ही करेगी इसका कारण या है कि वह आवाज आपके उस पुर्व प्रभाव ग्रस्थ और पुर्व संसकार ग्रस्थ मन से ही आ रही होती है जो कि आपके विगत इतिहास का तथा उस सामुहिक मानसिक्ता का पड़नाम होता है जो कि आपको वन्शागनुत मिला होता है इस तरह आप वर्तमान को अतीत के चस्मिन से देख रहे होते हैं और उसका वास्विक अर्थ नहीं बलकि उसका बिलकुल उलट पुलट अर्थ बताने वाला रूप आपको दिखाई दे रहा होता है इसलिए वा आवाज अगर खुद उस व्यक्ति के ही बतरीन दुश्मन बन जाती हो जिसके सिर में वा बोल रही हो तो इसमें आश्चरे नहीं होना चाहिए कुछ लोग तो अपने सिर में एक अत्याचारी एक उत्पिड़क एक जालिम को लिए हुए ही जिया करते हैं जो कि उनपण ही लगतार हमले करता रहता है उन्हें दंडित करता रहता है और उनकी ही जीवन शक्ति को सूखता रहता है और फिर यहीं बन जाता है उनके कलेश, कला, व्यथा, तथा, दुख का और रूख का भी अनकहा कारण अच्छी बात यहा है कि आप खुद को अपने मन से आजात कर सकते हैं और यहीं होती है सच्ची मुक्ती इसका पहला कदम तो आप अभी ही उठा सकते हैं जब जब भी हो सके आप अपने सिर के अंदर बोल दी आज को ध्यान से सुनना शुरू कीजिए बार बार आने वाले उन विचारों के धर्रे पर उशेश ध्यान दीजिए जो पुराने ग्रामफोन रिकॉर्डर की तरह आपके सिर में शायद सालों से बज़ते आर हैं विचार करता का अवलोकन करने का मेरा यही अर्थ है इसका छोटा सा सुत्रिया है अपने सिर में बोल दी आवाज को ध्यान से सुनिए एक साक्षी के रूप में वहां उपस्थित रहिए जब भी आप उस आवाज को सुने तो तठस्थ भाव से सुने यानि कोई नीन निशकर्ष न ले जो आप सुने उसकी कोई नीन्दा अलोचना भी नो करे और नो ही किसी नतिजिवर पहुँचे क्योंकि ऐसा करने का अर्थ तो यहीं होगा कि वहीं आवाज पिछले दर्वाजे से दोबारा अंदर आ गई है तठस्थ भाव से सुनने पर आपको प्रत्यक्च अर्भाव होने लगेगा एक आवाज है और उसे मैं सुन रहा हूँ ध्यान से सुन रहा हूँ यह मैं सुन रहा हूँ वाला बोध आपके स्वर्म वहाँ उपस्थ होने का या भाव या कोई विचार नहीं है यह तो मन के पार से आ रहा होता है इस परकार जब आप कोई अपना विचार सुनते हैं तब आप किवल उस विचार के प्रती ही सजग नहीं रहते हैं, बलकि उस विचार के साची के रूप में खुद के प्रती भी सजग रहते हैं, तब चैतन्यता का एक नया ही आयाप आप में आगया होता है, जब आप उस विचार को सुनते हैं, तो उस विचार के पीछे या उस तब आप मन के साथ तादात्मत्या नहीं करने के कारण मन को कोई उर्जान नहीं दे रहे होते हैं। बे इरादा, बे इक्तियार और खुद पर कुद चलने वाली मनों गरस्त विचार प्रकेरिया के अंति की शुरुवात होती है यहां। विचार जब ती रोही तो हो जाता है तब आप अपने मन की धाराप प्रवाहता में एक विराप, एक अवकास महसूस करते हैं। मन की अनुपस्थिती जैसा एक अंतराल महसूस करते हैं। पहले पहल तो यह अंतराल छोटे ही होंगे, शायद कुछ पलो के ही हो, लेकिन धीरे धीरे यह अंतराल लंबे होती चले जाएंगे। जब यह अंतराल आते हैं तब आप अपने भीतर एक तरह का ठाहराव और शान्ती महसूस करते हैं। बिएंग के साथ एक के अनुभाव करने वाली सहथ सो भाविक अवस्था की शुरुआत होती है यह, जिसे की अभी तक आपके मन द्वारा दुरूह तथा दुर्गम बनाया जाता रहा था। अभ्यास करते करते ठाहराव, इस्थिर्ता, निरावता और शान्ती का या अहसास या अनुभोती गहन से गहनतर होती जाएगी। दरसल इस गहनता के कोई थाह नहीं होती, तब आप अपने भीतर गहराई से आते हुए आनंद के एक सुक्चम आभिर्वाव को महसूस करेंगे, बीइंग का आनंद होगा यह, यह कोई मुर्चा जैसी अवस्था नहीं होती है, बिल्कुल भी नहीं, इसमें चेतन्यता जात और सजगता से रहित करना होता, तो वे हासिल करने योगे ही नहीं होते, भीतरी संबंधता वो जुराव के इस अवस्था में, आप मन के साथ तादात्म में में रहनी की अवस्था कहीं अधिक जागरूप, कहीं अधिक प्रपुद्ध रहते हैं, तब आप पुरी तरह उप अवस्थिती वाले इस परदेश में, जब आप और गहरे में जाते हैं, तब आप विसूद चाय तन्यता की अवस्था मसुस करते हैं, इस अवस्था में आपको अपनी उपस्थिती इतनी सघंता के साथ इतने आनंद के साथ अनभूत होती हैं, कि उसके तुला में आपकी तमाम विचारणा, तमाम भावनाएं, पंच्चत्तों का आपका यह शरीड और समुचा बाहरी संसार, यह सभी अपेक्चाक्रित महत्वहीन और नगन्य हो जाते हैं, लेकिन तब भी यह कोई स्वार्थ परता वाली अवस्था नहीं होती, बलकि स्वारहितता वाली अवस् होते हैं, साथ ही अबोध्य और असीम रूप से वह आप से विशाल होती है, जो बात मैं यह कहनी की कोशिस कर रहा हूँ, वह परस पर विरोधा भासी और प्रतिकूल भी लग सकती है, लेकिन इसके अलागा कोई और तरीका भी तो नहीं है, जिसके द्वारा मैं उसे बता सक विचार करता का अलोकन करने के बजाए ऐसा भी कर सकते हैं कि अपने अवधान का, अपने ध्यान का फोकस, अब नाउं की और मोर कर अपने मन की निरंतर चालमयन तक के एक अंतरार पैदा कर दें, और इसके बात के लिए केवल वर्तमान पल के प्रतिक अत्यंत चैतन्य हो ज करना गहरा संतोस देने वाला होता है, इस तरह से आप अपनी चैतन्यता को मन की हरकतों से बचा कर दूर ले जा सकते हैं, और मन की अनुख पस्थिती का एक अंतराल, एक फासला, एक ऐसा ठाराव बना सकते हैं, जिसमें आप अत्यंत सजग वा सचेत तो रहते हैं, लेकिन विचार नहीं कर रहे होते, यहीं है ध्यान का सार, अपने दिन प्रति दिन के जीवन में इसका अभ्यास आप रोज मररा के किसी भी ऐसे काम को करते हैं, जिससे की आदतन करना आपके दिन चरिया का एक भाग बना हुआ है, उस काम को आदतन करने के बजाए, आप उसे अप अभी आप सीधिया चड़े या उतरे, तब अपने हर कदम पर, अपने हर गतिवीधी पर, यहां तक की अपने सांस पर भी, आप अपने पूरा-पूरा ध्यान बनाए रखे, पुरी वर्त्र, पुरी तरह वर्तमान में रहे, या जब भी आप अपने हाथ धोए, तब हाथ होने का दौरा अपने अंगों को महसूस होने वाली सभी अनुभूतियों पर ध्यान दे, पानी की अवाज, हाथों पर उसके छोगन, आपके हाथों का संचालन, साबुन के सुगंध, वगेरा वगेरा, या जब आप अपनी कार में बैठे, तब दरवाजा बंद कर लेने के कुछ पल ठहरें और अपने स्वास, प्रस्वास की घति पर ध्यान दे, वहाँ अपने उपास्यते के नीरव, शान्त, लेकिन उर्जस्वी अनुभूति को महसूस करें, एक ऐसा पैमाना है जिस पर आप इस अभ्यास की सफलता को माभी सकते हैं, और वह है शान्ती की इस तरह आत्मग्यान के प्राप्ति की आपकी यातर में जो एक अकेला सबसे महत्पूर्ण कदम है, वह है खुद को अपने मन के चोले से बहार निकालना सिखें, जब भी आप अपने मन की चलाय मानता में एक अंतराल पैदा कर लेते हैं, तब आपकी चैतन्यता का अधिक प्रबल होकर निकलता है, एक दिन ऐसा भी आ सकता है कि जब आप अपने सिर में से आने वाली आवाज को सुनकर कुछ इतरा मुस्क्रापरें, जैसे कि आप किसी बच्चे की काला बाजी या उच्छल कूद पर मुस्क्रापरते हैं, इसका मतलब यह होगा कि अपने म अनलाइटेनमेंट, विचार के इस तर से उपर उठना, इस संसार में जिन्दा रहने के लिए सोचना विचारना क्या आवश्यक नहीं है? आपका मन तो एक उपकरण है, एक ओजार है, एक साधन है, इसे कुछ विशेश कारे करने को बनाया गया है, और जब वह कारे संपन हो जाए, तब इसे आप यथा स्थान वापस रखते हैं हकीकत तो यह है कि अधिकतर लोगों का 80-90% सोचना विचारना, नौ केवल बार बार दोहराना और निडर्थक सोचना मात्र होता है, बलकि गरबड़ी वाला और अधिकतर नकरात्मक प्रकिर्टी वाला होने के कारण अधिकांश्ता वहानिकारक भी होता है अपने मन का अलोकर करके तो देखिए और आप पाएंगे कि यह बात बिल्कुल सच है, इसके कारण आपके जीवनी शक्ती का बहुत अधिक हरास होता है, आप उसे व्यार्थ गवाते रहते हैं इस परकार के सोचने विचारने से अगर आप खुद को रोक नहीं पाते हैं तब यह सचमुच एक लट बन जाता है लट की पहचान क्या होती है? सीधे सरश शवदों में यह होती है जब आपको यह भी महसूस ना हो, किसे रोकने का विकल्प भी आपके पास है तब समझे कि वह बात लट बन चुकी है लट आपसे भी अधिक बलवाली हो जाती है लट आपको सुख की एक गरत फहमी भी दिया करती है वह सुख जो कि निश्चित रूप में दुख में बदल जाय करता है क्यूंकि आप खुद को इसके साथ तादात्मे कर लेते हैं इसके साथ एकाकार वह एक जान हो जाते हैं जिसका मतलब है कि आप अपने सुख की खुद के होने की अनुभूती अपने मन में भड़ी हुई चीजों से उसकी बातों से प्राप्त करने लगते हैं क्यूंकि आपको लगता है कि अगर आपने सोचना बंद कर दिया तो जैसे आपका होना ही खत्म हो जाएगा जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं अपनी व्यक्तिगत तथा सांसकरितिक संसकार ग्रस्तता के अधार पर आप अपनी एक मांसिक छवी रच लेते हैं कि आप क्या हैं अपनी इस मायावी या काल्पनिक छवी को हम अहम कह सकते हैं यह अहम हमारे मन की हरकतों का बना होता है और इसलिए इसका बना रहना हमारी लगतार चलने वाली सोच पर ही ठीका होता है अहम शब्द का अर्थ अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग हो सकता है लेकिन जब मैं यहां इस शब्द को प्रयूक करूँ तो इसका अर्थ होगा वह मिथ्या मैं जो की अपने मन के साथ अच्चैन्य रूप से खुद को तादात में कर लेने से उत्पन होता है अहम के लिए वर्तमान पलतु जैसे होता ही नहीं है उसके लिए तो केवल गत और आगत अतीत और भवश्य ही महत्पुर्ण हुआ करते हैं मन द्वारा इस तरह सत्य को पूरी पूर्णतिया पलट दिये जाने से इस तथे का पता चल जाता है कि अहम की डिती निती पर चल रही पर चल कर ही मन इतना अव्यवस्थित व्रिश शिंखल और गरबड जाला बन गया है वह हमेशा ही अतीत को जीता जागता बनाए रखने की जुगत में रहता है क्योंकि उसके अनुसार अतीत के बिना भला आप कौन है क्या है वह खुद को भविश्य में लगतार प्रच्छेपित करता रहता है अपने निरंतर अस्तितों को सुनिशित करने के लिए भी और वहां किसी तरह की राहत या कोई उपलवधि पाने के लिए भी वह कहा करता है एक दिन जब ऐसा हो जाएगा या वैसा हो जाएगा या कुछ और हो जाएगा तब सब ठीक हो जाएगा तब मैं सुखी हो जाऊंगा तब मुझे शान्ति मिल जाएगी अगर कभी अहम वर्तमान में रूची ले भी रहा होता है तो वह उस वर्तमान को देखी नहीं रहा होता है जो की है बलकि उसे पूरी तरह से गलत रूप में देख रहा होता है क्योंकि वह उसे हमेशा अतीत की दृष्टी से ही देखा करता है या वह वर्तमान को किसी लक्ष की प्राप्ति का किवल एक साधन बना रहा होता है कोई ऐसा लक्ष जो कि मन रचित भवश में कहीं इस्थित रहा करता है अपने मन का अलुकन किया किजे और आप जान जाएंगे कि वह किस तरह से काम करता है सुवत अंतरता की वीवमुक्ति की चावी वर्तमान पल में ही उपलब्द रहती है लेकिन जब तक आप अपना मन बने हुए हैं तब तक आप वर्तमान पल को पाही नहीं सकते हैं विशले सन और विवेचन करने की अपनी छमता को मैं खोना नहीं चाहता अधिक इस पश्ट तरीके से सोचना अधिक फोकस के साथ सोचना या सीखने मुम में मुझे कोई अपत्ती नहीं है लेकिन मैं अपने मन को खोना नहीं चाहता सोचने का गुन ही तो हमारे पास एक सबसे अधिक मुल्यवान चीज है इसके बिना तो हम केवल एक किस्म के पश्रू बन कर रह जाएंगे त्यतना के विकास मार्ग में मन का प्रबल होना केवल एक मुकाम होता है आवशकता इस बात की आ गई है कि अब हमें यथा सिग्र अगले पराव पर जाना होगा अन्यथा हम इस मन के द्वारा तबाह कर दिये जाएंगे क्योंकि अब यह बराहें विकट हो गया है इस बारे में मैं विस्तार से चर्चा बाद में करूँगा सोचना विचारना और चैतन्य होना एक ही बात नहीं है विचार करना चैतन्य का किवल एक छोटा सा पहलू है विचार चैतन्यता के बिना नहीं हो सकता लेकिन चैतन्यता को विचार की अवश्यक्ता नहीं होती आत्मग्यान होने का मतलब है विचार से उपर उठना विचार के स्तर से नीचे यान पशुपक्षी या पीर पोजह के स्तर पर वापस नो गिड़ना आत्म ग्यान की अवस्था में आप अपने विचार करता मन का इस्तमाल तभी करते हैं जब ऐसा करना अवस्यक होता है लेकिन वह अभी पहले की अपेक्षा कही अधिक केंदरित तथा प्रभावी ढंग से तब आप अपने मन का उप्योग केवल विवहारी कामकाज के लिए करते हैं किन्तु इसकी खुद बखुद और लगतार चलने वाली अंदरोनी बखबख से आप अजाद रहते हैं और इससे आपको एक भीतरी नीरस्ता निश्चिलता वा सांती मिलती है तब अगर कभी आप अपने मन का प्रयोग करते भी हैं और खास दोर से तब करते हैं जब किसी रचनात्मक समधान के अवश्यक्ता आप पर दी है तब भी आप हर कुछ मिन्टों में विचार और विचार रहिता के बीच मन और मन रहिता के बीच आते जाते रहते हैं मन के अनुपस्थित रहने की अवस्था ही विचार रहित चेतन्यता की अवस्था होती है केवल इसी अवस्था में रचनात्मक रूप से सोचना संभव हो पाता है क्योंकि इसी अवस्था में विचार में वास्त्विक शक्ती होती है अकेला विचार यानि जब विचार चैतन्यता वाले अत्यांत विशाल समराजी के साथ जुरा नहीं रहता तब वा बहुत जल्दी ही निरर्थक, उन्मादी और विनाशक बन जाता है मन अन्यवारे रूप से अपने ही अस्तित्वी की रक्षा में लगे रहने वाला एक यंत्र है दूसरे मनों पर आक्रमन करना और उनसे अपना बचाव करना, सुचनाओं को एकत्र करना, उन्हें अपने गुदाम में भरे रखना और उनका विशलेशन करते रहना ये काम वह बखुबी किया करता है लेकिन मन रचनात्मक बिल्कूल भी नहीं है जितने भी अच्छे चितरकार हैं, वे अपनी मन रहित अवस्थाओं में से ही अपनी भीतर की निरवता और निश्चलता की अवस्था में से ही अपनी रचना किया करते हैं भले ही वे यह बात जानते हो ये नौ जानते हो ऐसी अवस्था वाला मन ही उनकी रचनात्मक तरंग को उनकी अंतर द्रिष्टी को रूप व अकार परदान किया करता है बड़े बड़े वग्यानिकों ने भी बताया है कि उनका रचनात्मक प्रसफुटन उनकी मानसिक सांतता व इस्थिर्टा के समय ही हुआ है आंश्टीन सहित अमेरिका के सर्वच प्रतिष्टित गनी तग्यों के बीच कराए गए देश्व्यापी सर्वेक्षन के दोरान उनसे उनके कारे करने के तरीके के बारे में पूछे गए प्रशनों के उतर चोकाने वाले रहे हैं और वे ये कि रचनात्मक काड़े के उस छोटे तथा निर्दायक चरण में विचार तो केवर एक सहायक की भूमी का आधा करता है इसलिए मैं तो कहूंगा कि जिस कारण से बहुत सारे विज्ञानिक रचनात्मक नहीं हो सके उसका सीधा सीधा कारण यह नहीं है कि वे यह नहीं जानते थे कि सोचना रूका कैसे जाए यह चमातकार मन के चरिये विचार के जरिये नहीं हुआ है कि इस प्रित्वी पर जीवन की तथा आपके सरीड की रचना की गई और उसको संभाला भी जा रहा है इस परश्ट है कि कोई प्रग्या काम कर रही है और वह इस मन से कहीं अधिक विशार है यह कैसे संभा हुआ कि एक इंच के एक बटा एक हजारवे भाग की मानो कोशिका अपने डियने में इतने सारे अनुदेश भरे रखती है जिन्हें बताने में 600 पन्नों की एक हजार कितावे भर जाएंगी अपने सरीर की कारे प्रणाली के बारे में हम जितना अधिक जानते जा रहे हैं उतना ही हमें पता चलड़ा है कि इसके अंदर काम कर रही प्रग्या कितनी अपार है और उसके बारे में हम कितना कम जानते हैं मन जब उस प्रग्या के साथ पुनाह जूर जाता है तब वह सबसे अध्भूत और और सधारन बन जाता है तब वह हमें ऐसा कुछ परदान करता है जो कि खुद इससे भी महान होता है भावना आपके मन के प्रति, आपके तन की प्रतिकिरिया भावनाओं का क्या किया जाए? अपने मन से अधिक तो मैं अपनी भावनाओं में ही उल्जा रहता हूँ मन जिस रूप में मैं इस शब्द का प्रयोग करहा हूँ केवल विचार नहीं होता इसमें आपकी भावनाओं और उनके साथ ही समूचा अच्चेतन मानसीक भावनात्मक प्रतिकिरिया वाला एक पूरा धर्रा भी शामिल रहता है भावना तब उभर कर आती है जब मन और सरीर मिल जाते हैं आपके मन के प्रति आपके स्रीड की प्रतिकिडिया होती है या आप यह कह सकते हैं या आपके स्रीड पर पढ़ने वाला आपके मन का प्रतिबिम्ब होता है उदाहरन के लिए एक आक्रामक या उग्र विचार आपके शरीड में एक उड़जा खड़ी कर देता है जिसे हम क्रोथ कह देते हैं तब शरीड लड़ने भिड़ने के लिए तयार हो जाता है यह विचार कि आप खत्र में है चाहे वह सारेडिक खत्रा हो या मनोवेग्यानी खत्रा यह विचार सरीड के संकुचन का कारण बन जाता है और सरीड के इस पहलू को हम भय कहते हैं अनुस संधान बताते हैं कि बलवती भावनाएं सरीर के जैव रसायन पर भी असर डालती है यह जैव रसायनिक पड़िवर्तन ही भावनाओं के सारेडिक पक्ष को प्रकट करते हैं आम तोर पर आप अपने समूचे विचार ढदे के प्रति सजग नहीं रहा करते हैं इसलिए अपनी भावनाओं का अलोकन करने से ही यह संभाव हो पाता है कि आप उनके प्रति सजग रह सकें अपनी विचार परक्रिया के साथ आप जितना अधिक तादात में हो जाते हैं पसंद नापसंद किया करते हैं, निर्णय निशकर्ष निकाला करते हैं, टिकाटी पन्नी किया करते हैं यानि अपनी चैतन्यता के साथ आप जितने कम उपस्षित रहते हैं आपके भावनात्मक शक्ति उतनी ही बलवत्ती होती जाती है भले ही इस बात से आप अवगत रहते हो या न रहते हो लेकिन जब आप भावनाओं से नाता तोड़ लेंगे तब परिनाम सरूब उनको आप केवल साधिक इस तरपर ही महसूस करेंगे केवल एक सारीरिक समस्या की तरह या किसी लक्षन की तरह हाल ही के वर्षों में इस विशेपर काफी कितावे लिखी जा चुकी है इसलिए हमें इसमें अधिक जाने की आवस्यक्ता नहीं है आपके कोई भी सवल और चतन्य भावनात्मक सरूप आपके साथ घटित होने वाले किसी बाहरी घटना के रुपने भी प्रकट हो सकता है और वह भी बिना बात के उदाहरन के लिए मैंने देखा है कि जो लोग अंजाने ही और प्रकट किये बिना ही अपने अंदर कुरोध का एक भंडार लेकर चला करते हैं उन पर कुरुध लोगों द्वारा अधिक आक्रमन किया जाता है शाबदिक तोर पर भी और शारेडिक तोर पर भी और वो भी अक्सर बिना किसी खास कारण के ही इस तरह के लोगों में से कुरोध का जैसे एक इतना जवर्दस्त रिसाव होता रहता है हो रहा होता है कि कुछ लोग उसे अफचेंतर रुप से मसूस कर लेते हैं और वह उनके अपने अंदर बैठे उनके ही क्रोत को भरका दिया करता है यदि आपको अपनी भावनाओं को अनुभूत करने में कोई कठिनाई होती हो तो आप अपने शरीर की आंतरिक शक्ति पर अपने ध्यान वह अधान को फोकस करना शुरूप कीजिए अपने शरीर को अपने अंदर महसूस कीजिए ऐसा करना आपको अपनी भावनाओं के संपर्क में भी ले आएगा इस पर बाद में अधिक विस्तार से चर्चा आगे करेंगे आपका कहना है कि शरीर पर पढ़ने वाला मन का परतुबिम ही भावना होती है लेकिन कभी-कभी तो इन दोनों में ही द्वंद हो जाता है यानि मन कहता है नहीं जबकि भावना कह रही होती है हाँ या इसका उलट भी होता है अगर आप अपने मन को वास्तों में जानना चाहते हैं तो आपका श्रीड उसका एक सच्चा परतिविम दिखा देगा इसलिए अपनी भावना को अपने श्रीड में देखिए बल्कि महसूस किजिए अगर इन दोनों में साफ तोर पर कोई द्वंद दिखाई दे तो विचार जूट बर्ढ़ा होगा और भावना सच बोल रही होगी वो हवाला परम सत्य नहीं कि आप कौन है बल्कि आपके मन के अवस्ता के बारे में ततकालिन सत्य सतही विचारों के और अच्यतन्य मानसिक प्रकिडियाओं के बीच चलने वाला द्वंद एक समानने बात है हो सकता है कि अपने अच्यतन्य मन की गतिविधियों को विचार के रूप में पहचानने में अभी आप सक्चम ना हुए हो लेकिन शरील में एक भावना के रूप में तो वह हमेशा हैं प्रतिविम्बित हुआ करता है और उसके प्रति आप सजग वह अवगत भी हो सकते हैं किसी भावना को इस तरह से देखना ऐसा ही है जैसे किसी विचार को देखना ये सुनना जैसा कि मैंने पहले बताया है अंतर के वल इतना है कि विचार तो आपके दिमाग में रहा करता है जबकि भावना भावना में एक ससक्त शारिक अंस होता है और इसलिए मुख्य रूप से वो शरीड में ही मसूस की जाती है तब उस भावना से नियंतरित हुए बिना ही आप उसे शरीड में ही रहने दे सकते हैं ऐसे में आप खुद वो भावना नहीं बन जाते हैं बलकि उसकी उपस्थिती के दृष्टा बन जाते हैं और उसके अउलोकन करता बन जाते हैं अगर आप इसका अभ्यास करेंगे तो जो कुछ भी आपके अंदर और चैतन्य है वह सब चैतन्य के परकाश में आ जाएगा तो क्या बहाँणा का उलोकन करना भी उतना ही महत्पूर्ण है जितना कि विचार का उलोकन करना जी हाँ, अपने आप से यह प्रश्ण पूछने की आदर डालिए इस पल मेरे अंदर क्या चल रहा है यह प्रश्ण आपको सही दिशा की उर्ट संकेत कर देगा लेकिन कोई विसलेशन करने मत बैठ जाए बस और लोकन कीजिए अपने ध्यान वा अवधान का फोकस अपने भीतर रखिए भावना की उर्जा को अनुभाव किजिए अगर वहाँ कोई भावना नो दिखाई दे तो अपने अवधान को और गहरे में ले जाए अपने सरीड की भीतरी उर्जा के छेतर में ले जाए ये बीइंग में परवेश करने का द्वार वही है। भावना कोई भी हो वह विचार काहीं एक विस्तिर्ण वह उर्जित प्रकट रूप हुआ करती है। और हावी होने वाले इसके प्रवल वेख के कारण शुरू-शुरू में तो इसका अलोकन करने के लिए आपका विदमान रह पाना भी असान नहीं होता है। वह आप पर हावी हो जाना चाहती है और इसमें वह अक्सर काम्याब भी हो जाती है। तब तक कि आपके विदमानता आपके प्रेजेंस भरपूर न हो। प्रेजेंस के आभाव के कारण अगर आप भावना के साथ और चैतन्य तादात मेरता में खीचे चले जाते हैं जैसा कि अक्सर होता भी है तब वह भावना और अस्थाई रूप से आप बन जाती है। अपना प्रतिरूप बनाते हुए खुद को बढ़ा चढ़ा कर प्रतिम्भी करने लगता है और भावना का उफंता आवेग विचार प्रक्रिया को खुराक देने लगता है। चक्र चलता रहता है। लेकिन इसमें खत्रे के एक निरंतर भाव के अलावा प्रित्याक के और अपुर्णता के घरे भाव भी शामिल हो रहते हैं। सबसे अच्छा यह रहेगा कि ऐसा सब्द प्रयोग किया जाए जो कि उतना ही अकार रहीत हो जितनी की वह अधारभुत भावना हो और इसलिए उसे बस दुख कहा जाए। मन का मुख्य काम है उस भावनात्मक दुख को हटाना या मिटाना जो कि उसकी और विराम गतिविद्यो का एक कारण रहा करता है। लेकिन वह क्यों इतना कर सकता है कि वह उन्हें हाल फिल हाल के लिए बस धाप दे। सच तो यह है कि मन उस दुख से पिंट छूटाने के लिए जितना अधिक संगर्श करता है, दुख उतना ही अधिक बढ़ता चला जाता है। मन कभी भी कोई समधान हासिल नहीं कर सकता और नौहीं वह आपको कोई समधान हासिल करने देता है, क्योंकि वह खुद ही समस्या का एक अंतरंग भाग होता है। तनी एक ऐसे पुलिस अधिकारी की कल्पना कीजिए, जो कि किसी घर में आगल लगाने वाले अपराधी की तलास कर रहा हो, जबकि अपराधी वह पुलिस अधिकारी ही है। आप तब आप तब तक उस दुख से मुक्त नहीं हो सकते, जब तक कि आप मन के साथ अपनी तादात्मयता में से अपने अहम भाव को मैं को गरहन करना बंद नहीं कर देते, तभी मन आपके ठीकाने से डुठा कर गिर सकता है, और तभी आपके सच्चित सो भाव के रूप म बीइंग प्रकट हो सकता है, हाँ मुझे पता है कि आप क्या पूछने वाले हैं, मैं पूछना चाहता हूँ, सकरात्मक भावनाओं के बारे में आप क्या कहेंगे, जैसे कि प्रेम, अनन्द, वे भावनाएं बीइंग के साथ रहने वाली भीतरी जुराव की आपकी स्वभ चोटे आफसर घटी दुगा करते हैं, अधिकांस लोगों के लिए तो ऐसे आफसर कभी कभार इतिफाक से ही आते हैं और ऐसे पलों में ही आते हैं कि जब मन, मौन हो गया हो, कभी महान सौंदर के द्वारा, कभी बहुत तेज वा तनाव भड़ी सारीरिक गतिविधी के द् तब अचानक ही भीतर एक ठाहराव, निश्चलता और निरावता हो जाती है, और उस ठाहराव, निश्चलता तथा निरावता में ही अनुभूत होता है एक सुक्षम, किन्तु सघन, आनन्द, प्रेम और शांती आम तोर पर ऐसे अवसर बहुत कम अवधिके होते हैं, क्योंकि मन जल्दी ही अपनी सोर मचाओ हरकतों में लोट आता है, जिसे हम सोच रा कहते हैं प्रेम, अनन्द, वो शांती तब तक फल्फुल नहीं सकते, जब तक कि आप मन के हावीपन से खुद को मुक्त नहीं कर लेते उस में से बाहन नहीं निकाल लेते, किन्तु ये सब वे नहीं है, जिन्हें मैं भावनाई कहता हूँ वे इन भावनाई से परे डहती हैं, कहीं अधिक गहरे तल पर इसलिए आपको अपनी भावनाई के प्रती पूरी तरश सजग होना होगा उन्हें महसूस करने योग्य होना होगा, तकि जो कुछ उनसे परे हैं, उसे महसूस करने से पहले आप इन सब को महसूस कर सकें इन अवास्थाओं की कोई विप्रीत विलोम अवस्था नहीं होती और ऐसा इसलिए क्योंकि इनका उद्गम मन के अंदर नहीं बलकि उसके परे से होता है इसके उलट भावनाएं द्वैत वादी मन का भाग होती है और इसलिए वे विप्रीद विलोम के सिधान्थ के अंतरगत चलती है इसका सीधा सा अर्थ यह है कि भावनाओं के मामले में अच्छी के साथ साथ बुरी भावना भी चल ही आएगी इस तरह आत्म ग्यान नौ होने की अवस्था में तथा मन के साथ तादात में कर लेने की अवस्था में गलती से इसे अक्सर अनंद कह दिया जाता है वह तो आम तोर पर दुख या सुक के बाड़ी बाड़ी से चलने वाले दिरंतर चकर में दो पल के सुक का एक पहलू मातर हुआ करता है सुक हमेशा ही किसी बाहरी चीज़ से प्राप्त किया जाता है जबकि आनंद आपके भीतर से ही प्रसफूटित हुआ करता है इसलिए जो चीज़ आपको आज सुखद लग रही है वह कल वही चीज़ आपके लिए दुखद हो सकती है या आपसे दूर जा सकती है और फिर उसका अभाव आपको दुख देने लग सकता है और जिसे अक्सर प्रेम कह दिया जाता है वह कुछ समय के लिए तो आपको सुख़द और उत्साही लग सकता है लेकिन दरसल वह लगाव की लथ होती है एक बहुत जरूरतमन्द वाली अवस्था होती है जो कि पलक जपकते ही इसकी विपरीत अवस्था में भी बदल सकती है बहुत से प्रेम समन्द सुख का शुरुवाती वेख वा उनमाद उतर जाने के बाद प्रेम वा नफरत के और अकर्शन वा अक्रमन के भी जूणने लगते हैं सच्चा प्रेम आपको कभी भी कष्ट नहीं देगा देवी कैसे सकता है वो अचानक ही नफरतमन नहीं बदल जाता और नहीं वास्त्विक अनंद कभी दुख में परवर्तित होता है जैसा कि मैंने कहा है आपके आत्मग्यान की अवस्था में पहुचने से पहले भी यानि खुद को मन की तादात्मियता से बाहर निकाल लेने की अवस्था से पहले भी आपको वास्त्विक अनंद की सच्चे प्रेम की या गहन सांती की कोई ऐसी जलक मिल सकती है जो कि सांत ह यह आपके वास्ट्विक स्वरूप के वे पहलू है जो मन द्वारा अक्सर बाधित कर दिये जाते हैं। तब आपको ऐसा लग सकता है कि आपको एक बेश किमती चीज मिली थी लेकिन वा खो गई या आपका मन यह कह सकता है यह कहकर आपको बहका सकता है कि वा तो कोई भ्रह्म था और कुछ नहीं। लेकिन सत्य यह है वा कोई भ्रह्म नहीं था और नहीं आप उसको खो सकते हैं। वह तो आपकी सुवभाविक अवस्था का एक भाग है जिसे मन द्वारा बाधित तो किया जा सकता है लेकिन नश्ट कभी नहीं किया जा सकता। जब आकास घने बाधलों से भरा हुआ हो तब भी सुर्य लोब थोड़ी हो गया होता है। बालकों के बाधलों के पढली तरफ वह तब भी अवस्थित रहता है। बुद्ध ने कहा है कि दुख तो इक्षा वो लालसा के कारण पैदा होते हैं और यह भी कि दुख से मुक्थ होने के लिए हमें इक्षाओं के बेडियों से मुक्थ होना होगा। जितनी भी इक्षाओं हैं वे सभी मन द्वारा पाहरी चीजों में तथा भविश में बेइंग के अनंद के विकल्प के रूप में एक उपलब्धी या मुक्ती की तलाशी हुगा करती है। जब तक मैं मन हूँ तब तक वे लालसाएं वे आज सकताएं वे चाहतें वे आज सकतियां वे मुक्ताएं मैं ही तो हूँ। उनके अलावा कुछ और मैं होता ही नहीं हूँ। सिवाई ऐसे किसी संभावना ऐसे किसी अपुर्ण संभाव्यता रुपी वीज के जो कि अभी अंकुरित नहीं हुआ है उस अवस्था में मुक्त होने या आत्मग्यान प्राप्त होने की मेरी इक्षा भी भविश में होने वाली उपलब्धी या पुर्णत्व की किवल एक और लासा ही तो होती है इसलिए इक्षा से मुक्त होने की या आत्मग्यान प्राप्ति की इक्षा मत किजिए वर्तमान में उपस्थित रहिए, विधमान रहिए, अपने मन का अलोकन करता बनिये बुध का उद्धारन देने के बजाए स्वयम बुध बनिये, प्रबुध बनिये, यहीं है बुध शब्द का अर्थ इंसान यूगों से दुख के चंगुल में फसा आ रहा है, तभी से जब से की उसने समय और मन के छेतर में परवेश किया है और बिएंग के प्रती सजगता को खो दिया है, उस मुकाम पर उसने खुद को एक पराएपन वाले संसार में एक निरथक टुकड़े के रुप में देखना शुरू कर दिया था, मुल सुरोत से अलग और दूसरे इंसानों से भी अलग जब तक कि आपने खुद को अपने मन के साथ तादत में किया हुआ है, उसके साथ खुद को एक अकार वए एक जान किया हुआ है या अध्यात्मिक भासा में इसे यूग कह ले कि जब तक आप और चैतन्य हैं तब तक दुख का होना और पड़ी हारे है, अनिम बारे है यहां मैं मुख्य रूप से भावनात्मक दुख की बात करणा हूँ और वहीं सारेडिक पीरा वर रूगो का भी मुख्य कारण है नाराजगी, रोश, कुढ़न, मनो मालिन्य, नफरत, खुद पर तरस खाना, अपराजबोध, क्रोध, अवसाद, इर्श्या, इत्यादी और यहां तक की थोरा सा चिर्चिरा पन भी ये सब दुख के ही रूप हैं और हर विशय सुख और हर भावनात्मक आवेग अपने अंदर दुख का बीजहीं लिये हुए होता है यानि अपना ही औभी भाजी विलों जो कि कभी आगे समय में प्रकट होगा उचा उठने के लिए जिसने कभी ड्रक्स लिये हो वो जानता होगा कि वह उठना बाद में गिरना हो जाता है कि विशय सुख किसी न किसी तरह के दुख में बदल ही जाता है पौव से लोगों को अपने अनुभाव से यह पता चल गया होगा कि कोई अंतरंग संबन कितनी आसानी से और कितनी जली सूख के सुरोथ से बदल कर दूख का सुरोथ बन सकता है एक उच्चतर दृष्टी से देखने पर नकरात्मक और सकरात्मक दोनों धुरूव एक ही सिख्य के दो पहलू है दोनों ही उस अधारवुद दुख के भाग हैं जिसे की चेतना की मन के साथ तदात्मे वाली और मन ने अवस्था से प्रिथक नहीं किया जा सकता आपके दुख के दो इस तर होते हैं वह दुख जिसे आप वर्तमान में रचते हैं और वह दुख जो की जुरा तो अतीत से है लेकिन अभी भी आपके तन मन में रहता है वर्तमान में कोई दुख न रचना और अतीर के दुख को विदा कर देना यहीं वह मुद्दा है जिस पर मैं अब बात करना चाहता हूँ चैतन्यता दुख से बाहर निकलने का मार्ग है वर्तमान में अब और दुख पैदा मत किजिए किसी का भी जीवन दुख से पुरी तरह मुद्ध कभी नहीं हो रहता है तो दुख से बचने की कोशिसे करने के बजाए क्या यह जानना अधिक महचपूर नहीं है कि दुख के साथ कैसे जिया जाए इंसान के अधिकतर दुख तो दरसल ऐसे हैं जिने होना ही नहीं चाहिए था ऐसे तमाम दुख आपके खुद के ही बनाए हुए हैं यानि जब तक कि आप अपने जीवन की बागडोर अपने उस मन को सौपे हुए हैं जिसका कि आप कभी अलोकन भी नहीं करते हैं जिसपर कि कभी आप गौर भी नहीं करते हैं तब तक आप अपने दुखों के जनक खुदी बने रहेंगे वर्तमान में जो भी दुख आप पैदा कर रहे हैं वह हमेशा ही जो है को स्विकार नौक करने की और जो है का पर्तिरोद करने की ही एक अवस्था हुआ करती है विचार के इस तर पर यह पर्तिरोद दरसल आपके मन के निर्णय निसकर्स का आपके मन की धारना का ही एक रूप हुआ करता है और भावनात्मक इस्तर पर यह आपके नकरात्मकता का सुईकार नो करने की प्रविर्थी का एक रूप हुआ करता है आपके दूप की प्रवलता निर्भर ही इस बात पर करती है कि वरतमान इस्थिती के प्रती आपका प्रतिरोध कितना प्रवल है और प्रतिरोत की यह प्रबलता इस बात पर निर्वर करती है कि आपने खुद को अपने मन के साथ कितनी प्रबलता से तादात में किया हुआ है अपने मन के साथ आप कितनी प्रगढ़ता से एक अकार बने हुए है यानि किस हद तक आपने यह माना हुआ है कि आपका मन और आप एक ही है हमारा मन हमेशा ही अब को न करने उसे औस्विकार करने और उसे बच निकलने की कोशिस में रहा करता है दूसरे सब्दों में आप अपने मन के साथ खुद को जितना तादाप में करते जाएंगे उसके साथ जितना एकाकार वो एक जान होते जाएंगे आपके दुख उतने ही बढ़ते जाएंगे या इस बात को उलट कर यूँ कहा जा सकता है आप अब की जितनी अधिक कद्र करने लगेंगे उसे जितना अधिक स्विकार करने लगेंगे अपने दुक से आप उतना ही अधिक मुक्त होते चले जाएंगे और इस तरह अपने अहंकार ग्रस्त मन से भी मुक्त होते चले जाएंगे ऐसा क्यूं होता है कि हमारा मन सवभावता अब का प्रतिरोत किया करता है उसे औस्विकार किया करता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो समय के बिना यानि अतीत में या भवश्य में जाए बिना नो तो काड़े कर सकता है और नो ही निर्देशक बना रह सकता है इसलिए समय के दाहरे से बाहर रहने वाले अब को हमारा मन अपने लिए बराखत्रा मानता है दरसल मन और समय को अलग-अलग किया ही नहीं जा सकता वे औभिभाज्य हैं अभीन है जरा कल्पना कीजिए कि इस प्रित्वी पर माना जिवन बिल्कुल नहीं है केवल पेर पौधे और प्रसु पक्षी है क्या तब भी इस प्रित्वी पर अतीर वा भयुस्य जैसी कोई बात होगी क्या तब भी यहां समय की कोई सार्थकता रह जाएगी तब अगर कोई पूछेगा क्या बजा है या आज दिन क्या है तब इसका क्या कोई मतलब होगा ऐसे सवाल ऐसे सवाल पर पेर और चील क्या चकित नहीं हो उठेंगे और पुछेंगे समय यह क्या होता है यहां तो जो है वह क्यों अब है अब ही समय है इसके लावा और क्या है हाँ यह जरूर है कि इस संसार में रहते हुए हमें अपने संसारी काम काज करने के लिए मन की भी आउसकता पड़ती है और समय की भी लेकिन एक ऐसी इस्थिति आप पहुशती है कि जब यह दोनों हमारे जीवन की सारी बाग दोड़ी अपने हाथों में ले लेते हैं और यही अत्मान को अतीत और भविस्य की बातों से धापने की मनमानिक कोशिस में लगा रहता है और इस तरह आपकी ओज्योस्विता और स्रिजन करने की असिम छमता जोकी अब केह साथ अभीन रूप से मिलजूल कर रहा करती है वह चुकि समय द्वारा अतीत या भविस्यो द्वा बोज के दुख से पीडित हैं और जब जब वे वर्तमान के पहुमले पल की उपेक्षा करते हैं या उसे स्विकार नहीं करते हैं या उसे किसी ऐसे भावी पल तक पहुंचने का माध्यम बना लेते हैं जो कि वास्त्विक्ता के धरातर पढ़ना होकर केवाल उनके मन में ए एक खाम ख्याली के रूप में रह रहा होता है तब वे अपने उस बोज को बढ़ा ही रहे होते हैं वयक्ति रूप से भी और सामूहिक रूप से भी मानव मन में एकष्थर होते जा रहे है समय के इस धर में अतीत से आया दुख भी एक बड़ी मात्रा में रहा करता है अगर आप खुद के लिए भी वा औरों के लिए भी अब और दुख पैदा नहीं करना चाहते हैं और आपके अंदर पल रहे पहले सहीं बाकी बचे दुख में अब और दुख जोरना नहीं चाहते हैं तो अब और समय की रचना करना आप बंद कर दिजे या कम से कम इतना तो आप कर ही सकते हैं कि अपने जीवन के वेवहारी कामकाच के लिए जितना जर्ली हो उससे ज्यादा समय की रचना करना अब आप बंद कर दें समय की रचना बंद कैसे की जाए अपने अंदर गहराई तक आप यह मस्यूस किजिए कि आपके पास बस यहीं एक पल है इस अब पर ही अपने जीवन का प्रमुक फोकस बनाए रखिए जहां अभी तक आप समय में यानि अतीत में या भविस्य में रहते आए हैं और अभ में यानि वर्तमान में केवल कभी कभी ही और वह भी केवल एक छोटा सा दोरा करने आया करते हैं वही अब आप अब में ही रहना शुरू किजिए और अतीत में जब भविस्य में कोई छोटा मोटा दोरा करने ही जाय किजिए और वह भी केवल तब जब आपके जीवन के किसी विवहारी कामकाज के लिए ऐसा करना जरोड़ी हो जाए वर्तमान पल का हमिसा स्वागत किजिए उसे स्विकार किजिए जो चीज हमारे सामने प्रतियक्ष उपस्चित है उसके प्रति अपने अंदर प्रतिरोध पैदा करने से ज्यादा बेकार कि वह पागलपन की बात बहला और क्या हो सकती है जीवन जो कि वर्तमान में रहता है और वर्तमान में ही रहेगा भी उस वर्तमान का विरोध प्रतिरोध करने से बड़ी पागलपन की बात भर और क्या हो सकती है जो है कि प्रति समर्पित हो जाए जो है कि प्रति समर्पित हो जाए इस प्रतियक्ष जिवन को अपनाईए और फिर देखिए कि आपके विरोध काम करने के बज़ाए वो किस तरह एक दम आपके लिए काम करना शुरूप कर देता है कभी कभी वरतमान इस्थिती सुइकार करने योगी ही नहीं होती वो दुखद होती है, वो बुरी होती है वो जैसा भी है, है ध्यान इस बात पर दीजिए कि आपका मन उस इस्थिती पर किस तरह ऐसे नामों के ठपे लगा रहा है यह देखिए कि ठपे लगाने कि उसकी यह प्रकिरिया किस तरह से काम कर रही है बैठे बैठे बस धारनाय बनाते रहने की उसकी यह प्रकिरिया आपके लिए केवल पीरा, दुख वो और प्रसंता को ही रचा करती है मन की इस ना समझ हरकत को ध्यान पुरवक देख लेने पर आप उसकी प्रतिरोधी प्रविर्टी से बहान निकालाते हैं और तब आप वर्तमान पल को होने दे सकते हैं, यह आपको बहारी प्रस्तितियों से भीतरी स्वतंतरता होने का एसास कराएगा फिर आप देखें यह क्या होता है और फिर यदि अवश्यक हो यह संभाव हो तो जो उचित हो वह करें सबसे पहले इस्तिति को सुईकार करें, फिर जो उचित हो वह करें वर्तमान पल में जो कुछ भी हो उसे ऐसे सुईकार करें, जैसे ऐसा होना आप नहीं चुना था हामेशा ही वर्तमान पल के साथ काम करें, उसके विरूध नहीं उसे अपना शत्रू नौ बनाए बल्कि उसे अपना मित्र बनाए साथ ही बनाए ऐसा करना आपके समूचे जीवन को चमतकारी रूप से बदल देगा इस दुख का अंत करना जब तक आप अब की शक्ती को गरहन करने में सक्षम नहीं हो जाते तब तक आपके द्वारा महसूस किया गया हर भावनात्म के दुख अपने पीछे अपने अवसेश छोड़ता जाता है और फिर वहीं अवसेश आपके अंदर जिन्दा रहता है वहाँ वह पहले सही मौजूद अतीत के दुख के साथ वह मिल जाता है और फिर आपके मन, तन को अपना बसेरा बना लेता है इन सब दुखों में आपके बचपन में जहिले गए वेद दुख भी शामिर रहा करते हैं जो कि उस संसार द्वारा अंजाने में ही आपको दिये गए होते हैं जिसमें की आप पैदा हुआ होते हैं इकठा होता गया यह संचित दुख एक नकरात्मक प्रिष्ट भूमी बनकर आपके तन मन पर कबजा कर लेता है अगर आप इसको एक स्वेम भू अद्री से हस्ती मान ले तो आप सच में बहुत निकट पहुँच रहे हैं यहीं होता है भावनात्मक संचित दुख इसके अस्तित्व के दो रूप होते हैं सुसुप्त और सक्डिय हालांकि यह संचित दुख 90% सुसुप्त अवस्था में ही रह करता है लेकिन अती दुखी व्यक्ति में यह 100% समय भी सक्डिय रह सकता है कुछ लोग तो पूरी तरह इस संचित दुख में ही जिया करते हैं जब तक कि अन्नी लोग इसे केवल कुछ खास हालात में ही मसूस करते हैं जैसे घनिष्ट संबंधों में या पहले हुई किसी छती या कुछ खो जाने से जुरे मामलों में या किसी सारेडिक या मांसिक अगहात इत्यादिक के मामलों में कोई ही बात इसे भारका सकती है खास तोर पर वह बात जो की आपके पिछले दुख के रूप में आकर इसके तारों को जंचना देने वाली हो अपनी सुसुप्त अवस्था में से यह सब यह जब जागनहीं वाली होती है तब तो आपको कोई भी विचार या आपके किसी नज़ती की द्वारा अंजाने में कही गई कोई छोटी सी ठिपन्नी भी इसे सक्रियक कर सकती है कुछ संचीत दुख वैसे तो बहुत बेहुदे और आप प्रियकर होते हैं लेकित तुलनात्मक रूप से देखे तो वे उतने ही हानिकर भी नहीं होते बिल्कुल उस बच्चे की तरह जो कि बस जिंकता रहता हो पिन-पिन करता रहता हो जबकि अन्य संचीत दुख किसी व्यवसन की तरह चिपक जाने वाले होते हैं वे विनाशकारी डैथते या सचमुच राक्षस जैसे होते हैं कुछ तो सारेडिक रूप से पचंड हो जाते हैं जबकि बहुत से भावनात्मक रूप से प्रबल हो जाते हैं कुछ आपके आसपास वाले या निकट वर्ती लोगों पर आक्रवन कर सकते हैं तो कुछ आप पर ही यानि अपने आसरेडाता पर अपने मेजबान पर ही हमला बोल सकते हैं उस समय अपने जीवन के प्रती आपके विचार तथा आपके भावनाएं बहुत अधिक नगरात्मक और आत्मगाती हो जाया करती हैं उस इस्थिती में रोग और दुरगटनाएं अक्सर होने लगती हैं कुछ संची दुख तो अपने मेजबान को ही यानि उस विक्ती को ही आत्महत्या करने के लिए उक्साने का काम करने लगते हैं जिसमें वे रह रहे होते हैं जब आप ऐसा मानते हैं कि आप अमुक व्यक्ति को जानते हैं लेकिन फिर अचानक ही और पहली बार ही आपका वास्ता कभी उसके परायपन और आप प्रियोवे वहार से हो जाता है तब आप एकदम दंग रह जाते हैं लेकिन इस बात को औरों के बजाए अपने ही अंदर देखना खोजना कही अधिक महत्वर रखता है अपने ही अंदर उठने वाले किसी भी आप्रसंता वह खेत के लक्षर पर गौर कीजिए या संचित दुख का जाग उठना हो सकता है वह अपने किसी भी रूप में परकट हो सकता है जैसे चिर्शिरापन, अधीरता, खिंड मन्यता होना, किसी को चोट पहुँचाने या ठेस पहुँचाने का मन करना, क्रोध करना, ताव खाना, आउसाद में डूप जाना, अपने समंधों में कोई बखेया करने के जरूरत महसूस करना, इत्यादी, जब वह अपनी सुसुप्त अवस्था में से जाग रहा हो, आप उसे तभी के तभी पकर लिजे, अस्चित्व रखने वाले किसी भी अन्यहस्ती की तरह ही, हर संचित दुख भी जित रहना चाहता है, लेकिन वह तभी जीवित रह सकता है, जबकि आप बेखुदी में खुद को उसके साथ तादाप्त में होने देते हैं, उसके साथ खुद को एकाकाथ वह एक जान हो जाने देते हैं, तब वह संचित दुख जिवन्त होकर उठखरा होता है, आप पर हावी हो जाता है, वह आप बन जाता है, और फिर वह आपके माध्यम से जीता है, उसको अपनी खुराक भी आप जैसी भी वह बात जो कि आपके दुख को और बढ़ाने वाली हो, वही उसके खुराक बन जाती है, उसका भोजन बन जाती है, जैसे क्रोध, विनाशक्ता, तोरफोर, घरना, सोक, विसाद, भावनात्मक, मासा, हिंसा और बिमारी भी, इस तरीके से जब संचित दुख आप पर हावी हो जाता है, तब वह आपके जिवन में ऐसे हालात पैदा करने लगता है, जिन्मे की वह अपने बल की पुनारा वीर्ति को बाराम बार पकट कर सके, ताकि उसे अपनी खुराक, अपना पोशन मिलता रह सके, दुख केवल दुख पर ही पलता है, दुख पर ही फलत है, वह हर्स, अनन्द, इत्यादी पर कभी पल नहीं सकता, ये उसे नौत रूचते हैं और नहीं पचते हैं, जब संचित दुख आप पर हावी हो जाता है, तब आपके दुख की हवस भी बढ़ने लगती है, तब आप दुख के या तो सिकार बनने लगते हैं, या सिकारी बन जाते हैं, यानि तब या तो आप खुद ही दुख से दुखी रहना पसंद करने लगते हैं, या आप दुसरों को दुख देना चाहने लगते हैं, या दोनों ही स्थितियों में रहने लगते हैं, वैसे इन दोनों ही स्थितियों में कोई खास अंतर नहीं है, और चुकि कि तब आपको अपनी मन स्थिती की सुधी नहीं रहती इसलिए आप जोर सोर से यह दावा करने लगते हैं कि आपको दुख की चाहन बिल्कुल नहीं है लेकिन अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि आपकी सोच और आपका विवहार कुछ इस तरह के हो में ना पड़ते इससे बाहर निकल जाते क्योंकि और और दुख चाहना तो एक पागलपन ही है और सजग रहते हुए कोई पागल नहीं हो सकता संचीत दुख जो कि आपके अहम द्वारा फेलाया जाने वाला अंधेरा ही है वह दरसल आपकी चेतन्यता के प्रकास से डरता है उसे डर रहता है कि कहीं वह पकरा न जाए उसका अस्तितो निर्भर ही इस बात पर करता है कि आप और चेतन्य बने रहते हुए उसके साथ ता अपने अंदर बैठे हुए दुख का सामना करने में आप मसूस किया करते हैं, लेकिन अगर आप उस दुख का सामना नहीं करते हैं, अगर आप अपनी चैतन्यता का परकास उस दुख पर नहीं डालते हैं, फिर आप उस दुख में ही बारंबार वो लगतार जीने के लिए बा तो केवल एक हवाई भूत है जो की आपके चैतन्यता के उजारे में कभी ठार ही नहीं सकता। कुछ अध्यात्मिक सिक्छाओं में बताया गया है कि मुल्ता सभी दुख केवल भ्रह्म वो ब्रहांती ही होते हैं और यह बात सच भी है। लेकिन सवाल यह है कि क्या यह आपके यह भी सच है? केवल विश्वास कर लेना ही किसी बात को सत्य नहीं बना देता। क्या आप अपना सेश पूरा जीवन दुख को अनुभाव करते हुए और यह करते हुए बिताना चाहेंगे कि दुख तो केवल भ्रह्म है, भ्रहांती है? ऐसा करने से क्या आप दुख से मुक्त हो जाएंगे? यहां हमारा सरुकार जिस बात से है वह यह है कि आपको इस सत्य का सच्मुच बोध हो, कैसे हो, यानि अपने खुद के अनुभाव में आप इसे वास्प्रिक रूप कैसे दें? तो संचीत दुख यह कभी नहीं चाहता है कि आप उसे सीधे और साफ तोर पर देखे, कि आप उसे गौर से देखे और यह सोचे वा समझे कि वा आखिर कीस लिए? जियों ही आप उसका अॉलोकर करते हैं, अपने भीतर उसके बल को महसूस करते हैं और अपना ध्यान, अपनी तवज्जो उस पर टिका देते हैं, तियों ही उसके साथ आपकी तादात्मियता, उसके साथ आपके एककार होने का अभास तूटकर विखर जाता है, तब चतन्य संचित दुख के साच्छी बन जाते हैं, द्रश्टा और अवलोकन करता बन जाते हैं, अर्थात फिर वह दुख आप बन कर आपको इस्तमाल नहीं कर पाता है, और नहीं तब वह आपको खुद के भारन पोशन का माध्यम ही बना पाता है, तब आपको अपने ही अंतरतम की शक डालने के प्रती काफिस सजग हो जाते हैं, और चेतन्यता तो इस दुख को रजती है, और चेतन्यता इसे रुपांतरित करके स्वय में विलिन कर लेती है, यानि वह इसे भी चेतन्य बना देती है, संत पॉल ने इस सर्वस मान्य सिधान को बरही सुन्दर शब्द में व्य जाती है, वह स्वयम प्रकाश में हो जाती है, जिस तरह अंधेर से आपका जूझना बिकार है, उसी तरह संचित दुख से भी आपका संघर्ष करना बिकार जाता है, यह कोशिस आपने एक आंतरिक द्वंद पैदा कर देती है, जो कि आपके संचित दुख में विडिधी कर इस दुख को तो बस ध्यान पुरुवक देखना ही काफी होता है ध्यान से गौर्ब से देखने का तात पड़े है उसे इस पल में जो है के रूप में देखना और स्विकार करना आपके संचीत दुख में आपकी वस सक्ति भी सामिल रहा करती है जो कि छल बल से आपके समूचे उर्जा छेतर से हरन कर ली गई है और फिर आपके मन के साथ तादात में करने वाली प्रतिकूल प्रकिडिया का प्रयूक करके वह और अस्थाई रूप से एक स्वचालित सक्ति बन बैठिती है यह सक्ति खुद अपने ही पीछे पढ़ जाती है और जिवन के प्रतिकूल काम करने लगती है उस जानवर की तरह जो कि अपने ही पूच को खा जाने की कोशिस कर रहा हो क्या आपको नहीं लगता कि इस वज़ा से हमारी सभेता इतनी अधिक जिवन विनाश नहीं सकती होती तो जिवन वियर्थ जिवन उड़ जाही है जब आप तदात्मियता को तोड़ना वचोड़ना अरंभ कर देंगे और त्रेश्टा बन जाएंगे तब कुछ समय तक तो संचित दुख अपनी हरकते जारी रखेगा और आपको अपने साथ पुनाह तदात्मे करने के लिए एककार हो जाने के लिए आपको भलाने फोल्ट सलाने की पूरी कोशिस करेगा हलाकि उसके साथ तदात्मियता नौ करने से आप उसे तब कोई उर्जा परदान नहीं कर रहे होंगे लेकिन फिर भी उसमें कुछ विवेक तो बचा ही रहेगा बिलकुल वैसे ही जैसे सूत कातने की चर्खे तब भी काफी देर तक स्वता ही घुमती रहती है जबकि उसे घुमाने के लिए अपने जोड लगाना बंद कर दिया हो इस अवस्था में संचित दुख आपके स्रूर में कुछ पीड़ा कुछ दर्द भी दे सकता है हालांकि वे बहुत देर त को सीधा तोर पर देखने और उसके उर्जा को महसूस करने के लिए आपको प्रयापत रूप से वर्तमान में विधमान रहने की आउशकता होगी ऐसा होने पर वह आपके विचार को आपकी सोच को अपने काबो में नहीं कर पाएगा लेकिन अगर आपके विचार धारा आप संचित दुख की एक प्रबल वह प्रमुक उर्जात रंग है और क्लोट से भरे विचार आपके अंदर चल रहे हैं तो आपके मन में उमर घुमर कर यहीं विचार आते जा रहे होंगे कि अमुक ने आपके साथ क्या किया या आपको क्या कहा और अब आप उस व्यक्ति के तन्य नहीं रह जाते और चतन्य हो गए होते हैं और तब आपका संचित दुख आप बन चुका होता है जब कभी भी क्रोध आता है तो उसके पीछे दुख अवस्य ही होता है या जब कभी भी आप पर उदासी का भाव चा जाता है और आप नकरात्मक मनो भावना पर चलने लगते हैं और सोचने लगते हैं कि आपका जीवन कितना खराब है तो उस समय आपकी विचारधारा संचीत दुख के साथ जामिली होती है और इसलिए आप और चैतन्य हो गए होते हैं और अपने ही संचीत दुख के आकरमन के सहद सिकार हो गए होते हैं यहां औचय तंड्य शब्त का प्रयोग मैं जिस अर्थ में कर रहा हूँ वह है अपने किसी मांसिक या भावनात्मक स्वरूब के साथ तदातं में हो जाना एककार वह एक जान हो जाना यही है अचय तंड्य हो जाना इसमें यहां अर्थ भी सामिड रहता है कि और चेतन्य अवस्था में आप लेश मातर भी न तो द्रश्टा रह जाते हैं न साक्षी और नहीं और लोकन करता अवधान में सजक्ता पुर्वक रहने की अवस्था आपके संचित दुख और आपके विचार प्रकिडिया के बीच चलने वाली कड़ी को तोड़ देती है और तब रुपांत्रेंड की प्रकिडिया की सुरुवात हो जाती है यह बिल्कुल ऐसा है जैसे आप दुख आपके चतनेता के दिपक में पढ़ जाने के बाद घी का काम करने लगा हो और उसके पढ़नाम सरू दिपक की जियोती और भी अधिक देपी त्व्यमान हो उठी है किमिया गिरी की प्रचीन कला कर हस्यमत अर्थ भी यही है सधारन धातु का रुपांतरन कर उसे सोना बना देना और दुख का रुपांतरन करके उसे चतनेता बना देना इससे आपके भीतर की तूटन भर जाती है और आप फिर से अक्षप, अखंड और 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 विभाजित हो जाते हैं संपुर्ण हो जाते हैं लेकिन तब आपकी यह जिम्मेदारी बन जाती है कि आप आगे और दुख पुना स्रिजित न करें आईए इस प्रकिलिया को संचेप में बताता हूँ अपने अंदर उटने वाले हर मनोभाव पर ध्यान दीजिए यह जान लिजिए कि आपका हर मनोभाव आपका संचित दुख ही होता है स्विकार करें कि वह दुख महा है आपके भीतर है उसके बारे में सूच विचार नौ करें मनोभाव की उस अनभूती को उस एहसास को अपने सूच विचार में तबदील नो होने दे उसके बारे में नो तो कुछ अच्छा बुरा सोचे और नो ही उसका कोई विस्टलेशन करें उसके साथ अपनी कोई तादात्मियता नो करें, कोई जुराव नो बनाएं बस याथावात मजूद रहें, विधमार रहें और आपके भीतर जो हो रहा है उसका लगतार अवलोकन करते रहें आप केवल अपने भावनात्मक दुख के प्रती ही सजग न रहें बलकि उसके प्रती भी सजग रहें, जो की अवलोकन कर रहा है यानि मौन द्रश्टा, यहीं होती है अब की शक्ती, वर्तमान की शक्ती आपके अपने ही चतन्य स्वरूप की विधमानता की शक्ती और फिर देखें कि क्या होता है कई महिलाओं में यह संचित दुख खास दोर से उनके रितु स्राव से ठीक पहले जाग उठता है इसके बारे में और इसके कारणों के बारे में मैं बाद में सौ विस्तार चर्चा करूँगा फिलहाल उनसे मेरा इतना ही कहना है अगर आप उस खास वक्त में भी सजग मनी रह सके वर्तमान में विधमान रह सके और आपके भी तर्ब जो कुछ भी हो रहा है उसे खुद पर हाविन नौ होने दे बलकि उसे आप ध्यान से बस देखे तो आपकी वह अवस्ता आपके लिए सबसे स्क्रिसाली अध्यात्मिक अभ्यास का एक अवसर परदान करने वाली हो जाती है और ऐसे में अतीत के तमाम दुखों का तत्काल रुपांतरन संभाव हो जाता है संचित दुख के साथ अहम का तदात्मे हो जाना जो तरीका मैंने अब तक बताया है वो बहुत ससक्त होने के बावजूद बहुत सरल है इसे किसे बच्चे को भी सिखाया जा सकता है और हो सकता है कि एक दिन ऐसा भी आये कि जब बच्चों को सबसे पहले सिखाया जाने वाले बातों में स्कूल इसे भी शामिल कर लें जो कुछ आपके भीतर घटित हो रहा है उसे एक और लोकन करता की तरह एक द्रश्टा की तरह देखते हुए जब आप वरतमान में विदमान रहने के अधारवूत सिधान को समझ जाएंगे जब आप इसे स्वयम अनुभूत करते हुए समझ लेंगे तब सबसे सक्तिसाली रुपांतर कारी साधन आपको उपलब्ध हो जाएगा इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि अपने दुख से अपना तदात्मे तोड़ते समय आपको अपने ही भीतर से उठने वाले बड़े भारी प्रतिरोध विरोध का सामना करना पड़ सकता है यह बात तब और भी सही सिद्ध हो सकती है कि जब आप अपने जीवर के अधिकान समय में अपने भावनात्मा संचित दुख के साथ बड़े प्रगाठ रूप से तदात्मे में रहते आए हो और आपका सारा यह अधिकान स्वरूप उसी में रमा रहा हो इसका अर्थिया है कि अपने दुखी स्वरूप को आपने अपने संचित दुख से ही दिर्मित कर रहा है और आप यहीं विश्वास करते आए हैं कि आपके मन दवरा गड़ी गई यह कल्पित कहानी ही आपकी असली कहानी है ऐसी अवस्था में अपनी तादात्मियर्ता को अपनी पहचान को खोद देने की नौबत आ जाने पर आपका अच्चेतन भय इस जवर्दस्थ विरोध प्रतिरूथ तो करेगा ही दूसरे शब्दों में कहे तो ऐसा लगता है कि आप अपने चीर परीचित दुखी स्वरूप को खोद देने का जुखिव उठाने और अग्यात में प्रवेश करने की उप्पेक्षा उस दुख में ही रहना यानि संचित दुख मने रहना ही शायद अधिक पसंद करते हो अगर यह बात आप पर लागू होती है तो आप अपने अंदर उठने वाले इस प्रतीरोध को दिहान से देखिए अपने दुख के प्रती रहने वाले अपने आश्स सत्य को लगाव को दिहान से देखिए अत्यांत सजग सचेत हो जाए उस खास तरह के सुकी अनुभूती को ध्यान से देखिए जिसे आप दुखी रहने से हासिल करते आए हैं अपने दुख के बारे में बाते करने या उसके बारे में ही सोचते रहने की अपने बाध्यात्ता को ध्यान से देखिए इस सब के प्रति अगर आप चेतन्य हो जाते हैं तो उस विरोध प्रतिरोध का उठना बंध हो जाएगा तब आप अपने संचित दुख पर ध्यान दे सकते हैं दरश्टा भाव से उसके साथ विद्धमान रह सकते हैं और इस तरह उसके रुपांतरण का शुभांकर कर सकते हैं केवल आप ही यह कर सकते हैं और कोई और इसे आपके लिए नहीं कर सकता हाँ सुभागे से अगर आपको ऐसा कोई मिल जाता है जो कि गहराई तक चैतन्य है और अगर आप ऐसे चैतन्य व्यक्तियों के साथ अध्यने लगते हैं विद्वांता की अवस्था में रहते हुए उसे जूरे रहते हैं तो आपके लिए मददगार अवस्य हो सकती है और तब इस दिशा में परगती भी शिग्र हो सकती है इस तरह आपका अपना प्रकाश तिवरता से तेज होता जाएगा लकडी के जिस लठे ने सुलगना शुरुक ही किया हो उसे अगर किसी ऐसे लठे के साथ रख दिया जाए जो कि पहले से प्रचंड रुप से जल रहा हो और फिर भी और फिर कुछ दिर बाद उन दोनों को पुना अलग कर दिया जाए तो सुलगना शुरुक करने वाला वा लठा अधिक प्रचंडता से जल रहा होगा आखिर या भी तो वैसे ही याग है खुद ऐसी आग बन जाना ही एक अध्यात्मिक गुरु का काम होता है कुछ चिकीत सक भी यह काम बखो भी निबाह सकते हैं पशर्ते वे मन के इस तर से उपर उठ चुके हो और जिस समय वे आ मानता कि अवस्था का स्रिजन कर सकते हो और उसे बनाए रख सकते हो भय का सुरोत भय को अपने हमारे प्रात्मिक वह अधारभुत महावनात्मक दुख का एक भाग बताया है भय पैदा कैसे होता है और लोगों के जीवन में यह इतना अधिक व्याप्त क्यों रहता है और अगर मुझे आग का डर नहीं होगा तो मैं अपना हाथ उसमें देख सकता हूँ और जला सकता हूँ अपना हाथ आग में नौट डालने का कारण यह नहीं है कि आप आज से डरते हैं बलकि यह है कि आप जानते हैं कि इससे आप जल जाएंगे अनावस्यक खत्रे से बचने के लिए आपको डरने की आवस्यक्ता नहीं पड़ती है बस थोड़ी समझ और समानने से सूजबुच की आवस्यक्ता होती है ऐसी विवहारिक मामलों में अतीज से सीखे हुए सबब को लाउ करना बरा कारगा रहता है लेकिन अगर कोई आपको आग से या सालेरिक हिंसा से धमकी देता है तब शायद आपको डर जैसी एक अनुभूती तो हो ही सकती है दर की यह अनुभूती दरसल खत्रे से बच कर पीछे हटने की एक सहज सवभाविक और प्रकृतिक प्रविर्टी होती है किन्तु यह उस मनव्वयग्ञानिक भाय की अवस्था नहीं है जिसके बात हम यह कर रहे हैं मनव्यज्यानिक भय की अनुभूती किसी भी साक्षात, परतियक्ष और सच्मुच के खतरे के अनुभूती से बिल्कुल एक अलग चीज है यह तरह-तरह के रूपों में हुआ करती है जैसे बिचैनी, चिंता, व्यग्रता, घबराहट, तनाव, असंका, बिना बात का कोई अंचाना डर, इत्यादी इस परकार का यह मनव्यज्यानिक भय हमेशा ही किसी ऐसी बात का होता है कि कहीं ऐसा न हो जाए नो कि किसी ऐसी बात का जो कि ठीक हमारे सामने ही मौझूद हो इस भय की अवस्था में आप तो यहीं होते हैं लेकिन आपका मन कहीं भविस में पहुच गया होता है आपके मन की यह अवस्था ही व्याग्रता की असंका की एक खाई बना जेती है और ऐसे में अगर आप अपने मन के साथ खुद को एका कार बनाये रखते हैं और अब की वर्तमान की शक्ती वो सहचता के साथ अपना संपर्क हो बैठते हैं तो व्याग्रता की यह खाई आपके संग संग रहने लगती है किसी वर्तमान इस्थिती के साथ अच्छी तरह निपटने में तो आप हमेशा ही सफल हो सकते हैं लेकिन किसी ऐसी इस्थिती के साथ निपटने में आप कभे भी सफल नहीं हो सकते जिसे की आपके मन ने ही गढ़ लिया हो आप भविस्य के साथ निपटने में सफर नहीं हो सकते एक बाद और जब आप खुद को अपने मन के साथ तदात में किये रखते हैं यानि उसके साथ आप एका कार वो एक जान बने रहते हैं उस समय आपका अहम ही आपके जिवन की गारी को चला रहा होता है जैसा कि मैंने पहले बताया भी है अपने मायावी सोभाव के कारण और अपने रक्षा तंदर के प्रती हमेशा चाक चो मंद रहने के बावजूद आहम को हमेशा यहीं डर लगा रहता है कि उसे खत्रा है कि वह और सुरक्षित है यह बात उस समय भी लागो होती है कि जब अहम बाहर से बरा और आस्वस्त और विस्वस्त दिखाई दे रहा होता है तो यह बात याद रखिये कि आपकी हर भावपता आपके मन के प्रती होने वाले एक सारेडिक प्रतकिरिया ही होती है वह कौन सा संदेश है कौन सा संकेत है जो कि आपके अहम की तरफ से आपके मन द्वारा रचित अपने मिथ्या शवी की तरफ से आपके स्रीट को लगतार मिलता रहता है वह है खत्रा खत्रा वह खत्रे में हूँ और लगतार मिल रहा यह संदेश वह संकेत कौन सा मनों भाव पैदा करता है भाई और क्या? मनव विज्ञानिक भाई होने का कोई न कोई तो कारण होता ही है कोई नुक्सान होने का डर और सफल हो जाने का डर आहद हो जाने का डर ठेस लग जाने का डर वगारा वगारा लेकिन जितने भी डर है वे सभी अंत्यता अहम की अपनी मौत का उसके अपने सर्वनाश का डर ही सावित होते हैं अहम को तो अपनी मौत बस अग नहीं मोर पर खड़ी हुई लगा करती है और फिर आपके द्वारा ऐसे मन के साथ कर ली गई अपनी तादात मेयता की अवस्था में अहम की मौत का डर आपके जीवन के हर पहलू को प्रभावित करने लगता है उदाहरन के लिए किसी बहस में खुद को सही और दूसरों को गलत सावित करने की आपको जवरदस्ट जरूरत महसुसवा करती है और इसे एक आम वह साधारन से बात माना जाता है लेकिन अपने मन दवारा बना ली गई जिस चवी के साथ आपने खुद को तदात में कर रखा है उसका हर संभव बचा रहना, बचाव करना यह भी तो मौत के एक भाई के कारन ही किया जाता है यानि जब आप अपने मन की बनी हुई किसी छवी के साथ तदात में कर लेते हैं उसके साथ एका कार वो एक जान हो जाते हैं और फिर किसी बात में जब आप गलत सावित होने लगते हैं तब आपके मन में बैठी अहम की भावना को ही तो अपनी मौत का खतरा लगने लगता है। इसलिए तो अहम रूपी स्वैम को गलत सिद किया जाना आप कभी भी बर्दास नहीं कर पाते हैं। आपको लगता है कि अगर गलत सिद हो गए तो जैसे आप मर ही जाएंगे। देते हैं तब आपके आत्म भाव को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आपको सही सिद किया जा रहा है या गलत। और इसलिए तब स्वयम को सही सिद करने की आपके और चैतन्य मन की एक गहड़ी और जबरदस्त जरूरत जो की हिंसा कहीं एक रूप होती है आप में रही नहीं से जाती है। हाँ तब आप इस पश्टता से और दिर्णता से दूसरों को यह बतात सकेंगे कि आपको क्या लग रहा है या आपका विचार क्या है लेकिन ऐसा करते हुए आप में नो तो कोई अक्रमकता होगी और नहीं आप अपने बचाओ के किसी मुद्रा में होंगे। तब आपका आत्म भाव आपके भीतर कहीं अधिक गहरे से कहीं अधिक सच्चे इस्थान से आ रहा होगा आपके मन से नहीं। रेक प्रती सजग सचेत हो जाने से इसका द्रश्टा वो अउलोकर करता बन जाने से आप उसके साथ बनी हुई अपनी तादतमेता से छूड़ जाते हैं। आपकी इस चेतन्यता के प्रकास में और चेतन्मन के तौर तरीकों को उसके रंग ढंग को गाय भोने में देर नहीं लगती है। और तब अपना बचाव करने के उस सारी बहस का और सारे शक्ति परदर्शन का पटा छेप हो जाता है जो कि आपके समंधों को धीरे धीरे लिलता जा रहा था। दूसरों पर अपने शक्ति परदर्शन करना दरसल आपकी एक कमजोरी ही होती है तिसे हम शक्ति मान बैठते हैं। आपके सच्ची और वास्ट्विक शक्ति तो आपके भीतरी शक्ति है और वह आपको अभी इसी पल व्लब्ध है। इसलिए जिस किसी ने भी खुद को अपने मन के साथ तदात में कर रखा है अपने मन के साथ खुद को एक आकार वह एक जान कर रखा है और इसी करण अपने सच्ची तथा वास्ट्विक शक्ति से अपने अंतरतम के गहराई में विराजमान आत्म भाव से खुद को अलग कर रखा है उसके संग भय इस्थाई रुप से रहने लगता है जीतने लोग मन के इस सबंधन से छूड़ गए हैं उनकी संख्या चुकि बहुत ही कम है इसलिए आप यह मान कर चलते हैं कि आपका हर परिचीत या आपको मिलने वाला शायद हर व्यक्ति इसी भय की अवस्था में जी रहा है बस भय की प्रबलता किसी में कम और किसी में ज्यादा हो सकती है तराजू के एक पलड़े में मजूद व्यक्रता वा असंका और दूसरे पलड़े में मजूद अंजानी से घवराहत बेचैनी और किसी खत्रे के टपक पढ़ने के बीच पढ़ने के डर के बीच य अधिक्तर लोग इस बारे में जागते तभी हैं जब यह प्रबलता अपना कोई परचंड रूप धारन कर लेती है। कुछ लोग में तो यह भाव चेतन रहता है और कुछ में यह और चेतन रूप से बसा रहता है। और तंगी महसुस होने के भाव में रहा करता है। दोनों ही इस्थितियों में लोग अकसर अपने अहम को तुष्ट करने की और खुद को चीजों के साथ तदात में करने की जवर्दस्त होर और दौर में लग जाते हैं। ताकि अपने अंदर महसुस होने वाले इस गढ़े को खालिपन को भड़ सकें। इसलिए वे अधिकार, स्वामित्व, पैसा, काम्याबी, माननेता या किसी खास रिष्टे के लिए जीत और कोशिस करने में अपना जीवन खपा दिया करते हैं। लेकिन मुल रूप से वे ऐसा इसलिए कर रहे होते हैं कि खुद के बारे में वे कुछ बेहतर महसुस कर सकें। खुद को ज्यादा मुकमल महसुस कर सकें। लेकिन उन तमाम चीजों को हासिर कर लेने के बावजूद जल्दी उन्हें यह लगने लगता है कि गड़्धा तो जीव का त्यूँ है, कि वह गड़्धा तो अथा है। तब वे सचमुच पड़िसान होटते हैं, क्योंकि तब वे खुद को और ज्यादा नहीं भाका पाते। हलाकि फिर भी वे भाकाने में लगे रहते हैं, भले ही ऐसा करना उनके लिए कठिन से कठिन तर होता जाता हो। जब तक आपके अहंकारी मन ने आपके जीवन की बागडोर अपने हाथों में ले रखी है, तब तक आपको चैन नसिव नहीं हो सकता, तब तक आप सांति में नहीं जी सकते और नहीं अपने जीवन में कभी परिपुर्णता ही अनुभाव कर सकते हैं, सिवाए कभी-कभी उन छोटे-छोटे आउसरों के कि जब कभी आपकी कोई मुराद पुरी हो जाए, या जब कभी आपकी कोई तलब पुरी हो जाए, अहं चोकि स्वार्च से उत्पन हुआ एक भाव है, अधा इसे बाहरी चीजों के साथ खुद को जोड़ने की उनके साथ तदात में करने की अवसकता परती है, खुद का बचाव किये जाने की और खुद को खुराग दिये जाने की इसे लगतार जरूरत परती है, जिन बातों के साथ खुद को जोड़ना आम को सबसे अधिक पसंद है, जिन बातों के साथ तदात में होना वह सबसे अधिक चाहता है, वे हैं स्वाम गिताएं, डिस्ते, नीजी वा पारिवारिक इतिहास, विश्वास की पड़िपाटियां और इनके अलावा राजनैतिक, राष्ट्रिय, जातिय, धारमिक तथा अन्य सामुहिक तदात में अताएं, सामुहिक जुराव, लेकिन आप इन में से कुछ भी तो नहीं है। क्या यह बात आपको डरावनी लग रही है, या यह सब जानकर आपको रहत महसुस हो रही है। अवस्य ही जा जाएंगे जब अपनी मौत आपको सन निकट आती महसुस होगी जब मौत आपके उन तमाम चीजों को आपसे एकदम अलग कर रही होगी जो कि आप नहीं है इसलिए मौत से पहले मर जाएए और तब आप पाएंगे कि आप मौत से मुठ्थ हो गये हैं यही है जीवन का रहस्य खुद को मन में तलास मत कीजिए पुर्ण चेतना या अध्यात्मिक आत्मग्यान के निकट पहुचने से पहले मुझे लगता है कि अपने मन की कारे परनाली के बारे में अभी बहुत कुछ चानने की मुझे अख़शकता है नहीं ऐसा नहीं है मन की समस्या को मन के इस तरपर नहीं सुलजाया जा सकता एक बार अगर आप मन की आधार भूत गरवर को समझ जाते हैं तब आपको कुछ और समझने या जाननी की जुरूरत वाकई नहीं रह जाती मन की जटिलताओं का अध्यान करना आपको एक अच्छा मनोव विज्ञानिक तो बना सकता है लेकिन ऐसा करना आपको मन के पार नहीं ले जा सकता जैसे की पागलपन का अध्यान करना स्वस्थ चित्ता तथा विवेक शिल्ता पैदा करने के लिए काफी नहीं होता अब तक आप और चे तन्ने अवस्था की अधार भूत सनज्चना को समझ चुके हैं यानि मन के साथ तदात में हो जाना और यहीं तदात मेयता बीइंग में अवस्थित आपके सच्चे स्वरूप के एवज में एक मिथ्या माय को अहम को खरा कर देती हैं और फिर आप जीजस के सब्दों में अंगूर की बेल से कटी हुई शाखा बन जाते हैं अहम की जरूरतें और चाहतें कभी खत्म नहीं होती खुद को हरदम खूले में और खत्रे में महसुस किया करता है और इसलिए हमेशा ही भाय की वह अभाव की आवस्था में रहता है एक बार अगर आप उसकी असल गरबर भड़ी कार गुजारियों को समझ ले तो फिर आपको नो तो उसके उन अनगिनत रूपों के खोजबीन और चानबिन करने के आवस्था रह जाएगी जिन में की वह परकट हुआ करता है और नो ही उन रूपों को अपनी नीजी समस्या बनाने की ही आवस्था रह जाएगी दरसल यह सारा परपंच अहम को बहुत पसंद है मैं के अपने मायावी रूप को उचा उठाने और ताकत देने के लिए उसे हमेशा ही किसी ऐसे की तलास रहती है जिसके साथ वह जूरा रहे और इसलिए आपकी समस्याओं के साथ जूरने के लिए वह तक पर रहा करता है यही कारण है कि बहुत से लोगों के लिए उनके मैं का अधिकतर हिंसा उनकी समस्याओं के साथ बड़ी घर निश्टता प्रुवक जूरा रहता है जब ऐसा हो जाता है तब वे उन समस्याओं से चुटकारा पाना ही नहीं चाहते क्योंकि इसका मतलब तो अहम को खो देना होगा तभी तो हमारे दुख में, हमारे कश्ट में और चेतन रूप से अहम का बहुत बढ़ा हात रहता है इसलिए जब आप यह समझ जाते हैं कि मन के साथ अदात्मियता ही और चेतन रूप कारण है जिसमें की भावनाई भी शामिल है तब आप उससे बाहर निकलाते हैं तब आप वर्तमान में बिधमान रहने लगते हैं और जब आप वर्तमान में रहते हैं तब मन के फंदे में फंशे, भिना आप उसे जैसा वह है वैसा ही रहने देते हैं मन सुआम गर्बड करने वाला नहीं है, वह तो एक कमाल का करन है गर्बड तब शुरू होती है जब आप अपना मैं उसमें तराचने लगते हैं और गलती से यह समझने लगते हैं, आप मन ही आप है, आपका मन ही आप है, तवह मन आपका अंकारी मन बन जाता है और आपके पूरे जीवन पर छाया रहता है, समय के भ्रह्म को तोड़ डालिए, मन के साथ तादार्मियता को तोड़ कर बाहर आना तो असंभाव लगता है, हम सभी तो इसमें तन्मय और तल्लीन रहते हैं, आप किसी मचली को उड़ने कैसे सिखा सकते हैं, इसके लिए सुत्र है, समय के भ्रह्म को तोड़ दीजिए, समय और मन हमेशा ही गल्ब बहियां डाले, साथ साथ चरा करते हैं, मन से समय को अलग कर दीजिए, तो वह अवस्य ही रूख जाएगा, जब तक कि आप ही कभी उसका उप्योग करना न चाहें, अपने मन के साथ तदात में करना, उसके साथ एका कार वह एक हो जाना, यह तो समय के जाल में फस जाना है, किवल यादों और उमीदों में जीने को बाद्धिय हो जाना है, एसा करना अनन्त रूप से अतीत और भविस्य में उल्जे रहने के प्रति रूची आपमें पैदा कर देता है, और भविस्य किसी भी रूप में उधार, मुक्ती और उपलब्धि का वादा कर रहा होता है, लेकिन ये दोनों ही मिरिच गाएं है, मिरिग त्रिशनाएं है लेकिन समय की समझ के बिना हम इस संसार में कामकाज कैसे करेंगे कुछ भी और पानी का कोई लक्ष ही नहीं रह जाएगा मुझे शायद यह भी पता न रहे कि मैं कौन हूँ क्योंकि मेरा अतीज ही तो मुझे बताता है मुझे वह बनाता है जो कि मैं आज हूँ मुझे लगता है कि समय तो एक बहुत ही मुल्यवान और महतपूर्ण चीज है इसे बिकार गवा देने के बजाए हमें इसे बड़ी सूच-बुज से इस्तमाल करना चाहिए समय बिलकुल भी मुल्यवान या महतपूर्ण नहीं है बलकि यह तो एक ब्रहां है एक ब्रहांती है जिसे आप मुल्यवान वो महतपूर्ण समझें वो समय नहीं है बलकि एक ऐसी चीज है जो समय से बाहर है यानि वर्तमान अब वही वास्तम में मुल्यवान है महतपूर्ण है जितना अधिक फोकस आप समय पर अतीत और भविसे पर रखेंगे उतना ही अधिक आप अब से स्वार्धिक मुल्लेवान और महतपुर्ण चीज़ से वन्चित रहेंगे यह वर्तमान सबसे मुल्लेवान वो महतपुर्ण क्यूं है? पहला कारण है क्योंकि केवल यही है जो भी है बस यही है यह साश्वत वर्तमान वह आकास है वह उपलवध रिक्ट इस्थान है जिसके अंदर आपका पूरा जिवन खुलता जाता है एक वह कारक जो की सतत रूप से विधमार रहता है ऐसा कभी नहीं हुआ है कि आपका जीवन अब में न रहो और नहीं कभी ऐसा होगा दूसरा कारण यह अब भी एक यह अब की ऐसा एक मातर बिंदु है जो की आपको मन के तंग कारगर से परे ले जा सकता है यही एक मातर वह बिंदु है जहां आप बेहीं के काल पिर पहुँच सकते है अब से बाहर कुछ नहीं है अतीत और भविशे क्या वास्तविक नहीं है कभी कभी तो यह वर्तमान से भी अधिक वास्तविक हो जाते हैं आखिर यह अतीत ही तो है जो यह निर्धायत करता है कि हम कौन है और यह भी कि वर्तमान को हम कैसे देखें और कैसे उसमें वर्ताव करें और हमारी भावी लक्षे ही तो यह निर्धायट करते हैं कि हम वर्तमान में क्या करें आपने अभी तक उस मुखे बात ग्रहन ही नहीं किया है जो मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि आप उसे मानसे करूप से समझने के कोशिस कर रहे हैं मन उसे समझ ही नहीं सकता उसे तो किवल आप समझ सकते हैं किरपय ध्यान से सुनिए क्या आपने अब से बाहर कभी कुछ अनुभव किया है अब से बाहर कभी कुछ किया है कभी सोचा है या कुछ भी महसूस किया है क्या आपको लगता है कि ऐसे कभी आप कर पाएंगे अब से बाहर कुछ भी घटना या होना क्या समभव है जाहिर है इसका उत्तर स्पष्ट है है न कुछ भी अतीत में नहीं हुआ वह अब में ही हुआ है कुछ भी भविस में नहीं होगा वह अब में ही होगा जिसे आप अतीत मान कर सोचते हैं वह पुर्ववर्ति अब की स्मृति का अनुरेख ही तो है जिसे मन में संग्रहित किया गया है जब आप अतीत को याद करते हैं तब उस समृति के अनुरेख को ही पुना देख रहे होते हैं और ऐसा आप अब में ही कर रहे होते हैं भूट और भूट और भूट और भूट से भी सास्वत वर्तमान के परकाश सक्ती और सचाई के धुंदले परावर्तन ही है उनकी वास्त्विक्ता अब से उधारली हुई होती है जो कुछ मैं यहां कह रहा हूँ उसका सार्थ तत्व मन द्वारा नहीं समझा जा सकता लेकिन जोहीं आप इसे समझ देंगे त्योहीं आपकी चेतना मन से हटकर बीइंग में चली जाएगी समय से हटकर वर्तमान में विद्धमान में चली आएगी फिर अचाना की हर चीज जिवन्त महसूस होने लगेगी उड़्जा परसारित करने लगेगी बीइंग को अभिव्यक्त करने लगेगी अध्यात्मिक आयाम का मूल सिध्धान्त प्रानों पर संकट आने जैसी किसी स्थिती में चेतना का समय से हटकर वर्तमान में आजाना कभी-कभी सहज सोभावक रूप से ही हो जाता है अतीत और भविस में रमने वाला व्यक्तित्व कुछ पलों के लिए उनमें से निकलाता है और प्रबल चैतने उपस्थिती में आ जाता है जोकी इस्थिर भी होती है और बहुत सचित भी तब जो कुछ किये जाने के अवस्थिता होती है ऐसी अनुरूप क्रिया उस चैतन्यता से ही निकल कर आती है यही कारण है कि कुछ लोग बड़े खतरनाक कारणामों में शामिल होना पसंद करते हैं जैसे परवतारोहन, कारद और, इत्यादी हालाकि वे नहीं जानते कि वे खतरनाक कारणामे ही है जो उन्हें अब में आने को मजबूर कर दिया करते हैं ऐसी अत्याम सचित वो सजीव अवस्था में आने को जो कि समय से मुक्त है, समस्याव से मुक्त है, विचार से मुक्त है और व्यक्तित्व के भार से मुक्त है गतिवीदी पर निर्फर हो जाते हैं लेकिन आपको अब में परवेश्ट करने के लिए एवरेश्ट पर चड़ने की अविशक्तन नहीं है आप अभी उस अवस्था में परवेश्ट कर सकते हैं प्राचीन काज से ही हर पंत वो परंप्रा के पूरोधाव ने अब को अध्यात्मिक आयाम का मुल्सिधान बताया है इसके बावजूद यह एक रहस्य जैसा ही बना रहा है निश्चा ही इसे गिर्जा घरों और मंदिरों आदी में नहीं सिखाया पढ़ाया गया अगर आप चड़ जाएं तो वहाँ आपको गुस्पल के पाठ में ऐसा कुछ सुनाई देगा कल के लिए कोई विचार मत लाओ क्योंकि कल तो अपनी बातों के देख़ाल खुद कर लेगा या जो भी कोई हल पर हाथ रखता है लेकिन पीछे की तरफ देखता है वह इश्वर के समराज में प्रविश करने यूग यह नहीं है या वहाँ आप सुन्दर फूलों के लिए सुनेंगे कि वे आने वाले कल के बारे में व्यगर नहीं रहते हैं बलकि काल निरपेक्ज अब में सहचता से रहते हैं और इश्वर के तरफ से उन्हें भरपूर दिया जाता है दरसल इस सिक्छाओं के गहराई और मुल्भावना को आम तरपर समझा और पहचाना ही नहीं गया किसी ने इस बात को जाना ही नहीं कि उनका मतलब है कि जीवन इसी तरह से जिया जाए और इसे अपने अंदर एक गहन आंतरिक रुपांतरन लाए जाए जेन का समुचा सार यहीं है अब कि तलवार की धार पर अकेले चलना यानि वर्तमान में इतनी परिपूरंता से इतनी प्रकाष्ठा से विधमार रहना उपस्तित रहना कि कोई समस्या कोई दुख या ऐसा कुछ भी हो जो आपके स्वरूप में आप नहीं है वह बचा रह सक अब में यानि समय के अनुपस्तिती में आपकी समस्त समस्याएं विलुप्त हो जाती है दुख के लिए समय तो एक अवशक्ता होता है इसलिए वह अब में जीहीं नहीं सकता महान जेन गुरू जी अपने विद्यार्थियों के अवधान को समय से पर ले जाने के लिए अक्सर अपने उंगले उठा कर धीरे से पूछा करता था इस पल में क्या कोई अभाव है एक ऐसा अत्यांत महत्पुर्ण प्रश्ण जिसका उत्तर मन के इस तरपर देनी की आवशक्ता नहीं है या बनाया ही इस तरह से गया है किया आपके अवधान को अब की गहराई में ले जाए ऐसा ही एक अन्य प्रश्ण जेन परमप्रा में पुछा जाता है अगर अब नहीं तो कब इसलाम की रह सेवादी धारा सूफी मत की सिक्छाओ का केंदर बिंदू भी अभी है सूफियों में एक कहावत कही जाती है सूफी वर्तमान पल का पुत्र होता है और सूफी मत के महान उपदेश और कवी रूमी का तो उद्धोश यहीं रहा है भूत और भविस्यतो परदा डाल कर इश्वर को हमारी नजर से उज़ल कर देते हैं इसलिए इन दोनों को जला डालो तिरहवी श्यती के अध्यात्मिक सिक्षत मिस्टर एक होट ने इन सब बातों का सरांत इन शवदों में दिया है समय ही है जो परकास को हम तक नहीं आने देता है इश्वर को पाने में समय से बड़ी कोई बाधा नहीं है अब की शक्ति में प्रवेश करना अभी कुछ पल पहले जब आप वर्तमान की सास्वता और भूत वा भविस्त की आत्प और सप्तियता के बारे में बता रहे थे तब मैं खिरकी से बाहर उस पेर को देख रहा था इससे पहले की इससे पहले भी मैंने इस पेर को कई बार देखा है लेकिन इस बार यह देखना कुछ अलग तरह का था उसके बाहरी डुपकार को देखने में तो कोई खास बदलाव नहीं था सिवाए इसके कि उसके रंग अधिक चमकदार और अधिक जिवन्त लग रहे थे लेकिन इस बार उसमें एक नया आयाम जो गया था लेकिन उसका वर्णन करना मुश्किल है मैं नहीं जानता कि कैसे लेकिन मुझे किसी ऐसी चीज का भान हो रहा था जो अगोचर थी अद्रिश्य थी उस पेर का सत्व या उसकी अंतरात्मा अगर आप ऐसा कहना चाहें और किसी हद तक मैं उसका हिस्सा था मुझे आज इस वास्तुविक्ता का बोध हुआ कि मैंने इस पेर को पहले सचमुच कभी देखा ही नहीं जो कुछ देखा था वहीं थी उसकी एक सपाट विरस और नर्जी उच्छवी अब जबकि मैं उस पेर को देख रहा हूँ तो वह बोध अभी भी है तेकिन मैं महसूस कर रहा हूँ कि वह अब जा रहा है वह अनुभूती अतीत में उतरती जा रही है क्या ऐसा कुछ किसी एक च्छनिक जलक के अलावा कुछ और भी हो सकता है एक पल के लिए आप समय से मुक्त हो रहे थे आप अब में चले आये थे और इसलिए पेर को मन के चस्मे के बिना देख सके बिएंग की सदक्ता आपके देखने का हिस्सा बन गई थी काल निर पेक्छता के विस्तार के साथ एक अलग ही तरह का बोध आ जाता है एक ऐसा बोध जो किसी भी जीव या वस्तु के अंदर बसने वाले प्रान की हत्यार नहीं करता है एक ऐसा बोध जो जीवन की पवित्रता और रहस्य को नश्ट नहीं करता है बलकि उसमें जो है कि प्रती एक घरा सने वो सम्मान रहता है एक ऐसा बोध जिसके बारे में नौत तो कुछ जानता ही नहीं है जिसके बारे में मन तो कुछ जानता ही नहीं है मन इस पेर को जान ही नहीं सकता वह तो पेर के बारे में किवल कुछ तत्थियों और जानकारियों को जान सकता है मेरा मन आपको नहीं जान सकता वह तो आपके बारे में केवल नाम, निशकर्ष, तथ, राय आदे ही जान सकता है केवल बिईन ही परतियक्ष जानता है, इस पश्ट जानता है तथा पी मन का भी एक स्थान है, महत्व है और मन यह बात जानता है वह स्थान, वह महत्व है दिन प्रतिदीन के जिवन में वईवारिक कामकाज का छेतर है लेकिन जब मन आथ के जिवन के सभी छेतरों की बागडोर अपने हाथ में ले लेता है अन्य जनों के साथ और प्रकृति के साथ आपके समंद्धों को भी जब वो अपने हाथों में ले लेता है तब यह एक इतना विकट भस्मा सूर जैसा परजीवी बन जाता है कि यदि उस पर अंकुस न लगाया गया तो हो सकता है कि वो इस धर्दी के संपुन जिवन को नश्ट करके अंतता अपने ही मेजबान को मार कर खुद को भी खतम कर ले आप अभी अभी या ज़रक देख चुके हैं इकाल निर पेक्षता यानि बूत या भविसे से उदासीन होकर वर्तमान में रहनी की अवस्था आपके देखने को कैसे रुपांतरीत कर सकती है लेगिन कोई एक अनुभाव प्रयाप्त नहीं होता वह चाहे कितना भी सुन्दर वगहरा क्यूं न हो जिसकी हमें दरकार है और जिससे हमारा सरुकार है वह है चतन्यता में इस्थाई रूप से चले जाना इसलिए वर्तमान को नकारने के वर्तमान का विरूधी प्रतिरूधी बनने के पुराने धर्रे को तोड़ा लिए या अपना सुभाव बना लिजिए कि जब जब भूत और भोविस में जाना आउश्यक नहों हो स्वभा भगत आदत को ध्यान से देखना उसका अलोकन करना अरंभ करें कि किस तरह आपका मन अब से बच निकलना उससे दूर भागना चाह रहा होता है आप देखेंगे कि भविस की कालपनिक तस्वीर वरतमान के मुकाबले या तो बहतर बनाई जाती है या बद्तर यदि कलपना किया गया भविस से बहतर है तो वह आपको एक आशा एक सुखत परतियाशा परतान करता है और अगर वह बद्तर है तो वह आप में व्यगरता पैदान कर देता है ये दोनों ही इस्थितिया केवलब्रह्म है भाती है आत्म अलूकन करने से आपके जिवर में अधिक उपस्थिता विध嘛 nta स्वाय मेवचली आती है जिसिपल आपको बोद हो कि आप उपस्थिती नहीं है तो आप उपस्थिती ही हो जाते हैं जब आप अपने मन का अलोकन करनी की अवस्था में होते हैं, तब आप उसके जाल में नहीं फस्ते हैं, तब एक अन्य कारक परविश्च कर लेता है, लेकिन वह मन का नहीं होता, वह होता है प्रतियक्ष दर्शी वर्थमान. अपने मन के अलोकन करता के रूप में, द्रश्टा के रूप में उपस्थित रहे, अपने विचारों के, अपनी भावनाव के और साथ ही अलग-अलग इस्थितों में अपनी परतिक्रियाओं के अलोकन करता के रूप में, अपनी परतिक्रिया को भी उतनी ही तवज्ज़ जी जितने की आप उस व्यक्ति को दे रहे हैं जो कि आपकी प्रतिकिरिया का कारण बना हुआ है इस पर भी ध्यान देजिए कि आपका अवधान कितनी बार अतीत में या भविस में चला जाता है जो आप देख सकें जो आप देखें उसका निश्कर्ष मत निकालिए उसका विसले भी ऐसी चीज़ की अप्रेक्षा अधिक सबल मसूस करेंगे जिसका की आप उलोकन कर रहे हैं जानी आपके मन में भड़ी हुई तमाम चीज़ों की अप्रेक्षा स्वयम आपकी सांथ तथा उलोकन करती विद्हमानता को मौन द्रश्टा को जब कोई स्थिती एक प्रवल भावनात्मक आविक के साथ आपकी पर्तकिरिया को भरका देती है जैसे जब आपकी अपनी छवी खात्रे में पर रही हो या भाय को पैदा करने वाली चुनोती आपके जिवन में आ गई हो या सब कुछ कलत हो रहा हो या अतीत के कोई भावन आत्मक मनोगरंथी जाग उठी हो तब एक अत्यांत्र सचेत उपस्थिती की विदमानता की अविश्रक्ता होती है क्योंकि ऐसे प्रसंगों में आपकी प्रविर्ती और चेतन्य होने की हो जाय करती है ऐसे में आपकी पर्तकिरिया या भावना आप पर हावी हो जाती है बल बच्चाव करने लगते हैं इन प्रतिकिडियाओं के अलावा आप कुछ और नहीं रह जाते आपका यह रविया प्रतिकिडिया वाला होता है यानि आपका मन आदेतन अपने अस्तितु को बचाने की मुद्रा में आ जाता है मन के साथ खुद को तदात में कर लेना इस अवस्था को और भी हवा देता है और अपने मन का अलोकन करना इस अवस्था की हवा निकाल देता है अपने मन के साथ तदात में करना काल को यानि अतीत वभविस्य को ही विस्तार देता है जबकि अपने मन का अलोकन करना काल में बदल जाती है एक बार जब आप यह अनुभूत कर लेते हैं कि वर्तमान में उपस्चित रहने का वर्तमान में विद्वान रहने का अर्थ क्या होता है तब आपके लिए यह बहुत सरल हो जाता है कि जब भी आपको किसी वयोहारिक प्रियूजर में समय में जाने की अशक चलाएं ताकि आप अब में गहरे उतर सकें ऐसा करने से समय को यानि अति या भावश्त को वयहारी काम काज के लिए प्रियूजर करने की आपकी छमता में कोई कमी नहीं आती है और नहीं अपने मन का प्रियूजर करने की आपकी छमता में कमी आती है वास्तविक्ता तो यह है कि इसे इन छमाव में व्रिधी ही होती है तब जब आप अपने मन को प्रयोग कर रहे होंगे तब आप पाएंगे कि वह अधिक कुशाग्र और अधिक एकाग्र हो गया है मांसिक समय को अलविदा कीजिए जीवन के व्यवहारिक पहलू के लिए समय का इस्तमाल करना सीखिए इसे आप घड़ी वाला समय कह सकते हैं लेकिन जब वह व्यवहारिक प्रयोजर पूरा हो जाए तो तुरंद अपने वर्थमान पल की सजगता में लोटाए इस तरह किसी मांसिक समय का स्रिजन नहीं होगा किसी यात्रा आदी का समय करना नहीं है बलकि इसमें सामिल रहता है अतीज सबक सीखना ताकि हम विगत की गलतियों को बार-बार दोहराते नर हैं कोई लक्ष निर्धारित करना और उसके लिए काम करना भी इसमें सामिल रहता है और बहुत तकी वह गनित आदी के द्रिष् अवध्धान के छेतर में जहां ही हम अतीत या भविश्य के संदर्व के बीना कारें नहीं कर पाते वर्तमान पल ही प्रमुख कारण रहा करता है अतीत में सिखा गया कोई भी सबक प्रसंगीक हो जाता है और उसे अब में लागू किया जाता है कोई भी योजना और कोई भी लक्ष प्राप्त करने के लिए कारिक्रम बनाना भी अब में ही होता है Enlightened वेक्ट्यों के अवधान का मुख्य फोकस हमेशा अप पर रहा करता है लेकिन फिर भी एक हद तक वे समय से आउगत रहते हैं दुश्रे सब्दों में वे घड़ी वाले समय का इस्तमाल तो करते हैं लेकिन मांसिक समय से यानि मन के समय से वे सदा मुख्त रहते हैं वे उसके चंगुल में नहीं फस्ते हैं इस अभिहास को करते हुए आपको चौकस रहना होगा कि आप अंजाने में हैं घड़ी वाले समय को मन के समय में बदलना डाले उदाहरन के लिए आपने अतीत में कोई गलती की है और उससे सबक आप अब ले रहे हैं तो आप घड़ी वाले समय का इस्तमाल कर रहे हैं लेकिन अगर इस बात को लेकर बैठी जाते हैं और अपनी अलोचना करते रहते हैं उस पर पस्चताप, खेद, खिंता करते रहते हैं अप रात बुद में रहने लगते हैं तब आप मैं और मेरा की गलती करने लगते हैं आप इसे अपने सुवा का भाव बना लेते हैं और तब यह मांसिक समय बन जाता है जो कि हमेशा ही आपकी पहचान के एक मिथ्या भाव से जूर जाता है छमा ना करना निच्रा ही इसका अर्थ होता है बांसिक समय के भारी बोच को अपने सिर पर लादे रखना अगर आप अपने लिए कोई लक्षन निर्धारित करते हैं और उसके लिए काम करते हैं तो आप घड़ी वाले समय को इस्तमाल कर रहे होते हैं आप जानते हैं कि आपको कहां जाना है, कहां पहुंचना है फिर भी आप वरतमान में उठाय जा रहे अपने हर कदम को पूरा सम्मान, पूरा ध्यान देते हैं लेकिन अगर आप अपने लक्षे पर, अपने मंजीर पर ही आविशक्ता से अधिक अपना ध्यान के अंदिर्व कर देते हैं शायद इसलिए कि आप उसमें सुक, उपलब्धी या अहम की तुष्टी चाहरा होते हैं तब आप अब को सम्मान और ध्यान देना बंद कर देते हैं ऐसे में वह तो बस भविश्य तक पहुँचने के लिए केवल कदम रखते जाने का एक जड़िया बनकर रह जाता है जिसका कोई तात्विक महत्वन नहीं होता घड़ी वाला समय तब मन के समय में तपदील हो जाता है आपके जिवन यात्रा तब एक साहसिक यात्रा नौ होकर केवल एक विचार क्रस्त आयुशक्ता बनकर रह जाती है कहीं पहुचने की, कुछ पाने की और पुरा करने की फिर आप ना तो यात्रा पत के इधर उधर खिले हुए फूल को देखते या सुनते हैं और ना ही जिवन के उस संदर, उस अद्भुत्ता का आपको भान रहता है जो की आपको अपने चारों तरफ खिला हुआ दिखा करता है जब आप अप में उपस्चित रहा करते हैं अब के परमहत्व को मैं देख पा रहा हूँ लेकिन मैं आपके इस बात से पुरी तरह सहमत नहीं हो सकता कि समय पुरी तरह एक भ्रहम है, भानती है जब मैं कहता हूँ समय एक भ्रहम है, एक भ्रानती है तब मैं आपको कोई दार्शनिक व्यक्तव्यन नहीं दे रहा होता हूँ मैं तो आपको एक समाने तथ की याद दिला रहा होता हूँ एक इतना परत्यक्ष, इतना सीधा वसाफ, इतना खुरा तथ है कि आप उसे देखने समझने का कश्ट भी नहीं उठा रहे हो या उसे एक बेकार की चीज मार रहे हो लेकिन यह बात अगर एक बार समझ में आ जाए तो मन रचित जटिलताओं और समस्याओं के तमाम पर्टों को या तलवार के एक धटके की तरह काट सकती है इस बात को मैं दूसरे सदों में यू कहता हूँ केवल वर्तमान पल ही है जो आपके हाथ में है ऐसा कोई समय कभी नहीं आया जब आपका जिवान यह पल नहीं था चाहिए यह बात सत्य नहीं है मानसिक समय का पागलपन अगर आप मानसिक समय के बहुरूपिय पन पर एक नज़र डाले तो फिर आप नी संदेह का उठेंगे किया तो एक मनोरोग ही है उदाहरन के लिए कोडि सिधान्त वादिता जैसे साम्यवाद राष्टिय समाजवाद या कोई भी राष्टवाद और कटर धार्मिक विचार दाहरा जो कि इस नहीं धारना पर चला करती है कि सर्वतम अवस्था कई भौईस में इस्थित है और इसलिए वह मनजिल के ही रास्ते को सही सिध करती है वह मनजिल तो एक ऐसा विचार है एक ऐसी धारना है मन गढ़ंत भौईस का एक ऐसा मुकाम है जो हमें मुक्ति, मोक्ष या उधार प्राप्थ होने पर मिलेगा जैसे सुक, पड़िपूर्णता, समानता, सुवतंतरता, इत्यादी वास्तों में होता यह है कि वहां तक पहुंचने के साधन वर्तमान में तो लोगों को गुलाम बनाने कश्ट पहुंचाने, हत्या चार करने और हत्या तक कर देने वाले बन जाते हैं उधाहरन के लिए अलमान है कि साम मिव्याद को स्थापित करने वह आगे बढ़ाने के लिए लगवा पांच कर लोगों को माड़ डाला गया था और यह सब रूस, चीन तथा अन्य देशों में एक बेहतर दुनिया बनाने के नाम पर किया गया था यह एक ऐसा हिलाद देने वाला उदाहरन है जो बताता है कि एक भावी स्वर्ग बनाने के लिए वर्तमान को किस तरह एक नर्ग बना दिया जाता है क्या अब भी इसमें कोई संदेह है कि मनव वेग्यानिक समय एक गंभीर वा खतरनाक मानसिक रोग है या मानसिक अदर्स आपके जिवन को किस तरह संचालित क्या करता है क्या आप मेसा ही जहां है वहां से अलग कही अन्यातर होने के कुशिश क्या करते है जो कुछ भी आप किया करते है जा वह अधिकतर किसी मुकाम को पाने के साधन करूप में किया करते है क्या आपके कारे सिध्धी बहुत दूर तक नहीं बरकि आसपासी रहा करती है या वह अलप वधी के सुख तक सिमित रहती है जैसे सेक्स, खाना, पीना, ड्रक्स या रुमांच और उत्तेजना क्या आपका फोकस हमें सही कुछ बनने, कुछ हासिल करने, कुछ जीतने, कुछ प्राप्त करने या फिर कोई नया रुमांच या सुख का पीछा करने पर ही रहा करता है क्या आप ऐसा मानते हैं, क्या आप जितनी अधिक चीजें अरजित करते जाएंगे जितनी अधिक चीजें के मालिक बनते जाएंगे आप उतने ही अधिक पड़िपूर्ण, बेहतर और मनोवेगानिक रूप से पूर्ण होते जाएंगे क्या आप किसी ऐसे पुरुष या इस तरी की प्रतिक्षा में है जो आपकी जिन्दी को माइने दे सके जेतना कि मन के साथ तदात में रहने वाली या आत्मग्यान से वन्चित रहने वाली अवस्था में अब में वास्क करने रहने वाली शक्ती और असीम स्रिजन चमता आमतर पर मांसिक समय द्वारब पुरी तरह अंधेरे में धकेल जी जाती है तब आपका जीवन अपना इसपंदन अपनी ताजगी अपना अच्रच का भावख हो देता है और विचार, भावना, वर्ताव, प्रतिकिडिया और इक्षा का पुराना धर्रा अपनी उद्देश सेहिन पुर्णरा विर्ति का तमासा करता रहता है आपके मन की लिखी हुई यह एक ऐसे स्क्रिप्ट होती है जो आपको एक खास तरह की पहचान तो देती है लेकिन अपकी वास्ट विध्टा को उसके सक्ते को या तो छिपा देती है या तोर मरूर देती है और तब ऐसे औस अंतोस जनक वर्तमान से प्लायन करने के लिए आपका मन भाविस्ट का दामन थाम लेता है नकरात्मक्ता वद्दू की जरेतों समय में समाई हुई है लेकिन ये विश्वास की भाविस्ट वर्तमान से बहतर ही होगा या हमेशा तो एक भ्रह्म नहीं होता वर्तमान भ्यंकर हो सकता है और भाविस्ट में हालत बहतर हो सकते है और अक्सर हो भी जाते है भविस्य आम तोर पर अतीत की ही प्रतिक्रिती हुआ करता है कुछ सतही बदलाव भले ही हो जाते हो लेकिन वास्तविक उर्पांतरन शायद ही कभी होता हो और वो अभी इस बात पर निर्भर करेगा कि अब की शक्ती हासिर कर लेने के द्वारा क्या आप वर्तमान में इतना विधमान रह सकते हो कि अतीत का अंध ही कर दे भविस्य के रूप में जिसे आप देख रहे हैं वह वर्तमान की चितना कहीं तो एक अंतरंग भाग है अगर आप मन अतीत का बोज उठाय चल रहा है तो आपको वह बोज बढ़ता हुआ हिम लगेगा वर्तमान के अभाव में ही अतीत खुद की निरन तरता बनाय रखता है वर्तमान में चतन्यता की जैसी अवस्था होगी वैसे ही आपके भविस्व का सोरूप होगा जो की वास्तों में अब के रूप में ही अनभूत किया जा सकता है भले ही आप एक करूर पे जी चाएं लेकिन इस परकार का बदलाव सतही ही होगा तब आप अपने कामधाम उसी संसकार ग्रस धर्रे के साथ किवल थोड़े अधिक विलास्ता पुन वातावरन में कर रहे होंगे आदमी ने परमानु को तोड़न सीख लिया है एक लाठी से दस या बीच लोगों को मारने के बजाए अभी एक आदमी के वर एक बटन दबा कर एक लाठी लोगों को मार सकता है क्या यहीं वा वास्तिक बदलाव है यदि इस पर आपकी चेतना का यहीं वा गुन धर्म है जो कि भविश को निर्धारित करता है तो फिर वह क्या है जोकि आपकी चितना के गुन धर्म को निधाल्ट करता है वह है आपकी उपस्थिती की आपकी विद्वानता की मात्रा इस लिए एक मात्रव अस्थान जहां असल पड़िवर्टन हो सकता है और जहां अतीत का अंध हो सकता है वह है अब जितनी भी नकरात्मक्ता है वो मालसिक समय का संग्राह करने और वर्तमार का प्रत्याग करने के कारण होती है बेचैनी, व्यगरता, तनाव, दबाब, चिंता ये सब भाई के ही रूप है और जरूरत से ज्यादा भईस्य को पालने और प्रयाप्त रूप से वर्तमार में नौ रहने के कारण ही ये बहर पैदा होते हैं अपराद भाव, पस्चाटा, कुधन, मनो मालनिय, व्यथा, शिकायत, उदासी, कटुता और छमान न करने का कोई भी रूप ये सभी जरूरत से ज्यादा अत्रीत को पालने और प्रयाप्त रूप से वर्तमार में नौ रहने के कारण ही पैदा होते हैं अधिकतर लोगों के लिए जब इस्वास करना मुश्किल लगता है कि चतन्यता के अवस्था में नकरात्मक्ता से पूरी तरह मुख्त हो जाना संभव हो जाता है और यह अवस्था वह मुख्त अवस्था भी है जिसकी ओड सभी अध्यात्मिक सिक्षाएं इस सारा करती है तो यहीं लगा करता है कि आपके दुख आपकी समस्याय तो आपके जीवन के किनी खास परिस्थितियों के कारण होती है और उन्हें प्रमप्रागत दृष्टि कोन से ही देखा भी जाता है यह सच है लेकिन जब तक आप इसके असली जर को यानि समय निर्वाता अपने मन क गरबर को अतीत और भविष्ट के प्रती इसकी आसकति को और अब के प्रती इसकी विरक्ति को नहीं देखेंगे नहीं समझेंगे तब वेहीं समस्याय बारी बारी से आती रहेंगी बार बार आती रहेंगी आपकी समस्याओं को या आपके दुख के दिखते कारणों को या और प्रसंताओं को अगर किसी जादू से दूर कर दिया जाए लेकिन फिर भी अगर आप वर्तमान में प्रयाप्त रूप से उपस्थित शुरहना शुरू नौ करें तो वह दूर दिन दूर नहीं होगा जब आप खुद को समस्याओ के वैसे ही गिरोह के बीच दुखों के वैसे ही कारणों के बीच दुबारा घिरे पाएंगे जो कि आपकी चाय की तरह आपके साथ साथ चला करते है अंतता समस्या के वल एक है खुद को समय के साथ बांद लेने वाला आपका यह मन मैं नहीं मानता कि कभी मैं एक ऐसे मुकाम पर पहुँच सकता हूँ जहां कि मैं समस्याओ सु पुरितरा मुक्त हो जाओ आप ठीक कह रहे हैं आप कभी भी उस मुकाम पर पहुँच नहीं सकते क्योंकि आप उसी मुकाम पर ही तो है समय में यानि अतीत में या भविस में कोई मुक्ती नहीं होती, कोई उधार नहीं होता आप भविस में सुवतंत्र नहीं हो सकते, वर्तमान ही सुवतंत्रता के कुंजी है इसलिए आपके वल अब में सुवतंत्र हो सकते है अपनी जीवन परिस्थितियों के तले जीवन की तलास मेरी समझ में यह नहीं आ रहा है कि मैं अब मैं कैसे स्वतंत्र हो सकता हूँ जैसा कि होता है इस समय मैं अपने जीवन में बहुत धीं दुखी हूँ यह एक तथ्य है और अगर मैं खुद को यह समझने समझाने लगूँगा कि सब कुछ ठीक जबकि कुछ भी ठीक नहीं है तो मैं खुद को भाका ही तो रहा हूँगा मेरे लिए तो वरतमान पल बराही दुख़ाद है वह मुझे बिलकुल भी मुक्तिन नहीं दे रहा है मेरा उधार नहीं कर रहा है जो चूज मुझे चला रही है वह बहुष में किसी चुदहर के संभाव路 ना आपको लग रहा है कि आपका ध्यान और धान वर्तमान पल में है जबकि इसे समय द्वारा अतीत व भुष्ष्य द्वारा पुरी तरह हरप लिया गया है ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप अब में पुरी तरह विधमान हो और दुखी भी हो आप जिसे अपना जीवन कह रहे हैं उसे जीवन के परिश्चिति कहना अधिकुचीत होगा या मासिक समय है भूत और भवश्षे भूत काल या अतीत में कुछ बाते जिस तरह हुई है आप नहीं चाहते थे वे उस तरह हो अतीत में जो कुछ भी हुआ आप अभी भी उसका विरोध परतिलोध कर रहे हैं और अब आप उसका विरोध परतिलोध कर रहे हैं जो है आसा है आसा वह है जो आपको चलाती रहती है लेकिन आसा आपके फोकस को भविश पर केंदरित रखती है और वह निरंतर फोकस आपके प्रती आपकी और स्विक्रिती को इस्थाई बनाये रखता है और इस तरह आपके दुख को भी यह सच है कि मेरे वर्तमान जीवन के परिश्थिती उन बातों का पड़नाम है जो कि अधीत में घटी धूई थी लेकिन फिर भी वह मेरे वर्तमान जीवन परिश्थिती तो है ही लेकिन इसमें फासा होना कुझे दुखी कर देता है कुछ देर के लिए अपने जीवन की परिश्थिती को भूल जाईए और अपने जीवन पर अपना ध्यान के निरित किजिए इसमें अंतर क्या है आपके जीवन प्रिस्थिती का वजूद समय में रहा करता है अतीज वभविस में रहा करता है आपका जीवन तो अब है आपके जीवन प्रिस्थिती आपके मन का मामला है आपके जीवन वास्तु इकता है खोजिए उस संकरे द्वार को जो जीवन की उड़ ले जाता है उसे अब पहते है अपने जीवन को समेट कर इस पल में ले आईए आपके जीवन परिस्थिती समस्याव से भड़ी हो सकती है अधिकांस जीवन परिस्थितिया ऐसी ही होती है लेकिन यह तो देखिए कि क्या इस पल में कोई समस्या है आने वाले कल में नहीं और नहीं दस मिनट बाद में बलकि अब में क्या आपको अब कोई समस्या है जब आप समस्याव से भड़े होते हैं तक कुछ भी नया परवेश नहीं हो पाता है समाधान तक की जगा नहीं बचती है इसलिए जब भी आप कर सकें थोड़ी जगा बनाएं थोड़ी खाली स्थान बनाएं ताकि जीवन परस्थितियों के तले अब जीवन को पास सकें अपनी ज्यान इंद्रियों का पुरा पुरा इस्तमाल कीजिए जहां है वहीं रहिए चारों तरफ देखिए कवल देखिए विसलेशन मत किजिए परकास को अकृतियों को रंगों को बनावट को हर चीज के मौन उपस्थिति से अवगत रहिए उस खाली स्थान से अवगत रहिए जो चीजों को होने देता है आवाजों को ध्यान से सुनिए उन पर विचार विवेचन मत कीजिए आवाजों के नीचे रहने वाली खामोसी को सुनिए किसी चीज को छोईए किसी भी चीज को उसे और उसके होने का महसूस कीजिए अपनी आती जाती सांसों की ताल पर ध्यान दीजिए हवा का अंदर आना और बाहर जाना महसूस किजिए इस जीवन शक्ति को अपने सरीट के भीतर महसूस किजिए हर चीज को होने दिजिए भीतर भी और बाहर भी सभी चीजों के है पन को वैसा ही रहने दिजिए अब में गहरे उतरिए तब आप समयक मांसिक का निकताओं के अच्चेतन करने वाले संसार को पीछे छोड़ते चले जाएंगे तब आप उस विच्छिप्ट मन से पहार निकल कर आ रहे होंगे जो की आपके जीवन उर्जा को सोख लिया करता है बिल्कुल वैसे ही जैसे हवा इस धर्थी को धिर धिरे विसाक और विनेश्ट कर रहा है तब आप समयका स्वपन लोग से जाक कर वर्तमान में आखे खोल रहे होंगे जितनी भी समस्याएं हैं विसाम मन की ही भरांतिया है ऐसा लग रहा है जैसे एक भारी बुझ हट गया है हलकापन महसूस हो रहा है मैं इस पश्चता महसूस कर रहा हूँ लेकिन मरी समस्याएं तो अभी भी मेरी बाट जो हरे है या ऐसा नहीं है उनका समाधान थोरे न हुगा है क्या मैं और अस्थाई तोर पर उन्हें कवल टाल नहीं रहा हूँ अगर कभी आपको स्वर्ग में भी बैठा दिया जाए तो वहाँ भी आप थोरी दिर बाद यहीं कहेंगे हाँ लेकिन क्यूंकि स्वर्ग में होना भी आपकी समस्याओं का समाधान नहीं कर पाएगा समझने वाली बात यह है कि समस्याओं तो दरसल कोई होती ही नहीं है केवल इस थितियां होती है जिन्हें या तो अब के साथ सुलजाया जाना होता है या उन्हें वर्थवान पल के हैं के हिस्से के रूप में उसे सुईकार करना होता है या उसे तब तक के लिए अकेला छोड़ देना होता है जब तक कि वो स्वेम न बदल जाए या जब तक कि उसे निप्टा न जाए सके समस्याए मन रचीत होती है और उन्हें जिंदा रहने के लिए समय की अतीत की वह भवस्य की आशक्ता पड़ती है समस्याएं अब की वास दुक्ता में नहीं टिक पाती है अब अपने अवधान को फोकस किजिए और मुझे बताईए कि इस पल आपकी समस्या क्या है मुझे कोई उत्तर नहीं मिल रहा क्योंकि जब आपके अवधान का फोकस पुरी तरह अब में हो तब किसी समस्या को होना संभाव ही नहीं है हाँ उसमें कोई इस्ठिती और से हो सकती है जिसे या तो सुलजाया जाना होता है या सुईकार किया जाना होता है उसे समस्या क्यों बनाया जाए किसी भी बात को समस्या क्यों बनाया जाए जिवन जैसा भी है क्या वह अपने आप में एक चुनाती नहीं है आपको समस्याएं कहें के लिए चाहिए आपका मन तभी समस्याओं को गले लगाया करता है जब वह चैतन्य नहीं होता बलकि बेखुदी और बेसुधी में होता है क्योंकि तब समस्याएं आपको एक परकार के पहचान देती है या एक आम बात है लेकिन या पागलपन है समस्या का मतलब है कि आप किसी इस्थिती पर मांसिक रूप से डेरा डाल कर बैठ गए है जिसमें कि कभी कोई कदम उठाने का नो कोई आपका सच्चा इरादा है और शायद नो ही कोई संभावना है और या भी की अंजाने में ही आप उस समस्या को अपने अहम का एक हिसा बना रहे है अपने जिवन इस स्थिती से आप इतने अकरान्त हो गए होते हैं कि तब आप जिवन की बीइंग की अपनी चेतना ही खो बैठते हैं या आप अपने मन में ऐसी सैकरो बातों का पागलपन वाला बोज लेकर घूम रहे होते हैं जिन्हें की भवश में आपको करना होगा या करना पड़ेगा बजाए इसके कि आप अपने अधान का फोकस उस एक बात पर रखें जिसे आप अभी कर सकते हैं जब भी आप कोई समस्या पैदा करते हैं तब आप दुख ही पैदा कर रहे होते हैं आपके सामने एक सीधा सरल चुनाव है कुछ भी हो जाए मैं अपने लिए कोई और दुख पैदा नहीं करूँगा कोई और समस्या पैदा नहीं करूँगा हालांकि यह एक समाने सासुन चुनाव है किन्तु यह एक बरापडिवर्तन कारी चुनाव है लेकिन आप यह चुनाव तब तक नहीं कर सकते जब तक कि आप दुख से वाकई उब न गए हो, उकता न गए हो जब तक कि आपको दुख ठोक में न मिल गया हो और आप इस चुनाव को तब तक पुरा नहीं कर सकते जब तक कि आप अब की वर्तमान के शक्ति को हासल नहीं कर लेते इस तरह जब आप अपने लिए कोई दुख पैदा नहीं करते हैं, तब आप औरोग के लिए भी कोई दुख पैदा नहीं करते हैं और तब न तो आप इस सुन्दर धर्ती को, न अपने भित्री प्रका आकाश को, और न है सामुविक मानुविया मानस को समस्या करने के नकरात्मक्ता से और अधिक दूशित करते हैं. अगर कभी आप जीवन मरन जैसी आपात स्थिती में पड़े हूँ, तो आपने देखा होगा कि वह स्थिती कोई समस्या नहीं थी, मन के पास इतना समय ही नहीं था कि वह उसे गवाएं और उस स्थिती को समस्या बनाएं. जब वाकई कोई अपात स्थिती आती है तब मन थम जाता है, तब आप पुरी तरह अब में उपस्चित रहते हैं और कोई अनंत शक्तिसाले चीज काड़े भार संभाल लेती है. यही कारण है कि ऐसी अनेक रिपोर्ट उपलवध है कि सधारान लोग भी आचाना कि और विश्वस्निय सहार्ष का काम कर जाते हैं. किसी अपाद अवस्ता में या तो आप बच जाते हैं या नहीं बच पाते हैं और दोनों ही तरह कोई समस्या नहीं है. कुछ लोग तब नराज हो जाते हैं जब मैं कहता हूँ कि समस्या तो ब्रहांतिया होती है. जो वे हैं उनके उस एहसास के लिए तब जैसे मैं एक खत्रा बन जाता हूँ. अपनी एक मिथ्या मैं को बचाने के लिए उन्होंने काफी समय लगाया होता है. बड़सों तक बेखुदी में वे अपनी पूरी पहचान को अपनी समस्याओं या अपने दुखों के रूप में ही परिभासित करते हैं. अपनी इन समस्याओं के बिना भलावे क्या रह जाएंगे? कुछ लोग जो कुछ कहते हैं, सोचते हैं या करते हैं, दरशार उसका एक बड़ा हिसा दर द्वारा प्रेथ हुआ करता है और डर तो हमेशा ही बहुशे पर अपना फोकस रखने और अब से बच निकलने से जुरा रहता है. अब मैं चुकी कोई समस्या नहीं रहती है, इसलिए उसमें कोई डर, कोई भय भी नहीं रहता है। बलकि वह इस्थिती के प्रति सहज बूध वाली अनुकरिया होगी। अन्य आव सरुपर समय से बंधा मन अगर प्रतिकरिया कर ही देता है, तो आप देखेंगे कि कुछ ना करना, यानि क्यों अब मैं ठाहरे रहना, अधिकारगर सावित होता है। चेतना के विकास में बरी छलांग वह है उस गहन रुपांतरन का हिस्सा बनना, जो कि इस ग्रह की सामुझी चेतना में और उसके पारवी हो रहा है। यानि बहुत तिकता, रूप अकार और अलगाव की स्वपना वस्था में पड़ी चेतना को जगाना, यानि समय का अंध करना। हम मन के उस धर्रे को तोर रहे हैं, जो माना जीवर पर यूगों से हावी होता रहता आया है। यह हो जाएगा, मेरा मतलब है कि क्या यह पड़ी वर्तन और परिहाड़े हैं, यह अनिवाड़े हैं। यह तो इस बात पर निर्भर करता है कि आप उसे कैसे देखते हैं, उसे कैसे गरहन करते हैं। करना और होना दरसल एक ही प्रक्रिया है, चोकि आप चेतना की अखंड़ता कसा चुरे रहते हैं, इसलिए आप इन दोनों को अलग नहीं कर सकते। लेकिन इसके कोई पूरी गरांटी भी नहीं है कि लोग ऐसा करही लेंगे, यह प्रक्रिया और पड़ी हारे यह स्वता होने वाली नहीं है, आपका सहयोग इसका अनिवारे भाग है, तथा भी आप इसे देखें, चै तन्यता का विकास में यह एक बड़ी छलांग है, और म अपने मनों वेगानिक समय को अपने आप पर हावी होने दिया है, आप एक सीधे सरल सिधान का प्रयोग कर सकते हैं, आप खुछ से यह पूछे, जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ, क्या उसमें संतोश प्रद, आनंद, सहज्टा और हलकापन है, यदि ऐसा नहीं है, तो समझ ल आनंद, सहज्टा और हलकापन नहीं है, तो इसका अर्थ यह है कि जो आप कर रहे हैं, उसे बदलने की आउशक्ता है, बलकि उसे आप जिस तरह कर रहे हैं, उसको बदलना ही काफी होगा, क्या कि तुल्ला में कैसे अधिक महत्वर रखता है, देखिए कि क्या आपका ध्या वर्तमान पल जो आपको प्रस्तूत कर रहा है, उस पर अपना पुरा पुरा अवधान दीजे, इसका अर्थ यह है कि आप जो है को पूरी तरह सुईकार कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता, कि आप किसी चीज़ पर अपना पुरा अवधान भी दे रहे हो, और साथ इस उतनी ही जल्दी विरुप्त होने लगती है, और जिवन का परवाह संतोष प्रद आनंद और सहच्ता के साथ होने लगता है, जब आप वर्तमान पल की सज़क्तास के साथ कर्म करते हैं, तब आप कुछ भी करें, वह हमेसा गुनवता, परवाह और प्रे में पगा होता है, आपको स्वयन प्राप्त होगा, यह एक बड़ा ससक्त अध्यात्मिक आचरण है, विश्वय विद्वान अध्यात्मिक सिक्षाओं में सबसे प्राचीन और सबसे सुन्दर है भगवत गीता, और वह कर्मफर के प्रती असक्त न रहने के सिक्षार देती है, इसे कर्म योग कहा गया है, इसे निश्काम कर्म की संग्यादी गुई है, अब से दूर दूर हो रहते हुए जद्वोजाहत कर्दी की लत जब आप में नहीं रहती, तब आपके हर कर्म बीइंग का संतोष प्रद अनंद प्रविश करने लगता है, जिस पल आपका अवधान अब के प्रती रहने लगता है, तब आप एक विद्धमान, एक निश्चलता, एक सांतता का अनभाव करने लगते हैं, तब आप पड़ी पुर्णता और संतुष्टी के लिए भविश के सहारे जीना बंद कर देते हैं, दुख से मुक्त होने के लिए तब आप उसका मुह ताखना बंद क की फलता, अपने जीवन प्रिस्थितियों के तले तब आपने जीवन की तलास लिया होता है, मानसिक समय न रहने पर आपके स्वव का भाव आपको बिइंग से प्राप्त होता रहता है, नौकी आपके विक्तिगर्द अतीत से, इसलिए जो आप हैं उससे इतर कुछ और बन बन जाए, इस या उससे मुक्त हो जाए, बीइंग की गहराई में तो आप पूर्ण ही रहते हैं, संपूर्ण अब रहते हैं संपूर्णता की उस अवस्था में भी क्या हम बाहरी लक्ष्यों को पाने की यूग रहेंगे, इक्चुक रहेंगे बिल्कूल, लेकिन तब आपको ऐसी भ्रामक आश्थाएं वह अप एक्चाएं नहीं रहेंगी, कि भविस में कोई वस्थू या कोई व्यक्ती आपका पडित्तरान करेगा आपको दुख से मुक्त करेगा, या आपको सुख वपरसंता परदान करेगा जहां तक कि आपके जिवन प्रिष्थित्यों की बात है, उसमें कुछ ऐसी चीज़े हो सकती है, जिनको पाना या हासिर करना अवश्यक हो क्योंकि या भौतिक संसार, रूप, आकार, लाव, वव, हानी वाला तो है ही, लेकिन गहरे इस तर पर तो आप पूर्ध ही है, पहले से ही, और जब आपको इसका भान हो जाता है, तब आप जो कुछ भी करते हैं, उसमें प्रफुलता और अनंद की उर्जा काम किया करती है मानसिक समय से मुक्त हो जाने पर, आप अपने लक्षों के पीछे ऐसे बहंकर इरादे लेकर नहीं दोर पड़ते हैं, जो भय, क्रोध, वह और संतोस से उपजे हो, या कुछ बनने की तलब से, और ना ही आप विफलता के भय से निस्क्रिया ही रहा करते हैं, जो कि अहम के में लिए अपना अस्थित्व को देने जैसा होता है, जब आपके स्वा का गहंतर भाव बिइंग से फ्राप्त किया जा रहा होता है, जब आप बनने की मरव विजगानिक तलब से मुक्त हो रहे होते हैं, तब नो तो आपका सुख, नो आपकी परसंता, और नो ही आपके स् इसलिए तब भैसमुक्त रहा करती है तब स्थायितों की तलास आप वहां नहीं करते हैं जहां उसे पाया ही नहीं जा सकता जैसे रूप अकार के लाभानी के और जन्म मरन के संसार में तब आप यह चाहना ही नहीं करते हैं कि इस्थितियां प्रिस्थितियां इस्थान यह ल हर चीज सम्मान योग है लेकिन महत्व किसी चीज का नहीं है ग्रूप और अकार जन्म लेते हैं और मिर्थियों को प्राप्थ होते हैं लेकिन आप उस ग्रूप और अकार के नीचे विधमान सास्वत को पहचानने लगते हैं आप जान जाते हैं कि जो कुछ भी सत्य है वास् अध्याय चार अब से दूर रहना मन की ही एक रन्ती है अब का लोपुना सबसे बड़ी गलत फहमी मैं भले ही यह बात पुड़ी तरह से माननू कि समय अंत्ता एक भरम है लेकिन इस मानने से मेरे जिवन में क्या अंत्ता आने वाला है मुझे तब भी रहना तो उसी संसार में पड़ेगा जिस पर समय पुड़ी तरह से हावी है कोई बौधिक सहमती एक दूसरा विश्वास मात्र ही होती है और इससे आपके जिवन में कोई खास अंतर आने वाला नहीं है सत्यका बोध करने के लिए आपको उसे जीना होगा जब आपके स्रीड का एक-एक कोशानो इस कदर उपस्थित रहता हो कि वा जिवन के साथ साथ संपदित होता हो और जब आप यह मसूस कर सकते हो कि जिवन हर पर बिइंग का उलास है तब यह कहा जा सकता है कि आप समय से मुक्त हो गए है लेकिन फिर भी आने वाले कल में मुझे अपने बिलो का मुक्तान करना है और मुझे वयोवरिद भी होते जाना है और हर किसी की तरह एक दिन मर भी जाना है तो भला मैं यह कैसे कह सकता हूँ कि मैं समय से मुक्त हो गया हूँ आने वाले कल के बिल कोई समस्या नहीं है इस भौतिक सरीर का अंत होना कोई समस्या नहीं है समस्या है अब का लोप हो जाना अब को न देख पाना ही समस्या है बलकि यूँ कहें कि वह मूल भाम व भ्रान्थी असल समस्या है जो कि किसी इस्थिती को किसी घटना को या किसी भाणा को एक समस्या में एक दुख में तपदिल कर देती है अब का लोप होना बींग का लोप होना है समय से मुक्थ होने का अर्थ है अपनी पहचान के लिए अतीत की और अपनी परिपूर्णता के लिए भवजसे की मनवग्यानिक आवसक्ता से मुक्थ हो जाना यह अवस्था चतन्यता के इतने गहरे डुपांतरन की घोतक है जितनी की आप कल्पना कर सकते हैं अपवाद सरुप कुछ मावलों में चतन्यता का यह बदलाव प्रभावशाली और आमूल रूप से होता है सदा सरद्वा के लिए होता है जब ऐसा होता है तब आमतर से यह घरगोर्द दुख के बीच संपुन समर्पन कर देने के माध्यम से होता है लेकिन अधिकतर लोगों को इसके लिए बहुत कुछ करना पड़ता है लगना पड़ता है जब आपको चतन्यता के काल निर्पेक्ष अवस्था की पहली जलक मिल जाती है तब समय यानि अतीर तथा महुष्ष में जाने और वर्तमान में उपस्थ रहने के बीच की इस्थितियों में आपका आना जाना सुरू हो जाता है आप सबसे पहले तो इस बात से अवगत हो जाते हैं कि अब में आपका आउधान सचमुशन कितना कम रहा रहता है किन्तु यह जानना कि आप वर्तमान में उपस्थित नहीं रहते हैं यह एक बड़ी सफलता है क्योंकि यह जानना ही उपस्थिती है भले ही सुरुवात में यह घड़ी वाले समय के अनुसार दो-चार पल ही ठार पाती हो फिर इसके बड़ती आविर्ती के साथ आप अतीत या भविश्य में अपना फोकस रखने के बजाए वर्तमान पल में अपनी चेतन्यता का फोकस रखने का चैन कर सकते हैं और जब कभी भी आपको लगे कि अब आपके हाँ से छूट रहा है तब आप उसमें ठारे दहने के लिए सक्षम हो जाते हैं दो-चार पलों के लिए नहीं बलकि इतनी लंबी आउधी के लिए कि वा घड़ी वाले समय द्वारा दिखा जा सके इसलिए इससे पहले कि आप चैतन्यता की अवस्था में दिड़ता पुर्वक इस्थापित हो यानि इससे पहले कि आप पुर्णतया चैतनिक हो आप कुछ समय के लिए चैतन्यता और और चैतन्यता के बीच वरतमान में उपस्षित रहने के अवस्था और मन के साथ तदात के बीच कुछ आउधी के लिए थोड़ा बहुत दो इधर उधर होते ही रहेंगे अब आपसे छूट भी जाएगा लेकिन फिर भी आप बार-बार उसमें वापस भी आशकेंगे और अंतता वर्तमान में विद्धमार रहना ही आपकी सरवाधिक अवस्था बन जाएगी अधि कि खाक से और दूरलब आउस्थरों पर छनिक रूप से भी कवी हो पाता है तो वे इसे पहचार भी नहीं पाते हैं कि यह है क्या अधिकांस लोग चेतन्यता त्था आज चैतन्यता बीच नहीं जूलते बल्कि केवल आ चैतन्यता के ही विविन इस तरह के बीच जूलते र आपका तात्पड़े क्या है जैसा कि शायद आप जानते हों सोते समय आप सुअपन रहित निंद्रा और सुअपन सहित निंद्रा के बीच लगतार आते जाते रहते हैं उसी प्रकार जागे हुई अवस्ता में भी अधिकतर लोग समाने अच्छे तन्यता और गहरी अच्छे तन्यता के बीच इधर उधर होते रहते हैं समान अच्चे तन्यता से मिरातात पर्य है अपने विचार प्रकेडिया और बहौनाओं के साथ अपनी प्रते किडियाओं इक्षाओं और अनिक्षाओं के साथ तादात्मियता हो जाना अधिकाज लोगों की समाने अवस्था यही रहा करती है इस अवस्था में आप अपने और अहम मन्यन मन द्वारा चलाए जा रहे होते हैं और बिंग से अनभीग्य रहते हैं बेखबर रहते हैं यह अवस्था किसी तीखी पीड़ा और प्रसंता वा दुख की नहीं होती है बलकि लगतार, लगभग, असहस्ता, असंतोस, उब, उप सिर गई हो, हो सकता है कि आप इसे पहचान नौ सकें, जान नौ सकें, क्योंकि यह अवस्था आपके रहन सहन का समाने हिसा बन चुकी है, बिल्कुल वैसे ही जैसे आसपास से निरंतर आने वाले धीमे शूर का, जैसे एर कंडिशनर की धूँ धूँ का, आपको तब तक पत और यह सहस्ता को दूर करने के लिए अंजाने में ही मदिरा, ड्रक्स, सेक्स, भोजन, कामकार, तेलिविजन और तो और खड़िदारी को भी एक एंधिस का प्रियूप करते हैं, जब ऐसा होता है, तब कोई कारे कलाब जो की एक डियंतरी वा संयमी मातरा में अनंदकारी हो तो वे बस कुछ पलो के लिए ही आते हैं, समाने और चतन्यता वाली या और सहज तब एक गहरी और चतन्यता के दुख में तबदील हो जाती है, एक ऐसी अवस्था में तबदील हो जाती है, जिसमें दुख वपीडा अधिक तीखे और इस पश्ट लगने लगते हैं, जब अहम के सामने कोई खत्रा या कोई बरी चन्वती आ गई हो, जब आपकी जीवन परिश्चीतियों में कोई आशंका यहानी हो रही हो या जब किसी संबंध में टकराव हो रहा हो, या अवस्था समाने और चतन्यता का ही एक धनिभूत रूप है, सभाव में बस वहीं बस मात समाने और चतन्यता में जो है कि प्रती आदतन प्रतिरोद करना या उसे और सहस्ता और और संतोस को पैदा करता है, जिसे कि अधिकांस लोग जुवन की एक समाने बात माल लेते हैं, लेकिन अहम के लिए किसी चुनावती या खत्रे के चलते जब यहीं प्रतिरोद घनी अकरात्मक्ता पैदा करता है, जैसे क्रोध, घनाडर, अक्रामक्ता, आउसाद, इत्यादी, गहरी और चतन्यता का मतलब अक्सर यह होता है कि संचीत दुख भराक उठे हैं और आप उनके साथ तदात में हो गए हैं, उनके साथ एका कार और एक जान हो गए हैं, गहरी और चतन्यता के भिना शारेडिक हिंसा का होना और संभव है, लेकिन ऐसा तब आसानी से हो जाता है जब और जहां लोगों की कोई भीड या एक पुरा देश, एक सामुही के नकरात्मक उर्जा पैदा कर रहा हो, आपकी चतन्यता का सबसे अच्छा संकेतक यह है कि जीवन में जब भी कोई चुनोती आती है, तब आप आचरन कैसे करते हैं, जो व्यक्ति पहले से ही और चैतन्य है, वो चुनोती आने पर और भी अधिक घणी और चल जाने की प्रवित्ति रखता है, लेकिन चैतन्य व्यक्ति चुनोती आने पर और भी घणी चैतन्यता की और प्रवि इचले जाए समानने और चैतनिम व्यक्ति के सपने तब डरावने सपनों में तबदील हो जाते हैं अगर आप बिल्कुल समाने से प्रश्चितियों के दोरान भी वर्तमान में उपरस्चित तथा विदमान नहीं रह सकते जैसे कि किसी कमरे में अकेले बैठना किसी एकान जग प्रश्चितियों का किसी नुकसान का या नुकसान के किसी खत्रे का सामना करना पर रहा हो तब आप पर अपने ही कोई पर्श्चितिया हावी हो जाती है जो कि आखिरकार किसी ने किसी भाय का ही रूप होती है और वह आपको घड़ी और चैतन्यता में खीच ले जाती है य अपनी चैतनियता के मामले में नौ कि इस मामले में कि आप कितनी देर अपनी आखे बंद करके बैठे रह सकते हैं या आप धिविददर्शन क्या देखते हैं। इसलिए यह बहुत जरूरी हो जाता है कि आप अपने जीवन की समाने इस्थितियों में तब भी अधिक चतन्यता लाएं जब सबकुछ तुलनात्मक रूप से सहल, सरल, सहजहीं चरढ़ा हो इस तरह आपके वर्तमान में उपसित रहने की छमता बढ़ती जाती है यह आप में और आपके चारों एक उच स्पंदन शील आवर्तन का एक उर्जा छेतर बरा देती है उस उस छेतर में कोई और चेतन्यता, कोई नकरातमत्ता, कोई व्यमनस्यता या हिंसा नोतो परवेश कर सकती है और नहीं बनी रह सकती है बिल्कुल वैसी ही जैसे परकास की उपस्थिती में अंधकाट टिक नहीं सकता है जब आप अपने विचारों और अपनी भावनाव का द्रश्टा बनना सीख जाते हैं जो की वर्तमान में उपस्थित रहने का एक अनिवारी अंग है और जब आप पहली बार समानने अच्चय तन्यता के इस्थिर प्रिष्ट भूमी के बारे में सत्यक होते हैं और यह जान पाते हैं कि अपने भीतर आप सच्मुच्यान से शायद ही कभी रहते हो तब आपको बहुत अश्चर्य हो सकता है अपने सोचने विचारने के इस्तर पर निशकर्ष, निरने और संतोस और अब से दूर दूर रहने वाली मांसिक धारनाओं के रूप में आप प्रतिरोत को बड़ी मातरा में पाएंगे भावनात्मक परत के नीचे, नीचे बहती और सहस्ता, तनाव, उब, उक, ताहट या घबराहट की धारा आपको दिख जाएंगे यह दोनों अपनी सोब भावगत परतिरोत परनाली वाले मन के ही पहलू है उन्हें तलाशना क्या है? कार्ल जूंग ने अपनी एक किताब में अमेरिका के एक आदिवासी मुख्या के साथ हुई बात्चित का उल्लेह किया है जिसमें वा मुख्या बताता है कि उसके नचर में अधिकतर गुरे लोग का चेहरा तनाव ग्रस्त आखे घुरती हुई और वेवहार कुरूर होता है उसके ही शब्दों में वे हर समय जैसे कुछ तलासते कुछ ढूंढते रहते हैं वे ढूंढते क्या रहते हैं? ये गुरे लोग हमेशा कुछ चाहते रहते हैं वे हमेशा बेचैन और परिसा रहते हैं हम नहीं जानते कि वे चाहते क्या हैं हमें तो वे पागल लगते हैं लगतार बेचेन रहने वाली और अंदर बहने वाली या धारा पस्चिमी और द्योगिक सभ्यता के जरम से पहले से ही शुरू हो गई थी लेकिन पस्चिमी सभ्यता में जो कि अब पूरब सहित समुची धर्थी पर फैल चुकी है यह बात अबहुत पूरू चुभने वाले रूप में परकट हो रही है यह जीजस के जवान में भी थी और जीजस से छेसा सार पहले बुद्ध के युग में थी और उससे बहुत पहले भी रही थी आप इतने व्यक्रक क्यों रहते हैं? जीजस ने अपने सिस्यों से पूछा था क्या व्यक्रता वो चिंदा वाला कोई दिन तुम्हारे जीवन में एक भी दिन और जोड़ सकता है और बुद्ध ने सिखाया था कि दुख का मूल हमारी लगतार ललक और चाहत में ही रहता है एक सामुहिक रूप के रूप में अब के प्रतिरोध करने के तार बीग के प्रति अपनी सिज़क्ता को खोद देने से जूरे हुए है और वही हमारी मानावता विहीन और द्योगिक सभेता का अधार भी है इतिफाक से फ्राइड ने भी इस बैचैनी की इस और सहस्ता की अंतरधार को पहचाना था और इसके बारे में उसने अपनी किताब Civilization and its Disconnects में भी लिखा है लेकिन उसने इसकी असल जरू नहीं पहचाना और इस बात को समझाने में अस्फल रहा कि इससे मुक्ति संभाव है इस सामुहिक रोग ने एक ऐसे आपरसन दुखी और और साधाना रूप से हिंसक संभेता को पैदा कर दिया जो कि ना के मल खुद के लिए बलकि इस धर्थी के समुचे जिवन के लिए एक खत्रा बन गई है सामाने और चैतन्यता का अंत करना तो हम इसे वेदना से इस विप्ता से कैसे मुक्त हो सकते हैं चैतन्य बने उन अनेक तोर तरीकों को ध्यान से देखें जिर्में अनवस्यक निर्णाय निशकर्ष पर पहुँचने जो है के परतिरोत करने और आपको और स्विकार करने के जड़िये आपने वेचैनी और संतोष और तनाव पैदा हुआ करता है जब आप में चेतन्यता का प्रकास होता है तब हर वरटमान के इस पस्थिति में प्रकास की उजवलता और बढ़ जाती है और फिर जब भी आप खुद को अपनी घरी और चेतन्यता में खीचा जाता हुआ महसूस करते हैं तो उस स्थिती से उबरना आपके डिये सरल हो जाता है लेकिन सुरुवाती दोर में समाने और चतन्यता को पहचान पाना कठीन होता है च्योंकि वो आपकी आदत में घुली मिली होने के कारण समाने बात नजर आती है आत्म अलोकन करते हुए अपनी मान से वा भावनात्मक अवस्था पर नजर रखना आपका स्वभाव बना लिजे क्या मैं इस पल शांत हूँ, विचार रहित हूँ, चिंता रहित हूँ, अनुद्विगन हूँ खुशे या प्रश्ण पुछते रहना अच्छा रहता है, या आप यह भी पूछ सकते हैं, इस पल मेरे अंदर क्या चल रहा है जितनी रूची आप इस बात में रखा करते हैं कि बाहर क्या चल रहा है उतनी ही रूची इस बात में भी रखिए कि आपके भीतर क्या चल रहा है अगर आपके भीतर सब कुछ ठीक हो गया तो बाहर भी सब ठीक हो जाएगा प्रमुक वो प्रात्मिक सत्यता तो भीतर ही है गौन वो द्वित्य सत्यता बाहर है लेकिन ऐसे प्रशनों का उत्तर जल्दिबाजी में मत दिजेगा अपने अधान को भीतर केंदिर्ट किजे अपने भीतर एक नज़र डालिए देखिए कि आपका मन किस परकार के विचार पैदा कर रहा है आप क्या महसूस कर रहे हैं जब आप यह जान ले कि बेचानी का इस तर कम हुआ है कि प्रिष्ट भूमी इस्तिर हो गई है तो फिर यह देखिए कि आप दिवन को किस तरह से अंदेखा किया करते हैं किस तरह से उसका प्रतिरोत किया करते हैं उसे नकारा करते हैं अब को नकार करके ही तो ऐसे बहुत से तोर तरीके हैं जिनके द्वारा लोग अंजाने में ही और चेतनेता में ही वर्तमान पल के प्रतिरोत किया करते हैं मैं आपको उनके कुछ उदाहरन आगे दूगा अभ्यास करते करते आत्म अवलोकन करने की अपनी आंतरिक अवस्था के मौनिटरिंग करने की उस पर नज़र रखने की आपकी छमता कुछ सागर होती जाएगी और प्रसंता से मुक्ति जो आप कर रहे हैं उसके परती क्या आप में प्रसंता अप्रियता जुन जुलाहट जलाहट वह कुधन रहती है वह आपका रोजगार्वी हो सकता है या कोई ऐसा काम हो सकता है जिसके लिए पहले तो आप सहमत हो गए हो और उसे कर भी रहे हो लेकिन आपके मन का कोई हिस्सा प्रती अच्छा अच्छा महसूस ना कर रहा हो और आपको उसे करने से रुक रहा हो क्या आप अपने मन में किसी नज़्दी की व्यक्ति के लिए अप्रियता वह कुधन पाले हुए हैं क्या यह बात आप जानते हैं कि इस तरह तो जो उर्जा आप पर सरजित करते हैं वह श्मात भी और प्रसंता और प्रियता जुन जुलाहट उधन नराजगी रोश अनिक्षा है अगर है तो मांसिक वह भावनात्मक दोनों की इस तरों पर उसे ध्यान से देखे आपके मन का वह कौन सा विचार है जो इस त्यति को पैदा कर रहा है फिर उस भावना पर ध्यान द यह एक ऐसी उर्जा है जिसे की अपने अंदर होने दिना आप वास्टों में चैन कर रहे हैं और क्या आपके सामने चुनने को कोई और विकल्फ हैралर हो सकता है कि आपका फाइदा उठाया जा रहा हो हो सकता है कि जिस काम में आप लगे हो वो निरस वो उबाव हो सकता है कि आप कोई निट का संगिस साथी बैमान हो तिर्चिराहट पैदा करने वाला या लापरवा हो लेकिन इन साब बातों का उन बातों से कोई समंध नहीं है अपर इन इस्थितियों के बारे में आपकी विचार और भावनाय उची थाय या नहीं इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला तथ्य तो यह है कि आप जो हैं कि प्रति प्रतिरोद कर रहे हैं वर्दमान पल को आप एक सत्रू समझ रहे हैं आप ओपर संता को और उची रोश वा कुढ़न को रच रहे हैं आप भीतर और बाहर के बीच द्वांत को टकराओ को पैदा कर रहे हैं आपकी औपर संता, और उची, रोश, व, उधन, किसी सारे डोग की तुला में एक व्यक्ति से दूसरे में अधिक आसानी से, अधिक पेजी से फैलती है परती दोवनी के सिधान की तरह या दूसरों के अंदर भी परसुप्त नकरात्मक्त को उभार देती है, उसे खुराक देती है, सिवाए उन लोग के तिने की संक्रमित नहीं किया जा सकता, यानि वे लोग जो बहुत चेतन्य रहते हैं रोश वो कुढ़ान केवल आपको और आपके आसवास वालों को ही परदूसित नहीं कर रही, बलकि उस सामुहिक मानुविक चेतना को ही परदूसित कर रही है, जिसके आप भी एक अभी नंग है इस धर्ती पर व्याप बाहे परदूसर दरसल लोगों की इसी आंतरिक चितना के परदूसर का परतिवीं भी है, लाखों लाख और चेतन्य लोग अपने भीतर के आकास के प्रति अपनी जिम्मेदारी नहीं निबा रहे हैं जो आप कर रहे हैं या तो उसे करना बंद कर दें, समंधित व्यक्ति से बात करें और उसे बता दें कि आपको कैसा लग रहा है या उसे नकरात्मक्त को हटा दे जो आपके मन ने इस सिद्धी के चारो और बुंदी है, जो कि आप में अहम की एक मिथ्या अनुभूति को बलपरदार करने के अलावा कुछ और नहीं कर रही है सर्थ तो यह है कि अधिकांस मामलों में वह आपको इसी दिशा में अटकाय रखती है और असर बदलाव को रोके रखती है जो कुछ भी नकरात्मक उर्जा से किया जाता है, वह नकरात्मक तक से संदूशित हुए भी नहीं रहता और आगे चलकर अधिक पीड़ा, अधिक आप्रसंता ही पैदा किया जाता है इसके अलावा नकरात्मक आंतरिक अवस्था संक्रामक में होती है क्या आप संसार को परदूशित कर रहे हैं, या इसके अवस्था गरबड़ी और गंदगी को साफ कर रहे हैं अपने भीतर आकास के लिए आप स्वें जिम्मेदार है, कोई और नहीं बिलकुर उसी तरह जैसे कि आप इस धर्दी के लिए जिम्मेदार है या था अंदर तथा बाहर इंसान अगर भीतरी परदूशन को साफ कर ले, तो वे बाहरी परदूशन करना भी बंद कर देंगे जैसा कि आप सुझाते हैं, हम नकरात्मक्ता को छोड़ें, तो कैसे? इसे छोड़ कर आप उस गरम कोईलों को कैसे छोड़ते हैं जो आपके हाथों में आजाता है आप उस भारी और वे मतलब के बोच को कैसे छोड़ते हैं जिसे आप ढोरziehen होते हैं केवल यहां बात समझ लेने पर कि आप उस दर्द को या उस बोज को अब और सहन वहन नहीं करना चाहते और फिर उसे थामे रखना आप तच्छन त्याग देते हैं गहरी और चैतनेता को जैसे कि संचित दुख या कोई अन्य गहरा दुख जैसे किसी प्रिये को खो देना का दुख ऐसे और चैतनेता का रुपांतरन समाने उस दुख को स्विकार करने के द्वारा और उसके साह उपसित रहते हुई आपके सतत अवधान में ही किया जा सकता है और समानने और चैतनेता के कई धरों को किवल यह जानने पर बड़ी असानी से छोड़ा जा सकता है कि अब आप उनको नो तो चाहते हैं और नहीं आपको उनकी आवशकता ही है ऐसा तब होता है जब आपको यह समझ आ जाती है कि आप चैन कर सकते हैं कि आप पुर्वप्रभाओं के प्रचविंबों का किवल एक पुडिंदा नहीं है इन सब का अर्थिया है कि आप अब की शक्ति को पाने में सक्षम हो गए हैं इसके अलावा आपके पास कोई और विकल भी नहीं है अगर आप किसी भावना को नकरात्मक कहते हैं तो क्या आप अच्छे और बुडे का धुरूवी करन नहीं कर रहे होते हैं जैसा कि आपने कहा है नहीं धुरूवी करन तो पहले ही कि उस अवस्था में हो रहा होता है जब आपका मन ये फैसला सुना रहाथा कि वरतमानवपल बुरा है, वही फैसला फिर नकरात्मक भावना को जर्म देता है लेकिन जब आप किसी भावना को रख करात्मक कहते हैं तब क्या आप सचमच यह नहीं कर रहे होते हैं उसे वहाँ नहीं होना चाहिए कि उस भावना को रखना गलत है मेरी समझ तो यहीं कहती है कि जो कुछ भी एहसास उठकर आए उसे रखने के अनुमती हमें होनी चाहिए बजाए इसके कि हम उनके बुरा होने का फैसला सुना दें या कह दें कि हमें उन्हें नहीं रखना चाहिए अगर हमें अब परसंता है और उची है ब्रोश और कुड़न है तो हो अगर खोध है चिरचिरापन है बद मिचाधी है या कुछ और हो है तो हो नहीं तो हम दवन में आंदरिक दवन में या और स्विक्रती में चले जाएंगे जो चीज जैसी है ठीक ही है बिल्कुल जब मन का कोई स्वरूप कोई भावना या कोई प्रतकेडिया आए तो उसे स्विकार करें तो कि इस मामले में आप उस भाव को आने देने की प्रती प्रयाप सज़क तो थे नहीं अब कोई फैसला नहीं है वह तो एक तथ्य है अगर आपके पास चुनने का विकल्प होता या आपको यह ग्यात होता कि आपके पास चुनने का विकल्प है तो क्या आप दू को चुनते या हर्ष को चैन वो सुकून को चुनते या बेचैनी और बेयारामी को शांता को चुनते या दोंद को क्या आप कोई विचार सुनते या उस भावक्ता को चुनते जो आपको कल्यार की सोभाविक अवस्था से अंतरात्मा के अनन्द की अवस्था से काट कर अलग कर देती है ऐसे किसी भी भावगता को मैं नकरात्मक कहता हूँ जिसका सिधा सिधा अर्थ है बुरी ना कि इस अर्थ में कि आपको उसे नहीं रखना चाहिए बलकि बिल्कुल सिधी सरल असनियत में बुरी पेट में किसी गर्बर के एहसास की तरह या कैसे संभाव हुआ कि 20 सदी के इंसान ने अपने ही 10 करोण संगी साथी इंसानों को माण डाला मनुश्यों दोरा मनुश्यों को दिया जा रहा दुख इतना दारुन है कि आप कलपना भी नहीं कर सकते और वो मांसिक हिंसा, भावनात्मक हिंसा, सालेरिक हिंसा, प्रताणना, अत्याचार, पीरा पहुचाना और कुर्ता इसके अलावा है है जो कि वे एक दूसरे पर और अन्य समिंदन शिल प्राणियों पर प्रोजाना ही ढाते रहते हैं क्या वे ऐसा इसलिए कर रहे होते हैं कि वे अपनी सोभाविक अवस्था के साथ आंतरिक जीवन के आनंद के साथ चूरे रहते हैं बिल्कुल नहीं कि वे लोग जो कि गहली नकरात्मक अवस्था में रहते हैं जो वाकई बुरा-बुरा महसूस करते हैं, वे लोग ही जैसा खुद महसूस कर रहे होते हैं, उसी को प्रति मिम्मित करते हुए उसे वास्त्विक्ता बना देते हैं, अब तो वे उसी प्रिजवी और उसी प्रकृति को भी नश्ट करने पर तुले हुए हैं, जोकि उन्हें पाल पोस रही है और विश्वस्णियां लेकिन सब्ति है यह इंसान एक खतरनाक पागल और बहुती और स्वस्थ पढ़ जाती है यह कोई निर्दय नहीं है यह तथ्य है और यह विश्वस्थ प्राप्ति और छती पुर्थी दोनों उपलब्द है अभी अब मैं उस बात पर यह होने की बात को स्विकार कर लेते हैं तब आप अंध्य होकर उस तरह का बरताव करने को मजबूर नहीं होते हैं और उसे दूसरों में पैदा करने की आर्शंका को भी कम कर देते हैं लेकिन मुझे तो लगता है कि आप खुद को दोखा दे रहे हैं अगर आपने कुछ द वस्था में नहीं जाते हैं तो आपका स्विकारणा किवल मन का एक बहकावा है जो कि आपके अहम को अप प्रसंता रोश वह कुढ़ा में बने रहने देता है और इस तरह वह आपको अनलोगों से आपके आसपास से आपके यहीं और अब से अलग होने के अपने अहसास को सिखार होता है सचे अर्थ की गई और सचे अर्थ में की गई सविकार्यता तो उन भावनाओं का सस्वहांत्रन कर देती देनेवाली होती है और अगर आप अंतर्तम से सचमू जानते हैं कि सब कुछ ठीक है जैसा कि आपने बताया है और जो कि सच भी है तो किया आप उस नक मन में भले ही एक धारणा रहती हो कि सब कुछ ठीक है लेकिन कहीं गहरे में आप सचमुच इस बात पर विश्वास नहीं करते हैं और इसलिए परतिरोत का वहीं पुराना मानसिक भावनात्मक ढढ़ना या थावत चलता रहता है इसलिए आप बुरा-बुरा महसूस करते हैं अगर आपको यह पता चल जाए कि अमुग चीज़ खाने से आप बिमार पढ़ सकते हैं तो भी क्या आप उस चीज़ को खाते रहना चाहेंगे और यह दावा करते रहेंगे बिमार होना उक्के है आप जहां भी हो पुर्णतया वहां ही हो अगर आप कर सकें तो खुद को तब देखें जब आप किसी ऐसी इस्थिती के बारे में सिकायत कर रहे हो जिसमें कि आप हैं चाहे बोलते हुए या सूचते हुए जैसे इस बारे में कि आपके आसपास के लोग क्या करते हैं क्या कहते हैं और अपने आसपास के वातावरन के बारे में अपनी जीवन के इस्थितियों के बारे में या मौसम के बारे में भी क्या आप सिकायत किया करते हैं शिकायत करने का मतलब हमेशा यह होता है कि आप जो है कुछ स्विकार नहीं कर रहे हैं निश्चे ही ऐसा करना एक और चैतन्य नकरात्मक आवेश पैदा करता है जब आप सिकायत करते हैं तब आप स्वैम को एक शिकार, एक पीडि, एक बली पशु बना रहे होते हैं जब आप सिकायत को बोल रहे होते हैं तब आप उसकी जोक में बह रहे होते हैं इसलिए बेहतर यह होगा कि आवस्यक हो या संभाव हो तो कुछ करके अथवा बोल करके या तो उस इस्थिती को बदल दें या उस इस्थिती को छोड़ दें या उसे स्विकार कर लें बाकी सब पागलपन है समान्य और चेतन्यता हमेशा ही किसी न किसी रूप में अब को स्विकार न करने से जूड़ी होती है निश्चा ही अब में यहां भी शामिल हो रहता है क्या आप अपने अब को अब का और अपने यहां का परत्रोध कर रहे हैं कुछ लोग हमेशा ही यहां के बजाए कहीं और हुआ करते हैं उनका यहां कभी भी अच्छा नहीं होता आत्म अलुकन करके देखें कि आपके जिवन में भी यहीं तो नहीं हो रहा है आप जहां कहीं भी है वहां पुर्णता रहिए अगर आप पाते हैं कि आप यहां और आपका अब और सहनिय है आपको दुखी कर रहा है तो आपके पास तीन विकल्प रहते हैं उस इस्थिती को बदल दें उस इस्थिती से खुद को हटा लें या उसे स्विकार करें पूरी तरह अगर आप अपने जीवन की जिम्मेदारी लेना चाहते हैं तो आपको इन तीन विकल्पों में से एक को चुनना ही होगा और यह चयन आपको अभी करना होगा चुनने के बाद उसके परिनाम को भी स्विकार कीजिए कोई बहानेबाज नहीं कोई नकरात्मक्ता नहीं कोई मानसीक परदूशन नहीं अपने भीतर अकास को स्वक्ष रखिए निर्मल रखिए निर्भर रखिए अगर आप कोई कदम उठाते हैं अपनी इस्थिती को छोड़ने का या बदल डालने का तो यथा संभव पहले नकरात्मक्ता को छोड़िए नकरात्मक्ता में से पैदा हुए कर्म की अपेक्षा अंतरग्यान में से पैदा हुए कर्म कहीं अधिक प्रभावी हुआ करता है कोई भी कर्म न करने की अपेक्षा कोई सा भी कर्म करना बहता रहता है खास तोर से तब जब कि आप और प्रसंता, रोस, कुढ़न वाली किसी इस्थिती में लंबे अर्शे से फसे हुए हो अगर वह कर्म, वह कदम गलत सिध हुआ तो भी कम से कम आपको कोई सबक तो मिलेगा और उस दसा में वह कोई गलती नहीं रह जाएगा लेकिन अगर आप उसमें ही फसे रहते हैं तो आप कुछ भी नहीं सीख पाएंगे क्या डर आपको कोई कदम लेने से रूक रहा है तो उस डर को ध्यान से देखिए उस पर अपना अवधान रखिए उसके साथ पुरी तरह उस पस्थित रहिए ऐसा करने से डर और आपके विचार के बीच की कड़ी तूट जाएगी अपने मन के अंदर डर को सिर उठाने मत दिजिए आपकी शक्ति का प्रयूक कीजिए डर उसके सामने ठार नहीं रह सकता अगर सचमुच ऐसा है कि आप अपने यहां में और अपने नाव में बदल लाने के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं और नहीं आप उस स्थिती को छोड़ सकते हैं तो अपने सारे प्रतिरोधों को त्यागते हुए अपने यहां को अपने अब को स्विकार कर लिजे तब आपका वह औवास्त्विक तथा औप्रसन अहम जिसे की खुद को अभागा, नराज, कुरुध या दुखी मानना वह दिखाना अच्छा लगता है वह टिका नहीं रह सकता बचा नहीं रह सकता इसे स्विकार्णा को समर्पन कहते हैं समर्पन कोई कमजोरी नहीं है बलकि इसमें बहुत शक्ति होती है केवल समर्पन करता व्यक्ति में ही अध्यात्मिक बल होता है समर्पन करके आप उस स्थिती से आंतरिक रूप से मुक्त हो जाते हैं तब हो सकता है कि आपको यह भी दे कि आपको कुछ करना चाहिए लेकिन आप वक कर नहीं रहे हैं अगर ऐसा है तो उठिए और उसे कीजिए या अपने निश्क्रियता, अपने आलस से या इस पल की अपनी औक्रमन्यता को पुरी तरह सुईकार कीजिए अगर आपने ही ऐसा करना चुना है इसमें पुरी तरह उतरिए, इसका अनन्द लीजिए जितना आलसी और औक्रमन्य हो सकते हैं, हो जाएए अगर आप इसमें पुरी तरह और सजग होकर उतरेंगे तो आप जल्द ही इससे बाहर निकलाएंगे या हो सकता है कि नौ भी निकले दुनों ही हाल में आपके अंदर कोई आंतरिक द्वंद, दुविदा, कोई प्रतिरूद, कोई नकरात्मकता नहीं रहेगी क्या आप तनाव में रहते हैं? क्या अब भविस्व को लेकर इतने वियस्त रहते हैं कि आपका वरतमान सिमट कर आपके लिए भविस्वें पहुँचने का एक سाधर मात्र बंण कर रहे गया है? तनाव तब होता है जब आप यहां होते हैं लेकिन पहुँचना वहाँ चाहते हैं या वर्तमान में रहते हुए भविश्म में पहुचना चाहते हैं इस तरह से बंट जाना आपको भीतर से भी चीरकर दूख कर देता है खुद में ऐसी फटन करना और उसके साथ जीना पागलपन है यह कह देना कि हर कोई ऐसा ही तो करना है इस पागलपन को कम नहीं कर देगा अगर आपकी विवस्ता है तो आप तेजी से चल सकते हैं तेजी से काम कर सकते हैं यहां तक की दौर भी सकते हैं और वह भी अपने आपको भविस में प्रचेपित न करते हुए और नहीं वर्तमान का प्रति प्रतिरोध करते हुए जब आप चलें, काम करें या दोरें तो उसे पूरी तरह करें तब आप देखेंगे कि आप तनाव ग्रस्त नहीं है अपने आपको दो काल में बाट नहीं रहे हैं बल्कि बस चल रहे हैं, दोर रहे हैं, या काम कर रहे हैं और उसका अनन्द भी ले रहे हैं या आप सब कुछ छोर दें और जाकर किसी पार्ग की बेंच पर बैठ जाएं लेकिन जब आप ऐसा करें तो अपने मन का अवलोकन करें वह कह सकता है उठो, काम करो, तुम समय बरबाद कर रहे हो उसका अवलोकन करें और उस पर मुस्कुराएं क्या अतीत आपके ध्यान का, आपकी तबज्जो का एक बरा हिसा हरब कर जाता है क्या आप अक्सर अतीत की ही चर्चा और अतीत कहीं चिंतन किया करते हैं चाहे वह नकरात्मक रूप से हो या सकरात्मक रूप से वे बड़े-बड़े काम जो आपने किये हैं आपके सहस भड़े काम या अनुभाव या आपकी व्यथा, कथा और वेकश्ट, वे दुख जो आपको दिये गए या जो कुछ आपने औरों के लिए किया है क्या आपकी विचार प्रकिरिया आपने अपराद भूत, अभिमान, रोस, कुरोध, पस्चाताप या आत्मगलानी पैदा कर रही है अगर ऐसा है तो आप नौक्यवल अहम के एक मिध्या भाव को बलपरदान कर रहे हैं बलकि अपने चेतन ततों में अतीत का धेर बढ़ाते हुए अपने सरीड के विधा अवस्ता प्राप्त करने की परकिरिया की गती को तेज कर रहे हैं इस बात के पुष्टी आप अपने आज़ पास रहने वाले उन लोगों को देख कर कर सकते हैं जो अतीत से चिपके रहने की प्रचंड प्रविर्ती रखते हैं अतीत के लिए मर जाए हर पल आपको उसकी आश्चकता ही नहीं है किवल उसका संदर हलीजे और वह भी तब जबकि ऐसा करना वरतमान के लिए बहुत ही आश्यक हो जाए इस पल की वर्तमान पल की शक्ति को और बीग की पुर्णता को महसूस किजे वर्तमान में अपनी उपस्थिती को विध मानता को महसूस किजे क्या आप चिंतित रहते हैं? क्या आपके मन में क्या होगा अगर वाले विचारों का जमखट लगा रहता है? इसका मतलब है कि आपने खुद को अपने मन के साथ तदात में किया हुआ है और वही मन खुद को एक कालपनिक भईसे में ले जा रहा है और दर पैदा कर रहा है ऐसा कोई तरीका है ही नहीं जिसके द्वारा आप उस डर से निपड़ सकें क्योंकि उस इस्थितिय का कोई वजूद ही नहीं है वह तो मन द्वारा गढ़ा गया एक भूत है लेकिन अपने स्वास थे और अपने जिवन को जंग लगाने वाले इस पागलपन की रोक थाम आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं वर्तमान पल को स्विकार करते हुए अपने स्वास पर स्वास के प्रति सजग रहें अपने सरील में आते और जाते वायु प्रवाह को महसूस करें अपने आंतरिक उर्जा छेतर को महसूस करें अपना वास्तिविक जीवन आपको जिसके साथ निबाहना है अपना हर कामकार जिसके साथ करना है वह आपके मंदवारा रची जाने वाला कोई कालपनिक चितर नहीं है बलकि वह है यह पल वर्तमान पल खुँज से पूछिए कि क्या आपको इस पल में वर्तमान पल में कोई समस्या है अगले पल अगले वर्ड आने वाले कल या अगले पांच मिन्ट वें नहीं बलकि ठीक इसी पल में इस पल में क्या कोई गरबर है वर्तमान के साथ आप अपे हमेशा ही बड़ी अच्छी तरह रह सकते हैं अच्छी तरह काम कर सकते हैं लेकिन भविस्य के साथ आप कैसे रह सकते हैं कैसे काम कर सकते हैं और नो ही आपको ऐसा करने की नौबात आती है जरूरी जवाब, सही समाधान, अवस्यक सक्ति, सही कदम और संसाधन ये सब यथा समय और अवस्यक्ता के अनुसार आपको उप्रब्ध हो जाएंगे नो उससे पहले होंगे, ना बाद में एक ना एक दिन मैं इसे करके रहूँगा क्या आपका कोई लक्ष, आपका ध्यान इतना अधिक ले रहा है क्या आपका वर्तमान पल सिमट कर आपके लक्षे तक पहुँचने का एक साधन मातर बनकर रह गया है जो कुछ भी आप करते हैं, क्या उसे करने में मिलने वाले अनंद को यह निकाल बाहर कर रहा है क्या आप इस इंतेजार में ही रहते हैं कि जीवन को जीना कब सुरू किया जाए अगर आपके मन का ढर्रा यही है, तो आप चाहे कुछ भी हासिल कर लें, चाहे आप कुछ भी पा लें लेकिन आपका वर्तमान कभी सुखद रोग सुखमन नहीं रहेगा क्यों भविश से सुखद प्रतीच होता रहेगा क्या यह स्थाई और संतोस वह और पुर्णता का नुकसा नुस्खा नहीं है क्या आपको इंतजार करने की लथ है अपना कितना समय आप इंतजार करने में बिता देते हैं डाग घर में, ट्रैफिक जाम में, हवाई अड़े पर इंतजार करना या किसी के आने का काम खत्म होने इत्यादी का इंतजार करना, इन्हें मैं छोटे इंतजार कहता हूँ, लेकिन कुछ और भी इंतजार होते हैं, जिन्हें मैं बरा इंतजार कहता हूँ, और उनमें शामिल है अगली छुट्टियों का, एक बेहतर जौब का, बच्चों के बरे होने का, एक सचमुच सार्थक संबंध का, सफलता का, खुब पैसा कमाने का, कुछ बन जाने का, आत्मग्य होने का इंतजार आम तोर पर लोग ऐसे ही किसे बरे इंतजार में अपनी पूरी जिन्दगी ही बिता देते हैं या कहे कि इस इंतजार में जिन्दवी शुरू ही नहीं कर पाते हैं। इंतजार दरसल मन की एक अवस्था है। मुलत इसका अर्थ यह है कि आप भविस्य को चाहते हैं कि आप वर्दमान को नहीं चाहते। जो आपको मिला है उसे आप नहीं चाहते। आप उसे चाहते हैं जो आपको नहीं मिला है हर तरह के इंतिजार के साथ अंजाने ही आप एक द्वंद एक टकराव पैदा कर रहे होते हैं अपने यहां वह अब और एक कालपनिक बुश्ची के बीच टकराव यानि एक इस्थिती तो वह है जहां आप है लेकिन वहां होना नहीं चाहते और एक इस्थिती वह है जहां आप नहीं है लेकिन वहां आप होना चाहते हैं इंतिजार द्वारा आप इन दोनों के भी चुद्वंद वर्टकराव पैदा कर रहे होते हैं इंतिजार में वर्तमान को खोदेने के कारण आप अपने जीवन की खुबियों को भारी मातरा में खोदेते हैं अपनी जीवन की परिस्थिती को सुधारने का प्रयत्न करने में कोई बुराईन नहीं है आप अपने जीवन के इस्थिती परिस्थिती को तो बेहतर कर सकते हैं लेकिन आप अपने जीवन को बेहतर नहीं कर सकते जीवन तो आधार है जीवन आपका गहंतम आंतरिक सत्व है या पहले से ही पुर्ण है समपुर्ण है पड़ी पुर्ण है आपकी जीवन इस्थिति में आपकी परिस्थितियां और आपके अनुभाव को शामिल रहते हैं कोई लक्षे निर्धायित करने और उसको पाने के लिए प्रयत्न करने में कुछ भी गलत नहीं है गलती तब होती है जब हम इसे जीवन को बीइंग को महसूस करने का एक अनुकल्प एक बदल मान बैठते हैं उस तक पहुचने का तो एक ही कल्प है एक ही विधान है और वह है अब अब के अभाव में तो आप एक ऐसे वास्तु विध बन जाते हैं जो कि निवप पर तो कुछ ध्यान नहीं दे रहा हो और अपना अधिकान समय और श्रम केवल उपरी सरच्रा बनाने में लगा रहा हो उदाहरन के लिए बहुत से लोग सम्रेदी के इंतिजार किया करते हैं लेकिन वह भविसमें नहीं आती जब आप वर्तमान वास्तु विक्ता का सम्मान करते हैं उसे अंगिकार करते हैं और उसे पूरी तरह सुईकार कर लेते हैं यानि आप जहां हैं, आप जो हैं, जो कुछ आप अव कर रहे हैं, जब आप उसे प्रितर स्विकार कर लेते हैं, जो आपके पास है, तब आप उसके लिए कृतगे होते हैं, जो आपके पास है, आप जो है के लिए आप कृतगे होते हैं, बेइंग के लिए, अपने अस्तित् वर्तमान के लिए किर्टागे होना, यानी अपने जीवन की परचुटता के लिए किर्टागे होना यहीं सचि समरिध्धी है या भविष में नहीं मिल सकती, यहीं समरिध्धी, समया नुशार फिर नाना रुप में परकट होती रहती है जो आपके पास से उससे अगर आप और संतुष्ट है या वर्तमान अभाव के लेकर आप खिन या कुरूद रहते हैं तो यह बात आपको धनवान बनने के लिए प्रेडी तो कर सकती है लेकिन आप चाहे लाखो कमाले आप अपने अंदर अभाव ही महसूस करते रहेंगे अपने अंदर खुद को कहीं आप पड़ी पूरीत ही महसूस करते रहेंगे आप ऐसे अनेक सुक्तो हासिल कर सकते हैं जो पैसे से खरिदे जा सकते हैं लेकिन वे आते जाते रहेंगे और हर बार आपके लिए एक खालीपन का ही एहसास दिखर जाएंगे जिसके कारण आपको सारेडिक वो मनुवेज्ञानिक तुष्टी करण की और भी अधिक आग सकता महसूस होगी तब आप बीइंग में निवास नहीं कर रहे होंगे और इसलिए अब के जीवन में उस पड़िपूर्टा को महसूस नहीं कर रहे होंगे जो की एक मातर सच्ची समड़िदी है इसलिए इंतजार को बड़े इंतजार को अपने मन की अवस्था बनाना छोड़ दिए जब कभी भी आप खुद को इस इंतजा हैं तो आपको कभी किसी चीज का इंतजार करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी तो अगली बार जब कोई आप से कहे छमा की जिए आपको इंतजार करना पड़ा तो आप जवाब में कह सकते हैं कोई बात नहीं मैं इंतजार नहीं कर रहा था मैं तो बस यहां खारा होकर हिसा बनी रहती है इन्हें नजर अंदाज करना बड़ा असान होता है क्योंकि हमारे समानली जीवन का ये काफी बड़ा हिसा बन चुकी है यानि ये अनवरत रहने वाले हमारे और संतोस की स्थाइप प्रिष्ट भूमी बन चुकी है फिर भी अपनी आंतरिक मांसिक भावनात अवस्था पर आप जितनी अधिक नजर रखेंगे उसके जितनी अधिक मोनिटरिंग करेंगे उतना ही असान यह जानना होता जाएगा कि आप कब अतीत के या भविस्य के यानि और चैतन्यता के जाल में फस रहे हैं और इसलिए समय के उस स्वापने से बाहा निकलकर करता है यह जानता है कि वरतवान पल तो इसके लिए मौत है और इसलिए यह वरतवान पल से हमेशा खौफ खाता है वरतवान पल में से आपको बाहर खींच लेने और समय के जाल में फसाद देने के लिए यह अहम विस सारे जतन करता है जो यह कर सकता है आपकी जीवन यात्रा का आंतरिक प्रयोजन आप जो कुछ कह रहे हैं मैं उस सच देख सकता हूँ लेकिन मेरा अब भी यह मानना है कि हमारी जीवन यात्रा का कोई तो प्रयोजन होना ही चाहिए अन्यथा तो हम लहरों के थप्रयों के साथ यहों इधर से उधर दिते रहेंगे प्रयोजन का थाथ पर भ्यूश का होना है क्या ऐसा नहीं है वर्तमान में रहते हुए हम उसके साथ समनवाए कैसे कर सकते हैं जब आप किसी यात्रा पड़ जाते हैं तब यह जानना वाकई अच्छा रहता है कि आप कहां जा रहे हैं या कब से कम यह जानना कि किस जिसा में जा रहे हैं लेकिन यह मत भूलिए कि आपकी यात्रा में जो एक मात्र बात परम महत्वर रखती है वह है वह कदम जो आप उस पल उठा रहे होते हैं यहीं महज़पुर्ण होता है हमेशा ही आपकी जिवन यात्रा में एक तो ब्रह्म में प्रयोजन रहता है और एक बाहे प्रयोजन रहता है और एक आंतरी प्रयोजन बाहर प्रयूजन होता है अपने लक्ष या गंतव्य पर पहुचना जो काम करना अपने निष्चित किया है उसे पूरा करना, कोई उपलब्धी हासिल करना जिसमें निष्चा ही महविश से सामिल रहता है लेकिन अगर आपका गंतव्य या वे कदम जो आप भविस्य में उठाने वाले हैं आपके अधान का इतना बरहिंसा हरप कर जाएं कि वे आपके लिए अब में उठाए जा रहें कदमों से भी अधिक महत्पुर्ण हो जाएं तो आप अपनी आंतरिक यात्रा के प्रियोजन को पुरिच रख हो देते हैं जिसका कि इस बात से कोई सरुकार नहीं होता कि आप कहा जा रहे हैं आप क्या कर रहे हैं बल्कि इस से रहता है कि आप हर का कैसे कर रहे हैं इस आंतरिक पर्योजन का भविश्य से कोई लेना देना नहीं होता बलकि सब कुछ इस पल में आपकी चतन्यता की गुनवता से होता है बाहि पर्योजन, अकास और समय के सपाट ववा सतही आयाम से स्वरुकार रहता है जबकि आंतरिक पर्योजन का संबंध काल निर्पेक्ष अब के उच गामी आयाम में आपके बीइंग को गहन से गहनतर करने से रहता है आपकी बाहि यातरा में लाखों कदम हो सकते हैं लेकिन आपकी आंतरिक यातरा में क्यों एक कदम होता है वह कदम जो आप अब उठा रहे हैं आपकी सजगता इस एक कदम के प्रति जितनी गहरी होती जाएगी उतना ही आपको यह बोध होता जाएगा कि इस एक कदम में ही सारे अन्य कदम भी शामिल है और गंतव्य भी यह तब यह एक कदम पुर्णता के शैली में रुपांतरित हो जाता है सुंतर्य और गून से पड़िपुर्ण कर्म बन जाता है वह आपको बीइंग में ले जाता है और आपके काड़ियों से उसका प्रकाश प्रसफुटित होने लगता है आपके आंतरिक यातरा का प्रयोजन भी यहीं होता है और उसके उपलब्धी भी यहीं होती है स्वैम के भीतर यातरा करना अंतर यातरा करना क्या इस बात का कोई महत्व है कि हम अपना बाहिय प्रयोजन पुड़क पर पाते हैं या नहीं कि क्या हम इस संसारों सफल होते हैं या विफल रहते हैं जब तक आपको अपने आंतरिक प्रयोजन का बोध नहीं होगा तब तक बाहिय प्रयोजन का महत्वब बना रहेगा उसके बाद बाहिय प्रयोजन एक खेल की तरह हो जाएगा जिसे कि आप बस इसलिए जारी रखते हैं क्योंकि उसका आप अनन्द ले रहे होते हैं यह संभाव है कि आप अपने बाहिय प्रयोजन में पुरी तरह असफल हो जाएं, लेकिन साथ ही अपने आंतरिक प्रयोजन में पुरी तरह सफल रहें, या इसका उलट भी हो सकता है, जो कि अधिकतर होता भी है, कि आपको बाहिय समरिधी मिल जाएं, लेकिन आप आंतरिक होना तय है मातर इस कारण से कि हर संसारिक वस्तु और स्थाई दुके विधान के अंतरगत रहा करती है जितनी जल्दी आपको यह बोध हो जाए कि आपका बाहे प्रयोजन आपको कोई स्थाई उपलब्ध नहीं दे सकता उतना ही अच्छा है जब आप अपने बाहे प्रयोज का सहायक सहयोगी बना लेते हैं अतीत आपके वर्तमान में कभी जीवित नहीं रह सकता आपने बताया है कि अतीत के बारे में अनावस्यक सोचना विचारना और चर्चा करना एक ऐसा तरीका है जिसके जड़िये हम वर्तमान से दूर ही रहा करते हैं लेकिन उस अतीत के अला हुआ है मैं उस अचेतर अतीत की बात कर रहा हूँ जो हमारे जीवन को संसकार ग्रस्त किया करता है खासतोर से सुरुवाती बच्पन के अनुभाव और सायद इसके बात के अनुभाव के जड़िये भी और हमारी वह सांस्कृतिक संसकार ग्रस्ता तो ही है जो कि जहां हम भ किरिया करते हैं क्या सुचते हैं हमारे संबंद कैसे रहते हैं और अपने जीवन को हम किस तरह चीते हैं हम इस सब के प्रति सचेत कैसे हो सकते हैं और फिर इससे चुटकारा कैसे पासकते हैं इसमें कितना समय लगेगा और अगर हम ऐसा कर सके तो बाकि क्या बचा रह जाए जब नहीं रहते तब क्या बचा रह जाता है अपने अंदर के अचेतन अतीत की जाच परताल करने की कोई आशक्ता नहीं है क्योंकि वह वर्तमान पल में किसी विचार, किसी इच्छा, किसी प्रतकिडिया के रूप में या आपके साथ घटीत होने वाले किसी बाहरी घटना के रूप में परकट होता ही रहता है अपने अतीत के बारे में जो कुछ भी आप जानना चाहते हैं उसे वर्तमान के चुनोतियां आपके अंदर से बाहर परकट करा देंगी अगर आप अतीत में खोदते खोदते नीचे उतर जाएंगे तो वह एक अथा गर्थ ही सिध होता ज देगा यह ब्रहम है ब्रहांती है मरीची का है केवल वर्तमान ही आपको अतीत से मुक्त कर सकता है समय में अधिक समय बिताने से आप समय से मुक्त नहीं हो सकते यानि आप अतीत और भविस में जितना अधिक जाएंगे उतना ही अधिक उनमें फस्ते जाएंगे वर्तमान के शक्ति में परवेश्ट किजे यही है हल अब की वर्तमान के शक्ति होती क्या है वर्तमान में आपकी उपस्थिती की विदमानता की शक्ति विचार तंतर से मुक्त आपकी चतन्यता इसके अलवक कुछ नहीं इसलिए वर्तमान के तरपर ही अतीत से निपटिये अतीत को आप ज करते जाते हैं, गलत मत समझें, ध्यान और धान आवशक तो होता है, लेकिन अतीत को अतीत की तरह देखने के लिए नहीं, वर्तमार पर अपना ध्यान और ध्यान दिजे, अपने वेवहार पर ध्यान दिजे, आपके प्रते किडियाएं, मिजाज, विचार, भावनाएं, भय और इक्षाएं, ये जब वर्तमार में पैदा हो रहे हों, तब उन पर ध्यान दिजे, इनहीं में बसा है आपका अतीत, अगर आप इन चीजों को ध्यान पुर्वक देखने के लिए वर्तमार में पुड़ी-पुडी तरह उपस्थित रह सकते हैं, अलोचनात्मक या विसल पुर्षनात्मक रूप से देखना नहीं बलकि, बीना कोई गुन, दोश, निरूपन के देखना, तब आप अतीत का निप्टान कर रहे होंगे, अपनी उपस्थिती की शक्ती से उसका अंत्त कर रहे होंगे, अतीत में जाकर आप स्वयम को नहीं पा सकते, वर्तमान में रह परत्विटा क्यों करते हैं, या क्यूं हम अच्यतन्य रूप से अपने समंधों में एक खास धर का तमाशा किया करते हैं, एक सहचा त्यार किया करते हैं, वगैरा वगैरा जब आप अपने वर्तमान वास्त विक्ता के प्रती अधिक चैतन्य हो जाते हैं तब आपको आचाना के कुछ अंतर द्रिष्टी हो सकती है कि क्यूं आपकी कंडिशनी यानि संसकार ग्रस्तता एक खास तरह से काम किया करती है उदाहरन के लिए क्यूं आपके संबन्द कुछ खास धर्रों में चला करते हैं और अतीत में हुई बातें आपको याद आ सकती है या आप उन्हें अधिक इस पश्ट तोर पर देख सकते हैं या अच्छा है और मददगार भी हो सकता है लेकिन यह अनिवारे नहीं है जो को समझने का प्रयाश मत किजिए बलकि जितना हो सके उतना वर्तमान में उपस्थित रहे अतीत आपके वर्तमान में टिक ही नहीं सकता वह तो तभी टिक सकता है जब आप वर्तमान में उपस्थित नहीं रहते हैं अध्याय पांच वर्तमान में विधमान रहने की अवस्थ जो आप समझ रहे हैं यह वह नहीं है आप वर्तमान में उपस्चित रहने की विधमान रहने के अवस्था का उलेख परमुक रूप से क्या करते हैं मुझे लगता है कि मैं इसे बौधिक रूप से तो समझ रहा हूं लेकिन मैं नहीं जानता कि मैंने इसे वास्तों में कभी अनुभाव किया है या नहीं। मुझे संदे है कि जो मैं समझ रहा हूँ कि या वही है या वह अवस्था एक अलगी चीज होती है। जो आप समझ रहे हैं या वह नहीं है वर्तमार में उपस्तित रहने के बारे में विदमार रहने के बारे में आप नो तो सोच सकते हैं और नो ही मन उसे समझ सकता है इस उपस्तिती को समझना उपस्तित होना होता है एक प्रयूग करके देखें अपनी आखे बंद कीजिए और सुयम से कहिए पता नहीं मेरा अगला विचार क्या होगा फिर आप पुरी तरह सतर्क सचेत हो जाए और अगले विचार के प्रतिक्षा कीजिए बिल्कुल उस बिल्ली की तरह जो के चुहे के बिल को टाक रही हो कौन सा विचार निकल कर आने वाला है इसे अभी करके देखिए क्या हुआ कोई विचार आने से पहले मुझे बहुत देर तक प्रतिक्षा करनी पड़ी बिल्कुल सही जब तब आप वर्तमान में भरपूर उपस्चिती के अवस्था में रहते हैं तब तक आप विचार मुक्त रहते हैं ऐसी अवस्था में वैसे तो आप शान्त रहते हैं लेकर बहुत सजग सचेत भी रहते हैं जैसे ही आपका चैतन्य आउधान एक निश्चित इस्तर से नीचे पहुशता है तेहुं विचार कुद कर आ जाता है मांसिक सुर वापस आ जाता है निरवता शांतता खो जाती है यानि आप समय में वापस आ जाते है कहा जाता है कि या जाचने के लिए कि उनके सी से वर्तमार में कितने विधमार है गुरु जेन, कुछ जेन गुरु उनके पीछे चुपके से आते और फिर अचानक ही उनके पर छड़ी मार देते पिल्कुल एक जटका अगर सी से पूरी तरह उपस्तित अतव विधमार रहता है और सजग सजट अवस्था में रहता है जिजस के सब्दों में अगर उसने अपनी कमर कसी हुई है और उसकी जोथ प्रजवलित है तो उसे पीछे से गुरु के आने का भाल हो जाता है और वह उसे रूख देता है या एक तरफ हो जाता है लेकिन अगर उस पर छरी पर ही जाती तो इसका अर्थ होता है कि वह ख्यालों में कहीं खोया हुआ था यानि विधमान नहीं था अनुपस्तित था और चैतन्य था प्रति दिन के जीवन में विधमान बने रहना स्वयम के साथ गहराई से जूरे रहने में सहायता करता है अन्य था मन जो कि बिहद चलाई मान रहता है अपने साथ आपको ऐसे बहा कर ले जाता है जैसे उफंती नदिल ले जाती है स्वयन्त के साथ गहराई से जुरे रहने से आपका क्या अभिपाराय है इसका मतलब है अपने सरीर में पूरी तरह से वास करना अपने सरीर के आंतरिक उर्जाद छेतर में अपना थूरा बहुत अवधान हमेशा रखना या कहें कि अपने सरीर को धीतर से महसूस करना एक तरह से वर्तमान में उपस्थिती की विदमानता की अवस्था के तुलना इंतजार करने से की जा सकती है जीजस ने अपने कुछ कथाओं में इंतजार की उपमा का प्रयूक किया है यह इंतजार आम तरपर होने वाला उबाओ या बेचाइनी किस्म का वह इंतजार नहीं है जो कि वर्तमान को नकारने वाला होता है और जिसकी चर्चा मैं पहले कर भी चुका हूँ यह वहां इंतजार भी नहीं है जिसमें आपके अवधान का फोकस बहुत के किसे मुकाम पर केंदित रहा करता है और जिसमें वर्टमान को एक ऐसे और वांचिनिय रोड़ी की तरह देखा जाता है जो आपकी वांचित चीज के बीच में अटकाल हुआ लगता है बलकि यह कुछ भीन गुनोवाला एक अलग तरह का इंतजार होता है वह इंतजार जिसमें आपके पूरी सजगता की अवशकता होती है जिसमें किसी भी पल कुछ भी घटित हो सकता है और अगर आप पूरी-पूरी तरह सचेत सजग नहीं है निश्चल नहीं है तो आप जो अब में रहती है किसी दिवास अपने के लिए किसी सोच विचार के लिए कुछ याद करने या कोई प्रत्याशा करने के लिए उसमें कुछ होता ही नहीं है उसमें नो कोई तनाव रहता है नो कोई भय रहता है कुछ रहता है तो बस सजग सचेत उपस्चिती, विधमान्ता उसमें आप अपने संपुर्ण बीइंग के साथ अपने शरीड के एक-एक कोशानु के साथ उपस्चित रहते हैं उस अवस्था में वहां आप जो अत्तीत वभवश्य को ढो रहा होता है वह वहां रहता ही नहीं है लेकिन फिर भी महत्यों की कोई चीज छूटती भी नहीं है आप सार रूप में आप ही बने रहते हैं वस्थ विक्ता तो यह है कि पहले की अपेक्षा आप कहीं अधिक परिपुर्ण आप हो जाते हैं दरसल यह केवल अब ही है जिसमें आप सचमुच आप रहते हैं एक ऐसे सेवक जैसा बनो जो अपने स्वामी के वापस आने की पर्तिक्षा कर रहा हो जिसमें कहा है सेवक नहीं जानता कि स्वामी कितने बज़े आएगा इसलिए वह जगा रहता है सचेत वर निश्चल रहता है संभल कर रहता है कि कहीं ऐसा न हो कि स्वामी का आना उसे पता ही न चले एक अन्य द्रिश्टांत में जीजस ऐसी पांच लापारवाह और चैतन्य महिलाव का उल्ले करते हैं जिनके पास अपने दियों को जलाने रहने उपरसित रहने के लिए प्रयाप्त तेल चैतन्यता नहीं है और इसलिए वे दूले अवको देखने से चुक जाती है और विवाव भोज आत्म ग्यान से वन्चीत रह जाती है ये पांच उन पांच प्रबुद महिलाव के बिलकुल विपरीत है जिनके पास काफी चैतन्यता यानि तेल है जिस व्यक्ति ने ये इसुप देश लिखे थे वो अभी इन निती कर्थाओं के अर्थ को नहीं समझ पाया था इसलिए इनके लिखे जाने के दोरान ही पहला गलत अर्थ और गलत वड़न इनमें परविश्वर गया था और फिर बाद के दोश पुर्ण वेक्षाओं के चलते इनके वास्तविक अर्थ पुरित रख हो गये ये द्रिश्टांत संसार के अंत के बारे में नहीं है बलकि मनव वैज्ञानिक समय के अंत के बारे में है ये निती कथाए अहम गरस्त मन को स्रिश्टता की ओर ले जाने तथा चतन्यता की एक बिल्कुल ही नई अवस्था में जीने की सभावना की ओर इशारा करती है आपकी विध्मानता की निरावता वन निश्चलता में ही प्रस्फुटित होता है सुन्दरम जो मर्णन आपने अभी अभी किया है इसे मैं कभी-कभी कुछ पलों के लिए तम्मसुस किया करता हूँ जब मैं प्रकृती की गुद में अकेला बैठा होता हूँ जी हाँ अंता द्रिष्टी के ऐसे सहसा प्रकास के लिए जेन गुरुजन स्टोरी शब्द का प्रयूग करते हैं एक ऐसा पल जिसमें मन तो अनुपस्थित रहता है लेकिन आप पुरी तरह उपस्थित रहते हैं हालांकि स्टोरी कोई स्थायर उपांतरन नहीं होता फिर भी जब भी ऐसा पल आए तब किर्टक्य हो जाए क्योंकि यह आपको आत्म ग्यता का एनलाइटेन्मेंट का स्वात्यों चक्हा ही देता है हो सकता है कि आपको इसका अनुभाव सच्मुच अनेको बार हुआ हो लेकिन आपको नो तो यह पता था किया क्या है और नो ही आपको इसका महतों मालूम था प्रकिर्टि के स्वंदोरी के प्रती उसकी विशालता और पावनता के प्रती सजग होने के लिए वर्तमान में विधमा रहने के आश्षिता होती है क्या आपने कभी रात के साफ अकास की अननतिता को नजर भर कर ध्यान से देखा है उसकी नितांत निरवता, निशलता और और परिमेव विशालता से क्या आप कभी चकित विश्मित हुए हैं क्या आपने जंगल में बहती किसी छोटी जलधारा की कलकल धौनी को सुना है सचमुद सुना है या गर्वियों के किसी सांथ शाम को कोयल की कूप को सुना है इस सब चीजों के प्रतिश शजग होने के लिए बन का ठाहरना, शांत होना, खामोस होना जरूरी है अपनी समस्याओं के पुलिंदों को सिर्षे उतार कर कुछ देर के लिए नीचे रख देना होगा अतीत के, भविश्य के और अपने सारे ग्यान के पुलिंदे को भी सुनदोर्य के अलावा भी बहुत कूछ ऐसा है, जिसे कोई नाम नहीं दिया जा सकता जिसका वड़ना नहीं किया जा सकता और जो कि एक गहरा, आंतरिक और पवित्र मुल्टत्व है जब कभी भी और जहां कहीं भी सौंद्वर्य है वहां यहीं मुल्क तत्व किसी न किसी माध्यम से जगमगा रहा होता है यहां आपके समक्ष प्रकट तभी होता है जब आप वर्तमान में उपस्चित हो, विधमान हो क्या ऐसा नहीं लगता कि वह अनाम तत्व और आपके विधमानता एक ही चीज है क्या यह आपके उपस्चिति आपके विधमानता के बीना भी कोई प्रकट हो सकता है इसमें गहरे उतरिये स्वयंद खोज किजिए जब आप विधमानता के पलों का अनुभाव करते हैं तब शायद आपको यह भान भी नहीं होता होगा कि आप मन रहीत अवस्था में है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस अवस्था और विचार प्रवाह के बीच अंतराल भहुत कम रहता है आपकी सटोडी अवस्था को आए कुछ पल ही होते हैं कि मन वापस आखुता है लेकिन सटोडी वहां थी अवश्य वर्ना तो आप उस संदड़े को अनुभूती नहीं कर पाते मन संदड़े को नो तो पहचान सकता है और नहीं रच सकता है किवल उन कुछ पलों के लिए जबकि आप पुरित्रा उपस्थित थे विधमान थे तब वह संदर्य वह पवित्रता भी आउपस्थित हुई थी उस अंतराल के संकर्ण होने के कारण और आप में सतर्कता वह जागरुक्ता का अभाव होने के कारण आप उस प्रत्यक्ष बोध के संदर्य के प्रतिव विचार रहित उस सजगता के और विचार द्वारा उसे नाम देने वा अर्थ निकालने के बीच के बुनियादी अंतर को शायद देखी नहीं पाये थे समय का अंतराल इतना कम था कि यह सब बस एक ही प्रक्रिया लगी होगी यह सत्य है कि इसमें जियों ही विचार का प्रवेश हुआ तो आपके पास उस सब के क्योर्ट स्मृत्ती ही शेस रह गई प्रत्यक्ष बोधम और विचार के बीच समय अंतराल जितना अधिक होगा मानक रूप में उतने ही गहराई आपको उपलब्ध होगी यानि आप उतने ही अधिक चर्तन्य होंगे बहुत से लोग अपने मन के कारगार में इस कदर खैद रहते हैं कि प्रकर्तिक संदरे का तो उनके लिए जैसे कोई वजूध ही नहीं है भले ही वे कर सकते हों वाह कितना संदर फूल है लेकिन वाह केवल एक कंप्यूटर की तरह बोलना आता है क्योंकि नो तो वे निरव तथा निश्चल रहते हैं नहीं उपस्थित रहते हैं वे तो फूल को सचमुच देखते भी नहीं है नो वे उसकी सुगंध को महसूस करते हैं और नहीं उसकी पावन्ता को बिल्कुल वैसे ही जैसे वे स्वेम को नहीं जानते ना उन्हें अपने मुल्ताच्व का पता है ना अपने पवित्रता का चुकि हम मन के प्रभुत्ववाली सस्क्रिती में रहते हैं इसलिए कुछ अपवादों को छोरका अधिकांश चित्रकला, वास्तु, संगीत और साहित्य संदर्य विहिन हो गया है, निस्सार हो गया है इसका काराणिया है कि जो लोग उनकी रचना कर रहे हैं, वे एक पल के लिए भी खुद को अपने मन से अलग नहीं कर पाते हैं इसलिए वे लोग कभी भी अपने भीतर उस इस्थान के इस पर्ष में वह संपर्क में नहीं आपाते हैं, जहां से सच्चा स्रिजन और संदर्य उदित होता है मन को अगर छुट्टा छोर दिया जाए, तो वह विककट रूपता की भयंकरता की ही रचना करता है केवल आठ गालेडियों में ही नहीं, बलकि सर्वत्र जरा शहरों का नजारा देखे, और दियोगिक बंजर जमीन को देखे किसी भी सब्हता ने कभी भी इतना गंदापन, इतना भधापन, इतना घिनवनापन पैदा नहीं किया विशुध चेतना को पहचाना जब आप बीइंग यानि अस्तित्यों के प्रती चेतन्य यानि जागरुख हो जाते हैं तब वास्तों में होता यह है कि बीइंग भी अपने प्रती चेतन्य हो जाता है और जब being अपने प्रति चेतन्य हो जाता है तो वह हो जाती है उपस्थिति विदमानता चुकि being चेतन्यता और जीवन प्रयायवाची ही है इसलिए हम कह सकते हैं कि उपस्थिति का अर्थ है चेतना का अपने ही پ्रतिचेतन्य हो जाना या जीवन को आत्मेशेतना प्राप्त हो जाना लेकिन इन शब्दों में उलजकर मत रह जाईये और दों ही इसे समझने की कोशिशि कीजिए इसमें ऐसा कुछ नहीं है जिसे की उपस्थित रह सकने से पहले आपको समझने की अर्शक्ता हो आपने जो अभी अभी कहा है उसे मैं समझता हूँ लेकिन लगता है कि इसमें यह भी संकेत है कि बीइंग वह परम अनुभाव वातीत यथार्थ अभी भी पुर्द नहीं हुआ है कि वह अभी भी बिक्सित होनी की प्रक्रिया में है क्या इश्वर को भी नीज विकास के लिए समय की आज सकता पड़ती है हाँ लेकिन अगर किवल अभी व्यक्त ब्रह्मान के सीमित प्रेक्ष से देखा जाए तो इश्वर घोसना करता है मैं ही आदी हूँ और मैं ही अंत हूँ और मैं ही समस्त जीवन हूँ जिस काल निरपेक्ष समराज्जी में इश्वर निवास करता है जो भी आपका भी घर है उसमें आदी और अंत एही है और वह उस समस्त पडार्थों का सत्न है जो अभी तक हुए हैं और आगे भी होंगे वहीं एक कत्व और पुर्णत्यों की एक अव्यक्त अवस्था में सास्वत रूप से उपस्थित है मानव मन की समझ और कल्पना से पुरी तरह पड़े लेकिन अलग-अलग रूपे में व्यक्त होने वाले इस संसार में काल निर्पेक्च संपुर्णता तो एक और संभव और और कल्पनिया अधार नहीं मानी जाएगी यहाँ तो चैतन्यता जो की सास्वत स्रोथ से प्रसरजीत परकासी है उसे भी विकास पर किरिया के अंतरगत मान लिया जाता है लेकिन ऐसा हमारे सीमित बोद के कारण होता है परम अर्थ में ऐसा नहीं है फिर भी इस संसार में चितना के विकास के बारे में मैं थोड़ा विस्तार से आपको बताने जा रहा हूँ जिस किसी भी चीज़ का अस्तित्व है उसमें बींग है इसवर सत है कुछ मातरा में चेतना है एक पत्थर में भी अल्व विक्सित चेतना विधमार रहती है अन्य था तो वह होती ही नहीं और उसके अनू परमानू छिन भीन हो जाते सब कुछ सजीव है सूड़िय, प्रित्वी, पेर पौधे, पशुपक्षी, मनुस्य सब में चेतना भीन-भीन मातरा में व्यक्त हो रही है वह चेतना ही रूप आकार में प्रकट हो रही है चेतना जब रूप आकार में विचार के रूप में भौतिक रूप में प्रकट होती है तब संसार के स्रिष्टी होती है केवल इस प्रित्वी पर ही जीवन के लाखो रूपों को देखिए जल में, थर पर, नव में और फिर जीवन के हर रूप के लाखो प्रतिकिर्टियां बनती रहती है किस प्रयोजन से? क्या रूपों और आकारों के साथ कोई खेल खेल रहा है? यहीं वह प्रश्ण है जिसे पूरव के जीगयासु पूछा करते थे उन्होंने इस संसार को लिला की संग्या दी यानि एक परकार का दिव्य खेल जो इश्वर खेल रहा है जाईर है कि परतेक जीव रूप इस खेल में कोई बहुत महत्वन नहीं रखता समूंदर में अधिकतर जीव रूप जन्म के बाद लंबे समय तक जीवित नहीं रह पाते मानो रूप भी बहुत जल्द ही मिट्टी में मिल जाता है और जब आजाता है तो ऐसे चरा जाता है जैसे कि वह कभी था ही नहीं क्या यह दुखत है? कुरूर है? ऐसा आपको तभी लगेगा जब आप हर रूप को एक अलग पहचान दे देंगे अगर आप यह भूल जाएंगे कि जीव की चेतना तो इस्वर सत ही है जो की रूप में व्यक्त हुई है लेकिन ऐसा आप तब तक नहीं जान सकते जब तक कि आपको यह बोध नहीं हो जाता कि आपका अपना इस्वर सत विशुद चेतना ही है आपके एक वेडियम में अगर किसी मचली का जनम हो और आप उसका नाम जौन रख दे उसका जनम परमान पत्र बना दे उसे उसके वनशावले बता दे लेकिन दो मिनट बाद ही कोई दूसरी मचली उससे खा जाए तो यह दुखत लगता है लेकिन यह दुखत इसलिए लगता है क्योंकि आपने उसे एक अलग आत्मा होने की धारना बना ली जबकि वह तो एक ही थी अपने एक गतिशीर पर किरिया के एक छोटे से अंस को एक आनुवी कदम को थाम दिया था और उसमें से एक अलग अस्तितो बना डाला था चेतना नाना रूप धारन करती रहती है और ऐसा वह तब तक करती रहती है जब तक कि वह रूप इतने उलत नहीं जाते कि वह पूरी तरह उनी में मगन रहने लगे आज के मनस्यों में चेतना ने खुद को अपने रूपों के साथ पूरी तरह तादात में कर लिया है वह खुद को किवल एक रूप के रूप में जानता है और इसलिए यह अपने सारे डिक अतों मन वैग्यानिक रूप के विनाष्ट हो जाने के भाय में रहा करता है यहीं अहम ग्रस्त मन है और इसी के सारे विकार तथा विक्रिती हुआ करती है अब तो ऐसा लगता है जैसे इसके विकास पतफर इसके साथ कहीं कुछ बहुत बड़ी गरबड़ी हो गई है लेकिन यह भी तो लीला का ही एक भाग है इसी गरबड़ी द्वारा रचे गए दुखों का दबाव अंत्ता चेतना को रूपो की तदात मेयता से बहार निकलने के लिए और उनके स्वपने संसार से जागने के लिए मजबूर कर देता है तब उसमें आत्में चेतना का पुना संचार होता है लेकिन तब वह उस उस तर से काफी गहराई में होती है जहां वह तब थी जब इसने खुद को खो दिया था इस प्रकडिया को जीजस ने उस खोई हुए बेटे के द्रिश्टान के रूप में सुनाया है जो की अपने पीता का घर छोड़ देता है फिर अपना सारा पैसा उरा देता है कंगाल हो जाता है और अंतता परिशान होकर घर लटने को मजबूर हो जाता है जब वह घर लटता है तो उसका पिता उसे पहले से भी ज़्यादा प्रेम करने लगता है बेटी की अवस्था हालांके वैसी ही है जैसे की पहले थी लेकिन फिर भी वैसी नहीं रही थी उसमें गहराई का एक और आयाम जुर गया था यह द्रिष्टान और चतन्य पुर्णता से प्रकटता अप पुर्णता में से होते हुए की गई एक यात्रा का और पुराई से चतन्य पुर्णता की और की जाने वाली यात्रा का वर्णन करता है अपने मन के द्रश्टा वो अवलोकन करता बने रहते हुए वर्तमान में उपस्सित रहने का गहन तथा व्यापक महतुर क्या अब आप देख पा रहे हैं जब भी आप अपने मन का अलोकन करते हैं तब आप मन वाले अपने रूप में से चेतन्यता को वापस ग्रहन कर लेते हैं और फिर वहीं चेतन्यता मन की द्रश्टा या साक्षी बन जाती है परिनाम सव रूप या द्रश्टा यानि रूप आकार से परेर विशुद आपकी चेतना अधिक सबल होती जाती है जब हम मन का अलोकन करने की बात करते हैं तब हम एक ऐसी घटना का व्यक्ति करन कर रहे होते हैं जो सिष्टी से जुड़ी है और सच्मुच महतूर पुर्ध है आपके माध्यम से चेतना रूप आकार के साथ वाली तदात्मयता की अपनी स्वपना वस्था से जाकर उस रूप आकार से बाहर आ रही होती है यह घटना फिलहाल एक ऐसी घटना का एक अंश होते हुए उसके आने का प्रुभावास दे रही होती है जो कि कलेंडर वाले समय के लिहास से अभी कहीं सुदुर भविस में संभावित है उस घटना को कहते हैं प्रलय संसार का अंग्त चेतना जब सारेडिक और मानसिक रूप को वच्छवियों के साथ कर ली गई अपनी तदात्मियता से खुद को मुक्त कर लीती है तब वा विशुद चेतना बन जाती है जिसे हम एनलाइटेंड या चेतना या उपस्चिती या विधमानता कहते हैं कुछ लोगों में ऐसा घटित हो चुका है और ऐसा लगता है कि एक बड़ी संख्या में लोगों के साथ देड़ से बेर ऐसा होना नियत है हलाकि इस बात की कोई गरांटी नहीं है कि ऐसा ही होगा अधिकांश लोग अभी भी चेतना के अहम ग्रस्त रूप की ग्रफ्त में हैं यानि वे मन के साथ खुद को तदात्मिक किये हुए हैं और वे मन द्वारा ही संचालित किये जा रहे हैं अगर जल्दी ही उन्होंने खुद को अपने मन से मुक्त नहीं किया तो इस मन के द्वारा ही एक दिन वे तबाह कर दिये जाएंगे खुद को वे बढ़ते हुए भ्रम, भ्रांती, द्वांद, टकराव, हिंसा, निरासा, हतासा और पागलपन के महोरों में फसा हुआ पाएंगे अहम ग्रस्त मन एक दूबते जहाद जैसा हो गया है अगर आप इसमें से बाहर नहीं निकलेंगे तो इसके साथ आपका दूबना तय है सामुईक अहम ग्रस्त मन आज इस धर्दी पर बसने वाली सबसे अधिक खतरनाक रूप से पगलाई हुई और ब्रबाद करने वाली हस्ति बन गई है जरस सूचिए कि अगर इस धर्दी पर रहने वाली मानुक चेतना में कोई बदलाव नहीं आया तो क्या होगा पहले से ही अधिकांस लोगों के लिए अपने मन से राहत पाने का क्यों एक ही तरीका रहा है यह कभी कभी वे चेतना के विचार रहित इस तरपर लोटाएं हर को यह हर रात को सुते हुए तो करता ही है लेकिन यहीं काम किसी हद तक सैक्स, सराब और कुछ ड्रक्स के जड़िये भी किया जाता है जो कि मन के हरकतों की अधिकता को दबाने का काम करती है अगर सराब, ट्रैंक्विल लाइजर्स और साथ ही अवेड ड्रक्स नो होते जिनकी बड़ी भारी मातरा में खफ़त है तो आदमी के मन का पागलपन और भी ज़्यादा भरकता हुआ दिखाई देता मेरा तो यहीं मानना है कि ड्रक्स लेने वालों की एक बड़ी संख्या को अगर उनकी ड्रक्स से वंचित कर दिया जाए तो वे खुद के लिए और दूसरों के लिए भी एक खत्रा बन सकते हैं यह ड्रक्स दरसल लोगों को उनके ही गर्वट जाले में परा रहने देती है ड्रक्स का विश्व व्यापी उप्यूग मन के पुराने धर्रे को तोड़ने और उचितर चे तन्यता में उभडने में केवल विलम कर रहा है हालांकि ड्रक्स के व्यक्तिकत उप्यूग करता अपने मन द्वारा खुद पर प्रतिदिन किये जाने वाले जुर्म से कुछ राहतों हासिर कर लेते हैं लेकिन प्रयाप के तन्यत उपस्थित की संभावना से वन्चित रह जाने के कारण वे विचारों से उपर नहीं उड़ पाते हैं और इसलिए उन्हें सही अर्थ में मुक्ते नहीं मिल पाती है मन से नीचे चेतना के इस्तर पर वापस आ जाना यानि हमारे प्राचीन प्रवजों का जो इस्तर विचार वाले इस्तर पर आने से पहले रहा था और जो पसुओं और पिरुपोधों का अभी भी है उस तर पर आ जाना या हमारे लिए कोई विकल्प नहीं है बलकि विवश्टा है और सकता है क्योंकि इसके अलावा हमारे पास कोई और चारा ही नहीं है मानव जाती क्यों अगर बचे रहना है तो उसे अगली अवस्था में आना ही होगा चेतना समूचे बर्मांड में करोडो रूपों अकारों में विकास पत्पर आगे जा रही है इसलिए अगर हमने ऐसा नहीं भी किया तो भी बर्मांड के पैमाने पर इससे कोई फर्क पढ़ रहे हैं वह सबस्थ संकेत है कि नई चेतना ने इस प्रिश्वी पर पैर रखने की जगह बना ली है यह कोई व्यक्तिगत मामला नहीं है मैं आपको कुछ सिखा पढ़ा नहीं रहा हूं आप चेतना है और आप खुद को सुन रहे हैं पूरब में एक कहावत है शिक्छक और पहब सिख्चारती साथ मिलकर सिख्छा का निर्मान करते हैं फिर भी शब्र अपने आप में कोई महत्वन नहीं रखते वे स्वयंम शत्ति नहीं होते बल्कि वेटू क्यों सत्त्ती की और संकेत करते हैं मैं उपस्थिती में से बोलता हूं और जब मैं बोलू तब आप उस बीच से आया हुआ है जैसे कि सभी भासाएं हैं लेकिन जो शब्द मैं आपसे बोलता हूं वे उपस्थिति की प्रबल उर्जा वाली तरंग के वहवते हैं बले ही वे शब्द रूप में कुछ भी अर्थ रखते हो उपस्थिति का विधमानता का एक और भी अधिक सक्षम व जान दीजिए बीच में पढ़ने वाले अंतरालों पर सजग रहिए आप चाहे कहीं भी हो इस मौन को सुनना उपस्थित रहने का एक सरल और सीधा तरीका है भले ही वहाँ शोर हो लेकिन आवाजों के बीच बीच में और उनके नीचे नीचे हमेशा ही एक खामोसी हुआ कर देता है आपके भीतर की निरौता ही बाहर की निरौता को देख सकती है और उपस्थिति के अलावा विधमानता के अलावा मौन वन निरौता बहला और क्या होती है विचार के जंजाल से मुक्त चेतना के अलावा उपस्थिति बहला और क्या होती है यहीं है वह उड़ास से संपन सभ्यता जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं क्राइश्ट आपके दिव्य विधमानता की वास्ट विक्टा किसी एक शब्द के परती असक्त मत हो जाए अगर आपको अधिक सार्थक लगे तो आप क्राइश्ट के बजाए उपस्थिती विधमानता शब्द का भी प्रियू कर सकते हैं क्राइश्ट आपका इस सत गौड एसेंस है इस सत को पुरा में कभी कभी स्वब ही कहा जाता है क्राइश्ट और उपस्थिती में किवल इतना अंतर है कि क्राइश्ट का मतलब है आपके भीतर वास करने वाली दिव्यता भले ही आप उसके प्रति सदग रहते हो या नहीं जोकि उपस्तिती विदमानता का अर्थ है आपकी जागरत दिव्यता या इस सत गौड एसेंस क्राइश्ट के बारे में बहुत सारी गलत भाहमिया और भ्रामक धरनाय साफ हो जाएंगे जब आप यह बात समझ जाएंगे कि क्राइश्ट में नो कुछ अतीत था और नहीं कुछ भविश्य यह कहना कि क्राइश्ट थे या होंगे या एक विरुधा भासी बात होगी जीजस थे वे एक व्यक्ति थे जो दो हज़र साल पहले रहे थे और उन्होंने दिवे विदमानता का बोध किया था और इसलिए उन्होंने कहा था अबराहम से पहले भी मैं था उन्होंने यह नहीं कहा अबराहम ने जब जनम लिया तब मैं पहले से नहीं था इसका अर्थ तो यह होता है कि वे समय की परिधी में और रूपाकार वाली पहचान के सिमा में ही थे किसी ऐसे वाक्य में जो कि भूत काल से शुरू किया गया हो उसमें पड़िउक्ति किये गए शब्द मैं हूँ एक मुलभूत पड़िवर्तन की ओर काल के आयाम से मुक्त होने की ओर संकेत करते हैं विशाल गहनता वाला एक जेन जैसा व्यक्तव्य है यह जीजस ने उपस्तिती के विधमानता के आत्म ज्यान के अर्थ को तरक मुलक विचार के माध्यम से नौ समझा कर उसे सीधे सीधे बताने का प्रयास किया वे काल द्वार नियंतरित यानी भूत या भरिषे द्वारा नियंतरित चितना के आयाम से पड़े काल निरिपेच के समराज में चले गय थे सासवता का आयाम इस संसार में आ गया था दरसल सास्वता का अर्थ अनन्द समय का होना नहीं है बलकि समय का नौ होना है व्यक्ति जीजस इस तरह क्राइश्ट बने थे विशुत चेतना के समवाहग और बाइबल में इश्वर ने खुद को क्या परिभाशित किया है क्या इश्वर ने यह कहा है मैं हमेशा था और हमेशा रहूंगा नहीं बिलकुल नहीं इससे तरह भूत और भविश को वास्विता परदान कर दी जाती है इश्वर ने कहा मैं हूँ क्योंकि मैं हूँ मैं जो हूँ वो हूँ कोई काल नहीं है यहां केवल विधमानता है उपस्चिती है क्राइश्ट का दुबारा आना मानो चेतना का उपांतरन होना है यह काल से विधमानता में उपस्चिती में आना है विचार से विशुचेतना में आना है नो कि किसी मनुस्य का आगमन होना है अगर क्राइश्ट कल को किसी रूप में पुना वापस आ जाएं तो वे आपसे इसके अलावा और क्या कह सकते हैं मैं सत्य हूँ, मैं दिव्य विधमानता हूँ, मैं शास्वत जिवन हूँ, मैं आपके भीतर हूँ, मैं यहां हूँ, मैं अब हूँ क्राइश्ट का कभी व्यक्ति करण मत कीजिए क्राइश्ट को किसी रूप की पहचान मत दिजिए अवतार, दिव्य माताएं, आत्म ग्यान प्राप्थ गुरू इन्हें गिनें वे जो की वास्त्विक हैं ये सभी व्यक्ति के रूप में कुछ भी विशेश नहीं है किसी मिथ्या अहम को न थामते हुए, उसका बचाव न करते हुए, उसे खुराक न देते हुए ये लोग आम लोगों से कहीं अधिक सरत, अधिक साधे और अधिक साधरन हुआ करते हैं प्रचंड अहम वाला कोई भी व्यक्ति इन्हें कोई महत्वन नहीं देता और प्रायह इन्हें अंदेखा ही कर दिया करता है अगर आप किसी एनलाइटेंड सिख्छक की ओर अकर्शित हुए हैं तो इसलिए त्यूकि स्वयम आप में उसकी इतनी विधमानता है कि आप किस दूसरे में आप उसे पहचान लेते हैं ऐसे बहुत से लोग थे जो जीजस या बुद्ध को पहचान ही नहीं पाए क्योंकि ऐसे लोगों की कमी नहीं है और नव कभी रही है जो कि बनावटी और पाखंडी गुरुओं की तरफ ही अकर्शित हुआ करते हैं अहम गरस्त लोग हमिसा किसी बड़े अहम गरस्त की ओर अकर्शित हुआ करते हैं अंधिकार कभी परकास को नहीं पहचान सकता, किवल परकास ही परकास को पहचान सकता है इसलिए ऐसा मत मान लेजिए कि परकास आपके बाहर कही है या या कि वह किसी खास रूप में ही आ सकता है अगर किवल आपका गुरूह इश्वर का अवतरन है तो फिर आप क्या है गुरु की विद्धमान्ता को किसी नाम वरोप से परे अपनी ही पहचान के پरत्विम को देखने के लिए और अधिक सका रूप से स्वयम विद्धमार रहने के लिए प्रियूट की जिये जल्दी आप पाएंगे कि विद्मान्ता में कुछ भी मेरा तेरा नहीं है विद्मान्ता उपस्थिती बस एक है वर्तमान में आपकी विद्मान्ता के उपस्थिती के परकाश को अधिक पर दिप्त करने के लिए यह काम एक समुह में करना काफी मद्यगार हो सकता है उपस्तिती की अवस्ता में रहने वाले लोगों का एक साथ मिल बैठना एक अत्याधिक सखन सामुहिक उर्जा चेतर को पैदा करता है यह ने नकेवल उस समुह के हर सदस की उपस्तिती के विद्यमानता के पड़िमान को बढ़ा देता है बलकि सामुहिक मानवी चेतना को उसके प्रबल मनवाली अवस्ता से मुख्त कराने में भी सहायता करता है इससे विधमानता की अवस्था अधिकाधिक व्यक्तियों को सुलब होने लगती है लेकिन जब तक कि समूह का कम से कब एक सद्ध से पहले सही और इस्तिय रुप से विधमानता में स्थापित नव हो चुका हो और इसलिए उस अवस्था के उड़जा तरंग को न थाम सकता हो तब तक यह खत्रा बना रहता है कि वहाँ मजूद कोई अहंकरस्त मन असानी से खुद को हाविक कर सकता है और समूह के सारे प्रयास पर पानी फेड़ सकता है हलांकि यह सामूहिक प्रयास बहुत मुहत्व रखता है लेकिन मातर यहीं प्रयाक्त नहीं है न तो इस पर निर्भर हो जाने के लिए आपको इसमें जाना चाहिए और नहीं आपको किसी सिक्षक या गुरुपर निर्भर होने के लिए इसमें जाना चाहिए सिवाई उस बीच वाली अवधी के कि जब आप विधमानता के पस्तिती के अर्ट को समझ रहे हो और उसका अभ्यास कर रहे हो अध्याइच्छ आंतरिक शरीर आपका अंतरतम स्वाम ही बिंग है एक दिन आपने अपने भीतर गहरे बैठने या अपने सरीर में इस्तित रहने के बारे में कहा था क्या आप बता सकते हैं किसका अर्थ क्या है या सरीर ही बिंग के समराज में पहुँचने का परविश्द्वार बन सकता है आए इसे थोड़ा और गहराई से समझे मैं अभी भी पूरी तरह नहीं समझ पाया हूं कि बिंग से आपका क्या विप्राय है पानी वह क्या होता है मैं उसे नहीं जानती अगर मचली का दिमाग मानो जैसा होता तो वह यहीं कहती अच्छा होगा अगर आप बेइंग को समझने की कोशिश करना बंद कर दें आपको पहले ही बेइंग की काफी जलक मिल चुकी है लेकिन मन तो हमेशा है इसे ठूस ठास कर एक छोटे से डिबे में भर देने और फिर उस पर एक नाम का ठपा लगा देने की फिटाक में रहा करता है लेकिन ऐसा किया नहीं जा सकता बेइंग का ग्यान जन्वकारी कवी से नहीं हो सकता क्यूंकि बेइंग में करता और कर्म दोनों एक दुसरे में विलीन हो जाते है बेइंग को नाम और रूप के पार सदा विधमान मैं हूं की तरह अनभूत किया जा सकता है अनभूत करना और उस अनभूती से यह जानना कि आप हैं और किसी और फिर उसे गहरी पैठ के अवस्था में वास करना यहीं आत्मगे होना है enlightenment है यहीं वस्था है जिसे जीजस ने कहा है कि वस्था तुम्हें मुक्त कर देगा मुक्त किस से इस भ्रह्म से कि आप अपने बहुतिक सरीर और अपने मन के आलावा कुछ नहीं है बुद्र ने इसे आत्मगे विभ्रह्म कहा और इसे ही असली भूल बताया है इस विभ्रह्म के परिनाम सरूप पैदा होने वाले तरह तरह के भ्य से मुक्त हो ये यह वा भ्य है जो तब तक आपका लगतार उत्पिरण करता रहता है जब तक कि आप खुद के अस्तित्यों के भाव को किवल इस अस्थाई और आसानी से आहत हो जाने वाली छवी के साथ जोड़े रखते हैं और पाप से मुक्त हो ये यानि उस दुख से बहार निकलिये जो आप अंजाने ही खुद पर और दूसरों पर तब तक ठोकते रहते हैं जब तक कि आपका अहमका या भ्रांत भाव उन साब बातों के बागडूर अपने हाथ में लिये रखता है जो आप सुचते हैं कहते हैं और करते हैं शब्दों के पार देखिए यह पाप सब्द मुझे बिल्कूल अच्छा नहीं लगता है इसमें यह भाव रहता है कि मुझे आका जा रहा है और दूसरी ठाराय जा रहा है मैं यह समझ सकता हूँ सद्यों से अग्यान, गलत वामी और नियंतरन करने की इक्छा के कारण बहुत से भ्रामक दृष्टी कोनों और व्याख्याओं की परते उस शब्दों पर चर्षती चली गई है जैसे पाप सब्द लेकिन उन सब्दों में सच का पूर्तो शामिर रहता ही है अगर आप उन व्याख्याओं के पाड़ जाकर उस शब्दों को देख पाने में और समर्थ रहते हैं और इसलिए उस सच को नहीं पहचान पाते हैं जिसकी और की वह शब्द संकेत कर रहा होता है तो आप उस शब्द का प्रयोग मत कीजिए शब्दों के सतही इस तर पर ही अटके मत रहे कोई भी सब्द किसी अर्थ तक पहुँचने का एक मात्र आधन होता है और कुछ नहीं उसका वह एक सरांस रूप मात्र है किसी मार्ग सूचक स्थम की तरह ही या खुद से पड़े किसी जगह की और संकेत्र मात्र कर रहा होता है शहद शब्द शहद नहीं होता शहद के बारे में आप जितना चाहे अध्यान कर ले बाचीत कर ले लेकिन उसे तब तक सचमुच नहीं जांस करेंगे जब तक कि आप उसे चक नहीं लेते और जब आप उसे चक लेते हैं तब वह शब्द आपके लिए उतने महत्यों का नहीं रह जाता, तब आप उस शब्द के साथ ही चिपके रहना पसंद नहीं करेंगे, इसी परकार, इश्वर, सब्द पर आप लगतार और जिवन भर सोच विचार कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, लेकिन क्या इसका अर्थ या है, कि जिस वास्त विक्ता की ओरिया सब्द स इसका उलट भी उतना ही सही है, किसी भी कारण से अगर आप शहद शब्द को ना पसंद कर दे हैं, तो संभाव है कि इस कारण आप उसे कभी चखना ही न चाहें, यदि आपको इश्वर सब्द को प्रती परबल आरुची है, जो कि आसकती का नकरातम को रूप ही हैं, तब आपके वर उस शब्द को ही नहीं नकार रहे होते हैं, बलकि उस वास्तविक्ता को भी नकार रहे होते हैं, जिसकी ओर यह शब्द संकेत करता है, तब आप उस वास्तविक्ता को अनुभूत करने की संभावना पर ही कुठारा घात कर रहे होते हैं, और वास्तों में इस सब आपका गहला संबन अपने मन के साथ आपका तदात में रहना ही है। इसलिए अगर कोई शब्द आपके लिए काम नहीं कर रहा है तो उसे छोड़ दिजिए और उसकी जगा हुवा सब्द रख लिजिए जो आपके लिए काम परता हूँ। अगर आपको पाप शब्द पसंद नहीं है तो आप उसकी जगा और चेतन्यता या पांगलपन रख सकते हैं। वह आपको सत्य के निकट ले जाएगा। उस सब्द के पीछे इस्तित वास्तुइक्ता के निकट ले जाएगा। अपेक्छा करित उस सब्द के जिसका के से दूरुप योग होता आ रहा है जैसे पाप फिर आपको अपराद भोद होने के संभावना भी नहीं रह जाएगी मुझे ये शब्धी पसंद नहीं है ये जताते हैं कि मुझे में कुछ गरत है कि मुझे आँका जा रहा है वाकई आप में कुछ गरत है लेकिन आपको आखा नहीं जा रहा है आपको व्यक्तिगर्वत रूप से आहद करने का मेरा कोई इरादा नहीं है लेकिन क्या आप उसी माना जाती के नहीं है जितने के 20 कश सदी में अपने करोड़ों विरादरें की हत्या कर डाली थी आपका मतलब है समुदाइक्ता से जुरा अपराद भाव सवाल अपराद भाव का सवाल नहीं है लेकिन जब तक आप अपने अहम गरस्त मन के वश्रिभूत हैं तब तक आप इस सामुहिक पागलकार पागलपन का एक हिस्सा ही तो है साइध आपने अहम ग्रस्त मन के वश्यभूत हुई इस माना अवस्था को ध्यान से और गराई तक नहीं देखा है अपनी आखे खोड़िये और उस भाय को, उस हताशा, निरासा को, उस लोव, लालच को और उस हिंसा को देखिये जो चारव तरफ व्याप्त है उस और कल्पनिया जगहन्य कुड़ता को और कश्ट को देखिये जो एक दूसरे पर और धर्ती के अन्य जीव जद्वों पर मनुश्य धाते आए हैं और धार हैं आपको इसके निंदा और अलोचना करने की अवस्यक्ता नहीं है, केवल अलोकन कीजिए, यह है पाप, यह है पागलपन, यह है अच्यतन्ता, साथ ही अपने मन का अलोकन करना भी मत भूलिए, इस पागलपन की जड़े वहां भी होंगी, उन्हें तलाशिये अपनी अद्रिश्य और अविनाची वस्त्विक्ता की तलाश आपने कहा है कि अपने भौतिक स्वरूप के साह तदात्मे करना भ्रम वब्रांती का हिस्सा है, तो कैसे यह शरीर यह भौतिक स्वरूप आपको बीइंग का बूद करा सकता है? जिस सरीर को आप देख सकते हैं, छूद सकते हैं, वह आपको बीइंग में नहीं ले जा सकता देखा और इस परश्ट किया जा सकने वाला यह सरीर तो किवल एक बाहरी आवरण है यह कहेंगी यह तो एक गहरी वास्त्विक्ता का वह रूप है, जिसे एक सीमिन और विक्रित अवस्थ में देखा जा रहा है बीइंग के साथ जुराव की अपनी सहज अवस्था में इस गहरी वास्त्विक्ता को यानि आपके भीतर विराजमात, जीवन्त, चीर उपस्थिते को एक अद्रिश आंत्रिक देख के रूप में हर पल महसूस किया जा सकता है इसलिए सरीड में वास्त करना सरीड को भीतर से महसूस करना होता है ऐसा करना सरीड के भीतर प्राण को महसूस करना है और इस तरह यह जानना भी है कि आपके वाली है आवरन मात्र नहीं है बलकि इससे पार और परे हैं लेकिन यह तो उस यात्रा के शुरुआत भर है जो कि आपको निरावता, निश्चलता और सांत्ता के समराज में इतनी गहराई तक ले जाएगी जहां तक की आप अभी तक गय ही नहीं थे लेकिन ये निरौता, निश्चलता और शांतता, अत्याधिक शक्ती और संपधित जिवन से उत्प्रोत होंगी आरव में आपको इसके केवल कुछ छन भंगुर जहलकी मिलेंगी लेकिन उन्ही के जड़िये आपको यह पोध होता जाएगा कि इस विचितर संसार में जो कि जर्म और मिर्द्यू के बीच दोलाय मान रहता है और जो थोड़े ही समय रहने वाले सुखों और उनके पीछे-पीछे चले आने वाले दुखों वाला है और अंतता विनिश्ट होने वाला है ऐसे संसार में आप एक बिकार और बेमतलब का केवल एक पूर्जा मातर नहीं है अपने बाहरी आवरन के तले आप किसी ऐसी चीज से जुर्य हुए है जोकि इधनी विशाल इतनी आपड़ी में और पवित्र है कि उसे समझ रहना और विव्यक्त करना और या बताना संभव नहीं है हाला कि इस समय मैं बता भी रहा हूँ मैं इसे इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि मैं आपको बताऊं और आप विश्वास कर लें बलकि इसलिए कि आप इसे स्वयंद जान सकें जब तक आपका मन आपका समुच्चा अवधान हरपता रहेगा तब तक आप बीइंग से कटे ही रहेंगे जब तक ऐसा होता है और अधिकास लोगों के साथ ऐसा अगतार ही होता रहता है तब तक आप अपने सरीर में नहीं होते हैं मन आपकी सारी चतन्यता को सुकता रहता है और उसे बदल कर वो अपना माल बना लेता है आज़तन सोचते रहना एक सामुखिक बिमारी बन चुकी है इसलिए मन की हल्चल से ही आपको यह पता चल पाता है कि आप कौन है तब आपकी पहचान आपका अस्टित्व जो कि बिम से समद्ध नहीं रहता है इसलिए वो हमेशा ही खुद को खत्रे में महसूस करने लगता है और हमेशा ही कुछ न कुछ चाहिए वालिमान सिक्ता में रहने लगता है जो की एक प्रबल भावना के रूप में भय पैदा करती रहती है एक चीज जो की सचमुच महत पुर्ण है वह तब आपके जिवन से रूप्त हो जाती है और वह है आपके गहन सुवका बोध आपकी अद्रिश और अविनासी वास्तविक्ता अपनी बिएंग के प्रती चैतन्य रहने के लिए आपको अपने मन से अपनी चैतन्यता को वापस लेने की आउश सकता है अध्यात्मे की यात्रा अरम करने के लिए सबसे बुनियादी कामों में से एक काम यहीं है यह चैतन्यता की उस वीफुल मातरा को सोतंतर कर देगा जो कि अभी तक मजबूरान सोचने की लत्मे उल्जी रहा करती है इसे करने का एक अत्यांत प्रभावी तरीका तो यह है कि अपने अल्धान के फोकस को सोचने से हटा कर अपने सरीड में केंदरित किया जाए जहांकि पहली बार ही में बींग को मसूद किया जा सकता है एक ऐसी अद्रिस उर्जा के रूप में जो कि उसे जीवन परदान करती है इसे अब भौतिक शरीड के रूप में देखते वह मानते हैं अपने आंत्रिक शरीड के साथ जुड़ना क्रिप्या इसे अभी ही करके देखें इस अभियास के करने में आखों को बंद करना मदद करेगा बाद में जब सरीड में होना आपके लिए सहज और सरल हो जाए तो फिर आखे बंद करने की आवसकता नहीं रह जाएगी अपना पूरा ध्यान पूरा आवधान अपने सरीड में ले जाए अपने सरीड को अंदर से महसूस के ये क्या हो जिवन्त है? क्या आपके हाथों में, बाहों में, पैरों में, आपके पेट में जिवन्तता है? क्या आप उस सुक्ष्म उर्जा छेतर को महसूस कर रहे हैं जोगी आपके सारीश सरीड में व्याप्त है और उसके हर अंग को हर कोसान को सपन्दित जिवन देता है क्या आप इसे समूचे सरीड के हर अंग में एक साथ और एक ही उड़ा छेतर की तरह मसूस कर सकते हैं उस समय तक अपने आंतरिक सरीड को मसूस करने पर अपना फोकस बना रखिए इसके बारे में सोचना शुरू मत कर दिजे आप जितना अधिक फोकस रखेंगे जा अनुभूती उतनी ही सवल और इस परश्ट होती जाएगी ऐसा लगेगा जैसे हर कोसान अधिक सजीव होता जा रहा है और अगर आप भी कल्पना शक्ती तेज है तो आपको ऐसा भी लग सकता है जैसे आपका स्रीड परतीब्त हो रहा है हालांकि ऐसा आभास आपको और अस्थाई रूप से ही मदद कर सकते हैं इसलिए किसी भी ऐसी उभरती च्वई पर ध्यान देने के बजाए उस पर अजिक ध्यान देजे जो आपको महसूस हो रहा है कोई छवी कितने भी सुन्दर वो सबल क्यों न हो वह एक रूप आकार में ठल चुकी है इसलिए अधिक गहरे उतरण के संभावना वहाँ बहुत कम रह जाती है अपने को महसूस करना अकार रहित, समय रहित और ठार रहित रहता है उसमें आप हमیसा ही गहरे और गहरे जा सकते हैं अगर आप अभी इस अवस्ता में बहुत कुछ महसूस नहीं कर पा रहे हैं तो उसी पर अपना पूरा ध्यान वो अध्यान दिजे जो की आप महसूस कर सकते हैं हो सकता है कि आपके पैर में ये हाथ में हलकी सी जंजराट महसूस हो रही हो इस समय के लिए यहीं काफी है उस एहसास पर फोकस किजिए आपका सरीड जिवन्त हो रहा है बाद में हम इसका और अभ्यास करेंगे अब अपनी आखे खोल लीजिए लेकिन कमरे में इधर उधर देखते हुए भी थोड़े बहुत अवधान को सरीड की आंतरिक उर्जा पर केंदेत रखे रहे आपका आपके रूप आकार वाली पहचान और सार्ततो वाली पहचान के यानि आपके सच्चे स्वरूप के बीच के सीमा द्वार पर ही रह करता है इसके साथ अपने सरीड को कभी मत तुड़िये ऐसा क्यूं है कि अधिकान धर्मों ने सरीड को नकारा है निंदित किया है इसे अमान निकिया है ऐसे लगता है कि अधियात्मिक जिग्यासूं और निर्पकों ने सरीड को एक बाद हमाना है बलकि इसे पाप का घरा भी कहा है इतने कम जिग्यासूं ही बोधी क्यूं बन पाए सरीड के इस तरपर मनुश्य पशू के बहुत निकट है अनिवारे सारेडी काड़े कलापों में हममें और पशूं में बिल्कुल समानता है जैसे सुखव पीरा का अनुभाव करना सांस लिना, खाना, पीना, मलुत सर्ग करना सोना, सहवासी तलासना और प्रजन करना और जनमना और मरना भी परमात्मा से विलग होकर जिवात्मा का रूप में इस मायलोक में आने के एक लंबे अर्शे के बाद मनुस्यों को आचानक या पदाचरा कि वे तो एक पसू जैसे सरेड में है और इस बात से वे बहुत परिसान हो थे खुद को मुर्ख मत बनाओ तो तो किसी जानवर से ज्यादा कुछ और नहीं हो यहीं वह सच था जो उनके सामने खरा हो गया था लेकिन किसी सत्य को स्विकार करना बरा कठीन होता है आदम और हवा ने खुद को नगन पाया तो वे घबरा गए अजेता रूप से अपने पसु जैसे सरीड को और स्विक्रित करने उसे अमाने करने के प्रविती उनमें तेजी से घर कर गई यह खतरा की सहज पर विर्ती जैसे आवेग उन पर हावी हो सकते हैं और वे उन्हें पुड़ी तरह और चेतन्यता की अवस्था में वापस ले जा सकते हैं सच्मुच यह एक बड़ा और वास्तु भी खतरा था तब स्रीड के कुछ अंग और कुछ सारेडिक काड़य कल्प, लज्जा और वर्जना के घेड़े में आगे विशेश रूप से योना चार उनकी चेतना का परकास अभी उतना प्रबल नहीं था कि वे अपने पशुप परविर्ती के प्रती मित्रुवत हो जाते वह जैसी भी है उसे वैसे ही रहने देते और अपने उस आयाम का आनंद भी ले लेते यानि अकेले ही उसमें गहरे उतरते उसमें छिवी छिपी दिवेता को पाने के लिए उस माया के भीतत वास्विक्ता का पटा लगाने के लिए अता उन्होंने वही किया जो वे कर सकते थे उन्होंने अपने सरीर से अपना नाता थोड़ना शुरू कर दिया उन्होंने यह मानना शुरू कर दिया किया उनका शरीड है ना कि यह किवे स्वयम यह शरीड है जब धारुम पैदा हुए तब यह शरीड से नाता थोड़ना और भी अधिक प्रबल होने लगा कैसे तुम यह शरीड नहीं हो वाला सिधान युगो युगो से पुरव और पश्ची में असंखे लूग सरीड को न कारते हुए उसे अमानने करते हुए हैं इश्वर, मोक्ष, मुक्ती, निरवान और एनलाइटमेंट को पाने का प्रयास करते आ रहे हैं धिरे-धिरे इस सोचने इंद्रियों, सुखों को न कारने वो निंदित करने का रूप ले लिया विसेसकर युओं सुख को और फिर उपवास तथा वेरागे का रूप ले लिया सरीड को दुरूबल करने और दंड देने की कोशिस में वे लोग उसे पीड़ा भी पहुचाने लगे क्योंकि वे इसे पाप का घरा मानते थे इसाई धर्म में इसे सरीड का तप कहा जाता था दूसरे धर्मों ने समाधी अवस्था में जाकर सरीड से पलायन करने या सरीड से बाहर निकलने के अनभाव करने की कोशिस की बहुत से लोग अभी भी ऐसा कर रहे हैं बुद्र के बारे में भी कहा जाता है कि उन्होंने चोफ वर्सों तक उपवास और तपस्य के इस द्वारा सरीड को नकारने का अभ्यास किया था लेकिन उन्हें आत्मग्यान अनलाइटमेंट तब तक प्राप नहीं हुआ जब तक कि उन्होंने वर अभ्यास छोड़ नहीं दिया तत्य यह है कि सरीड को नकार कर या उससे संघर्स करके या सरीड से बाहर निकलने का अनभाव करने से कभी भी किसी को आत्मग्यान अनलाइटमेंट नहीं हुआ है जब मैंने अपना अवधान आंतरिक सरीड पर लगाने की कोशिस की तो मुझे बड़ी बेचानी से महसूस हुई एक व्यकुलता का अनुभाव हुआ और कुछ वमन जैसा महसूस हुआ इसलिए मैं वह सव अनुभूती नहीं कर पाया जिनका आप जिक्र कर रहे है जो कुछ भी आपको महसूस हुआ वह एक ऐसा विलंब काली भाव था जिसे साथ आप परचित नहीं थे और उसे आपका परचित तब तक नहीं होता है जब तक ही आप अपने शरीड को अपना कुछ अवधान देने की शुरुवात नहीं कर देते जब तक आप कुछ अवधान नहीं देते हैं तब तक वह भाव तक आपको पहुचने देने से रुकेगा जो उसके ही नीचे गहराई में अवस्तित है अवधान का अर्थ या नहीं है कि आप उसके बारे में सोचने लगे इसका अर्थ है भावनाय का भरपूर और लोकन करना उसे पुरी तरह महसूस करना और इस तरह उसे पहचानना और उसे स्विकारना या थावत स्विकार करना कुछ भावनाएं तो असाने से पहचानने में आ जाती हैं जैसे क्रोद, भै, दुख, इत्यादी अन्य भावनाओं को पहचानना जरा मुश्किल होता है वे एक और स्पष्ट और धुन्दला सा एहसास मात्र हो सकती है बेचैनी का, भारीपन का, खिचाव का, किसी भावक्ता का वा सारीरिक संसराहट की एक बीच के इस्थिति का जो भी हो महतपूर्ण यह नहीं है कि आप उसे कोई नाम दे सकते हैं या नहीं महतपूर्ण यह है कि क्या उस एहसास हो, उस महसूसने को आप यथा संभव अधिक से अधिक अपनी सजगता में ला सकते हैं या नहीं आउधान ही रुपांतरण के कुंजी है और आउधान में स्विकारना भी शामिल रहता है आउधान प्रकास का एक किरन पुझ होता है या आपकी चेह तन्यता के फोकस की कई शक्ती होता है जो की हर चीज को तुवरांतरित करके स्वें में आत्मसाथ कर लेता है एक पुरी तरह सक्रिये शरीड में कोई भावना कुछी समय के लिए टिक पाती है वह आपके बीइंग की स्टाफ पर उठने वाली एक छनिक हिलोर जैसी होती है लेकिन अगर आप अपने स्रीड के अंदर नहीं रह रहे हैं तो कोई भी भावना आपके अंदर कई कई दिनों और हफ्तों तक तक तिकी रह सकती है या अपनी जैसी अन्य भावनाओं के साथ घुल मिल सकती है और फिर मिल जूल कर संचित दुख का रूप धारन कर सकती है बिल्कुल किसी परजीवी की तरह जो कि आपके भीतर वर्सों तक रह सकता है जो कि आपके उर्जा पर ही पलता है आपके सरीर को रुगों का घर बना देता है और आपके जीवन को घोड यातना में बना देता है इसलिए अपने अधान को इस भावना को महसूस करने पर रखिए और या देखिए कि क्या आपका मन किसी व्यथा कथा का किसी सिकायट का राग अलापने में लगा हुआ है जैसे किसी पर दोसार उपन करना, खुद पर तरस खाना या कुधन, खीज, नराजगी और प्रस्वंता का भाव रखना जो कि इस भावना को खुराक दे रहा हुँ यदि ऐसा है तो इसका अर्थ यह हुआ कि आपने च्षामा नहीं किया है अक्सर थवा नहीं करने का भाव कभी किसी व्यक्ति के प्रती रहा करता है तो कभी खुद के प्रती लेकिन यह किसी घटना यह किसी स्थिती के प्रती भी रह सकता है भूत, वर्तमान यह भविश्य जिसे की आपके मनने स्विकार करने से इंकार कर दिये हुँ जी हाँ भविस्ति के प्रती भी स्विकार न करने की आपकी मनह स्थिती का होना संभव है जैसे मन द्वारा औन निश्चित्ता को स्विकार करने से इंकार कर देना यह बात स्विकार करने से इंकार कर देना कि भविस्ति तो मन के नियंतरन से बाहर ही है छमा करना होता है अपनी सिकायत को छोड़ देना उसे त्याग देना और उस व्यथा के बारे में सोचते वो बाते करते रहना बंद कर देना यह स्थेजी तब स्वता हो जाती है जब आपको यह बोध हो जाता है कि सिकायत करने का स्वभाव अहम के मिथ्या भाव को बलवान करने के अलावक कुछ नहीं करता छामा करना जिवन के प्रती कोई प्रतिरोध न रखना है जिवन को आपके माध्यम से होने देना चलने देना है छामा न करने का परणाम होता है पीडा, कश और दुख जिवन उर्जा का सिमित संकुचित प्रवाह और कई मामलों में शारिडिक रुगनता जिवन ही आप पूरी तरह छामा कर देते हैं, तियों ही आपके मन की बाग्दोड आपके हाथों में वापस आ जाती है छामा न न करना मन का सोभाविक सभाव है, बिल्कुल वैसे ही सभाव जैसे कि वह अपनी ही एक मित्थ्या छवी रचलिया करता है अहम को रचलिया करता है और उसे पालता है लराई, जगरे और द्वंद, टकराव के बिना वजी नहीं सकता है मन कभी छमा नहीं कर सकता छमा के वल आप कर सकते हैं क्योंकि आप ही वर्तमान में बिधमान होते हैं आप ही अपने सरेड में परवेश करते हैं आप ही बीइंग में से निकलने वाले जिवन्त सांती, निरौता और निश्चलता को अनभव कर सकते हैं इसलिए जीजस ने कहा था मंदिर में परवेश करने से पहले छमादान कीजिए अव्यक्त के सांत आपका संबंद विधमान्ता और भीतर सरेड के बीच क्या संबंद है वर्तमान में विधमान्ता या उपस्चिती विशुध चेतना है वह चेतना जो कि मन में से वापस आ गई है नाम वह रूप वाले संसार में से वापस आ गई है आपका आंतरिक सरीर ही अव्यक्त के साथ आपकी कड़ी है बलकि यहीं आपने गहंतम पहलू में अव्यक्त ही है यह वह परमसुरोत है जिसमें से चितना उसी तरह प्रकट होती है जैसे कि सूडे में से प्रकास प्रकट होता है आंतरिक सरीड के प्रतिस रगता वह चेतन्यता है जो अपने उद्वाव को याद कर रही हो और प्रम्सुरोत की वापस लोट रही हो प्रश्ण क्या अव्यक्त ही बीइंग है? हाँ यह अव्यक्त शब्द नकरात्मक्ता अद्वारा उसी को बताने का प्रयास करणा है जिसे बताया नहीं जा सकता, सोचा नहीं जा सकता और जिसके कलपना भी नहीं की जा सकती इस तरह बताते हुए कि वह क्या नहीं है या उस और संकेत करता है जो वह है जबकि being एक सकरात्मक शब्द है लेकिन देखिए कि इन दोन ही सब्दों में से किसी के भी प्रती अनुरक्त मत हो जाएगा या उन्में विश्वास करना अरंभ मत कर दिजेगा वेकेवाल मार्ग संके तक है इसके अलावा कुछ नहीं प्रश्ट आपने कहा है कि विधमानता दरहल चेतना है जो कि मन में से वापस आ गई है या वापस कौन कर रहा है उत्तर आप लेकिन चुकी आपने सारभूत रूप में आप ही चेतना है इसलिए हम यह भी कर सकते हैं कि नाम वो रूप वाले सपने में से चेतना का जागना है यह इसका अर्थ यह नहीं है कि हमारा अपना रूप वो अकार प्रकास के एक विस्फोट के साथ समाप्त हो जाएगा आप अपने वर्तमान सोरूप में रहना जारी रख सकते हैं लेकिन साथ साथ अपनी गहराई में उस निराकार और अमर के प्रती सजग भी रह सकते हैं प्रश्ट मुझे यह स्विकार करना होगा कि यह मार्ग यह तरीका मेरी समझ से बाहर है लेकिन मेरे अंदर कहीं गहरे में लग रहा है कि जो आप मुझे बता रहे हैं उसका मुझे भान है या एक एहसास से अधिक कुछ है क्या मैं खुद को चल रहा हूँ उत्तर नहीं ऐसा नहीं है एहसास आपको इस सत्य के निकट लेया जाएगा कि अपनी सोंच से भी अधिक आप कौन है मैं आपको ऐसा कुछ भी नहीं बता सकता जो कि आपके भीतर गहरे में पहले से ही नहीं है अपने भीतर से तार को जोडते हुए जब आप एक विशेश अवस्था तक पहुँच जाते हैं तब आप उस सत्य का साक्षा तार कर पाते हैं जिसे की आप सुन रहे होते हैं अगर अभी तक आप उस अवस्था तक नहीं पहुँचे हैं तो अपने सरीड के प्रतिस्य जगता का अभ्यास आपको अवस्य गहराई तक अवस्य ले जाएगा आयू की प्रकिडिया के प्रभाव को मंद करना इसके अलावा भी आंतरिक सरीड के प्रतिस्य जगता के कुछ और सारी रिकलाब है उनमें से एक है इस बहुतिक सरीड पर बढ़ति आयू के प्रभाव का कम होना मंद होना हालांकि यह बाहय सरीड आमतर पर तेजी से बुठा होता दिखने लगता है लेकिन आंतरिक सरीड में समय के साथ प्रिवर्तन नहीं होता है सिवाए इसके कि आप इसे और अधिक गहराई तक महसूस कर सकते हैं अधिक पड़िपूर्दता से महसूस कर सकते हैं अगर अभी आप 20 साल के हैं तो आंतरिक शरीड का उड़जा छेतर आपको तब भी ऐसा ही महसूस होगा जब आप 80 साल के हो जाएंगे तब भी वह ऐसा ही जिवान्त इसपंदन वाला होगा सरीड से बहिर मुखी रहने की और अपने मन के माया जाल में तलीन रहने की आपकी आदत जैसे जैसे सरीड में अंतर मुखी होने की और अब में बिदमार रहनी के अस्ताय में प्रिवर्तित होती जाती है वैसे वैसे आपका यह भौतिक सरीड अधिक हलका, अधिक निडमल और अधिक जिवान्त होता जाता है चुकि सरीड में अधिक चेतन्यता होती जाती है इसलिए इसकी आनविक सरचना सचमुछी कम घनतों वाली होती जाती है अधिक चेतन्यता का आर्थ होता है बहुत इक्ता के विप्धम का कम होते जाना अपने बाह या स्रीड के साथ तदात में कर लेने की तुलना में जब आप अपने काल निर पेक्ष आंतरिक स्रीड के साथ अधिक तदात में हो जाते हैं जब वर्तमान में बिद्वान रहना आपके चतन्यता का सहजबा स्वभाव बन जाता है और अतीत वह भविस्ये आपके ध्यान पर हावी नहीं रहते हैं तब आप अपने मन, मानस में तथा स्रीड के कोसानूं में समय का और अधिक संचयन नहीं करते हैं अतीत तथा भविस्ये का मनुग्रेज्यानिक भार रूपी समय का या संचयन आपके कोसानूं की स्वयंपुन्णर निर्मान की छम्ता को बहुत बुड़ी तरफ प्रभावित करता है इसलिए अगर आप आंतरिक स्रीड में वास करने लगते हैं तो बाह्य स्रीड के भृधि होने की गति अत्यांत मंद हो जाती है और जब होता भी है तब आपके काल्ण जिपेट सत्व का वह प्रकास आपके बाह्य स्रीड में से जलकने लगता है और आप अपनी आयू के अनुरूप वृध परतीत नहीं होते हैं रूप परती रूधक परनाली को मजबूत करना सारेडिक छेतर के लिए इस अभ्यास का एक अन्यलाव हिया है कि या रूप परती रूधक परनाली को तब बहुत मजबूत बना देता है जब आप मानसिक रूप से भी स्रीड में रहने लगते हैं आप जितनी अधिक चतन्यता स्रीडि में लाते जाते हैं आपके रूधक परती रूधक परनाली उतनी ही मजबूत हो दी जाती है ऐसे लगता है जैसे तब आपका हर कोसानु जाग्या हो और प्रफुलित रहने लगा हो आपके स्रीड को आपके तवज्जो अच्छी लगती है यह स्वरोग हारी का सेल्फ हिलिंग का भी एक कारगर रूप है अधिकांस रोग आपके अंदर तब परविश करते हैं जब आप अपने स्रीडि में विधमान नहीं रहते हैं अगर घरका स्वामी घर में नरहा हो तो तरह-तरह के खुराफती लोग उस घर में घुसकर उसे अपना घर बना लेते हैं जब आप घर में रह रहे होते हैं तब इन अवांची तक्तों का आपके घर में घुसना मुस्किल हो जाता है ऐसा नहीं है कि इस अभ्याद से केवल आपके स्रीड की ही रोग प्रतिरोधक परनाली मजबूत होती हो बलकि आपके मानसिक रोग प्रतिरोधक परनाली भी बहुत मजबूत हो जाती है यह पड़नाली दूसरों के उस नकरात्मक मानसिक भावनात्मक वबल छेतर से आपका बचाव करती है जो कि प्राया एक संक्रामक रोग जैसा हुआ करता है अपने सरेड में रहना आपको सुरक्षा परदान करता है कोई ढाल परदान करके नहीं बलकि आपके समूचे उर्जा छेतर के जीवन इस पंदन के प्रबलता को बढ़ा कर ताकि कमतर बल के साथ इस पंदन करने वाले कोई भी चीज जैसे भाय, क्रोद, अवसाद, विसाद, आदे अपने अस्तित्तों को लेकर एक बिल्कुल अलग रहने लगें तब वे आपकी चेतना के छेतर में प्रवेश नहीं कर पाते हैं और अगर करते भी हैं तो उनके रोग थाम करने की अयशक्ता आपको नहीं करनी परती क्योंकि वे आपने से होते हुए बस गुजर जात जिसे अपनी रोग प्रतिरोधक प्रणाली को बढ़ाने की आवसकता महसूस होने पर भी होने पर आप कभी भी कर सकते हैं यह ध्यान करना तब विशेश रूप से प्रभावी रहता है जब किसी रोग का पहला लक्षन आप महसूस करें लेकिन यह ध्यान ऐसे रोगों में पिकारगार रहता है कि जब वे पहले से ही आपके अंदर अपना पैर पसार चुके हो बसरते की आप इसे थोड़ी थोड़ी देर बात करते रहें और पूरी सिध्धत के साथ फोकस करके करें किसी नकरात्मक्ता द्वारा आपके उर्जार चेतर में की गई किसी तूट फूर का भी निराकरन या ध्यान कर देता है लेकिन फिर भी हर्चन अपने सरीर में रहने के अभ्यास का या कोई विकल्प नहीं है क्योंकि उस अभ्यास के बिना इसका प्रभाव बरा और अस्थाई रहेगा तो वह ध्यान प्रस्तूत है जब कुछ पलों के लिए आप फूर्शत में हो विशेश रूप से रात को सोने से पहले वाले आखरी पलों में या सुबह जागने पर सबसे पहले वाले पलों में तब अपने शरीर के चतन्यता को अधिक्तम भर लिजिए कमर के बल लेट जाएए अपनी आख्या बंद कीजिए अपनी सरीर के बिभिन अंगों पर एक एक करके अपने अवधान का फोकस करना शुरू कीजिए जैसे पहले हाथ पर फिर पैर, बाहे, तांगे, पेट, छाती, सिर, इत्यादी पर इन अंगों के अंदर जीवन उर्जा को जितनी अधिक सघंता से आप महसुस करते हैं कीजिए हर अंग के साथ इसे परकार लगवक 15 सेकंड तक रहे फिर अपने अवधान को कई बार अपने पूरे सरीड में एक लहर की तरह दोलने दिजिए जैसे हाथों से, पैरों की ओर और फिर वापस हाथों की ओर इसमें केवल एक दो मिनटी लगेंगे इसके बाद अपने आंतरिक सरीड को उसकी संपूर्ता में महसूस किजे उर्जा के एक अखंड छेतर के रूप में इस दोरान भरपूर तोर पर विद्धमा रहे अपने सरीड के हर एक कोसान में उपस्तित रहे अगर आपका मन कभी आपका द्यान सरीड से बाहल ले जाने में कम्याब हो जाए और आप खुद को किसी विचार में भड़कता हुआ पाएं तो चिंता मत किजे जैसे ही आप देखे कि ऐसा हो गया है तैसे ही अपने ध्यान और अध्यान को वाफस अपने सरीड में ले आएं अपने स्वास प्रस्वास द्वारा अपने सरीड में परवेश्ट करना Trust, कई बार जब मेरा मन बहुत सक्रिय हो जाता है और तब यह इतना गतिसीर हो जाता है कि इस पर से अपना ध्यान हटाना और उसे अपने आंतरिक सरीर में ले जाना मेरे लिए असंभावसा हो जाता है ऐसा तब खास तोर पर होता है जब मैं किसी चिंता या व्याग्रता में होता हूँ क्या आपको यू पाए बताएंगे जब कभी भी आप पाएं कि आंतरिक स्रीड के संपर्प में आना कठीन हो रहा है तब सबसे पहले अपने सांस पर फोकस करना प्राया असान रहता है सजग रूप से सांस लेना जो कि अपने आप में एक ध्यान ही है आपको धीरे धीरे स्रीड के संपर्प में ले आता है जैसे जैसे आपकी सास आपके सरीड में अंदर वा बाहर जा रही हो अपने अवधान के साथ उसका अनुगमन करें अंदर जाती सास के साथ पेट का तनिक फूलना और फिर बाहर जाती सास के साथ उसका सिकुरना इसे महसूस करें अगर आप असानी से कलपना में देख सकते हैं तो अपनी आखे बंद कर लिजे और स्वयम को परकास से घिरा हुआ देखे या किसी जियोतिर में ततों में निमगन मحसूस कीजे चतन्याता के सागर में तब उस परकास में उस जिवति में सांस भड़िये और मसूस किजिए कि वह जिवतिर में तत्वर आपके सरीर में भरता जा रहा है और उसे देवदिप्ति मान भी करता जा रहा है। प्रयूग करने के आवशक्ता आही पड़े तो आप उसका प्रयूग अपने आंतरिक स्रीड के संयोजन के साथ करें अपने मन का रचनात्मक उप्यूग आप तभी कर सकते हैं जब आप बिना विचार के चतन्य रहते हैं और ऐसी अवस्था में प्रविश्क करने का स्रल्तम उपाय है अपने स्रीड के माध्यम से वहां तक पहुचना जब कभी भी आपको किसी उत्तर किसी समाधान या किसी रचनात्मक सोच के आवशकता हो तब आप अपने आंदरिक उर्जा चेतर पर अपने अवधान को फोकस करते हुए कुछ पलों के लिए विचार करना बंद क होगा किसी भी विचार के गतिविधी में यह अपनी आदत भराले कि विचार करने के और अपने अंदर की आवाज सुनने के बीच कुछ पलों के लिए आना जाना रखें इसे यूँ कहां जा सकता है क्यों अपने मन मस्तिक्स से ना सोचे बलकि अपने समुचे सरीर से सोचे सुनने की कला आप मन द्वरा हस्त छेप किये जाने बीना वास्तों में सुन पाएं तब आप उस व्यक्ति के लिए रिक्तिस्थान बना रहे होते हैं उसके होने के लिए रिक्तिस्थान यह आपके द्वरा उसे दिया जा सकने वाला सबसम मुल्यवान उपहार होगा अधिकांस लोग यह जानते ही नहीं है कि सुना कैसे जाए क्योंकि उनके अवधान के अधिकतर हिस्से को तो विचार द्वारा हत्या लिये जाता है दूसरा क्या कह रहा है इस पर ध्यान देने के बज़ाए उनका ध्यान अपने ही विचार पर रहा करता है और उस चीज पर तो बिल्कुल भी नहीं रहा करता है जिसका वास्तों में महत्व है दूसरे व्यक्ति के शब्दों और मन के नीचे विराजमान उसकी बीइंग वास्तों में दूसरे की बीइंग को आप अपनी बीइंग के माध्यम से ही मसूस कर सकते हैं अन्यता नहीं, यहीं एक्क्य का बोद करने का आरम है, यहीं प्रेम है, बेइंग के गहंतव तल पर आप उस सर्वस्व के साथ एक हैं जो है अधिकान संबंधों में लोग एक दूसरे के साथ मांसिक संवाद परिसंवाद ही कर रहे होते हैं, प्रसपर संप्रिशन नहीं कर रहे होते हैं, अध्यात्मिक समागम में नहीं रह रहे होते हैं इस धंग में कोई भी संबंध पनप नहीं सकता और यहीं कारण है कि चारों ओर संबंधों में इतना द्वंध रहता है इतना टकराव रहता है जब आपका मन आपके जीवन को चला रहा हो तब द्वंध टकराव कलह कलेश लराई जगरा होना तो लाजमी है अपने आंतरिक श्रीर के संबर्क में रहने से एक ऐसा मन रहित स्वक्ष रिक्त स्थान बन जाता है जिसमें समध किल सकता है फल फुल सकता है आत्म ग्यान से पलिपूर्ण संबन वह चीज नहीं है जहां भी आप है वहीं से पलिपूर्ण करता है उस सुख के बिने किसी का जीवन अपूर कैसे हो सकता है कि किसी पूरूस वह इस तरी के बीच संबन के यह बारेम आपके अनुभाव पर खड़ी उटे है तो आप समय में एक ऐसी घटना होने का इंतजार कर रहे हैं जो आपको बचा लेगी क्या यह वहीं मुलभूत गलती नहीं है जिस पर हम चर्चा करते आ रहे हैं मुक्ति किसी सुदुर इस्थान या सुदुर समय में नहीं है वह यहीं है और अभी उपलब्ध है आपके इस कथन का क्या अर्थ है कि मुक्ति यहीं है और अभी उपलब्ध है मैं इसे समधा नहीं मैं यह अभी नहीं समझानता कि मुक्ति क्या होती है अधिकांस लोग एंद्रिक सुख पाने के या तरह-तरह का मानसिक परितोस पाने के पीचे भागते रहते हैं क्योंकि उनको लगता है कि ये चीजे उन्हें सुखी देंगी या इनके अभाव अथ्वा भाय की भावना से छुटकारा दिला देंगी किसी सारिक सुख के माध्यम से पाय जाने वucken को आप जिवित अवस्था की एक उची संग्या के रूप में देख सकते हैं या मनो व्ग्ञानिक पडितोस्कित किसी रूप के माध्यम से अहम के अधिक सुरक्चित होने या पडिपूर्द होने का भाव महसुस कर सकते हैं यह और संतुष्टी की वो अप पुंटा की अवस्था से मुक्ति पाने की खोज होती है नीर पुवाद के रूप से जो भी संतुष्टी उन्हें प्राप्त होती है वो अधिक समय नहीं चल पाती अलपावधे की होती है इसलिए आम तोर पर एक बार फिर यहां तब तथा अब से कहीं दूर किसी कालपनिक बिंदु पर उस स्वंतुष्टी या उपलब्धी की अवस्था की धार्णा बना ली जाती है जब मुझे यह हासिल हो जाएगा या जब मैं उसे मुक्त हो जाओंगा तब मैं सुखी हो जाओंगा यहीं वह अच्यतन मानसिक धार्णा है जो किसी भोविस्य में मुक्ती होने का ब्रह्म रच देती है असल मुक्ती है पुर्णता, शांती, भारा पुरा जीवन, वह होने, वह होना जो आप है अपने अंदर के गुन अनुभाव करना जिनका विलोम नहीं है यानि बेइंग का वह अनंद जो स्वयम से बाहर किसी चीज़ पर निर्भन नहीं रहा करता है मुक्ती किसी गुजरते हुए अनुभाव के तरह मसूस नहीं की जा सकती है बलकि एक निवास करती हुई प्रिजेंस की तरह अनुभाव की जाती है इस्वरवादी भाजा में यह इस्वर को जानना है किसी बाहरी चीज की तरह नहीं बलकि स्वयम अपने ही अंतरतम सारतत्व के रूप में असर मुक्ति होती है स्वयम को जानना, स्वयम को उस समय निरपेक्ष और निराकार परम जीवन के अप्रिथक के अंगल के रूप में जानना जिसमें से समस्थ जीवन उत्पन हुआ है असर मुक्ति स्वतंत्र होने की एक अवस्था है भय से, दुख से, अभाव और अचमता वाली सोच की अवस्था से और इस तरह समस्त एक चाओं, अकान चाओं और पेक चाओं से, लोग से, आज सक्ति से स्वतंत्र होने की अवस्था है मुक्ति यह स्वतंत्र होना है और नियंतरित विचाह प्रवाह से नकरात्मक्ता से और सबसे उपर अतीप वभविस को एक मन विज्ञानिक आवसकता समझ लेने से आपका मन आपसे कह रहा है कि आप यहां से वहां नहीं सकते कि कुछ तो घटित होना ही चाहिए या सोतंत्र तथा पूर्ण होने के लिए आपको यह यह वह बनना है चाहिए दरसल वह कह रहा है कि आपको समय चाहिए कि स्वतंत्र होने वह पूर्ण होने के लिए आपको आवसकता है खोजने की, चुनने की, करने की, उपलबने की, हासित करने की या वबनने की समय को आप मुक्ति के साधन के रूप में देखते हैं जबकि सच यह है कि समय मुक्ति के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा है आप सोचा करते हैं कि आप यहां से वहां तक नहीं पहुंच सकते लेकिन अभी आप वहां पहुंचने वाले होते कौन है क्योंकि अभी आप या तो पूर्द नहीं है या प्रयाप्त योग्य नहीं है लेकिन सच तो यह है कि यहीं और अभी ही केवल वह बिंदु है जहांसे आप वहाँ पहुँच सकते है आप यह बोध हो जाने पर वहाँ पहुँद जाते हैं कि आप तो पहले से ही वहाँ है जिस पल आपको यह ग्यान हो जाता है कि आपको इस्वर को तलाशन की आउशक्ता नहीं है उसी पल आपको इस्वर मिल जाता है इस प्रकार मुक्ति का कोई एक मेव मार्ग नहीं है किसी भी परिश्थिति का प्रयोग किया जा सकता है लेकिन किसी भी विश्ष्थ परिश्थिति की आउश्थिता नहीं है लेकिन गंतव्य का बिंदु केवल एक है अब इस पल से परे या जो पल आपके समक्ष है उसके अलावा कहीं कोई मुक्ति नहीं है क्या आप अकेले हैं आपके कोई साथी नहीं है तो यहीं से अब में परवेश करें क्या आप सम्बंध मैं हैं तो यहीं से अब में परवेश करें इस पल के अलावा कुछ और है ही नहीं कि जिसमें कुछ करके या जिसे पाकर आप मुक्ति के निकट तक भी पहुँच सके उस मन के लिए इस बात को पचाप पाना मुस्किल ही होगा जो यह सोचने का आदिरहा हो कि जो कुछ भी पाने योगे है वह के वल भविश्य में है और नो ही अतीत में आपके द्वारा या आपके प्रति किया गया कुछ भी आपको जो है को स्विकार करने से और अपने अवधान को अब की गरायम उतरने से रोपता है ऐसा आप हविश में नहीं कर सकते इसे आप अभी कीजिये फिडिया पल कभी नहीं मिलेगा प्रेम और प्रेम के संबंध जब तक कि आप प्रेजेंस की याने वरतमान में विधमानता की चतन्य आवस्था में नहीं पहुँझाते तब तक आपके संबही संबंधों में विसेसकर घनिष्ट संबंधों में तूटान वय खीजन बढ़ती चली जाएगी और अंततावे विखर जाते हैं कुछ समय के लिए विसंबंध भले ही बिल्कुल दुरुस्त नजर आते हों जैसे कि जब आप प्रेम कर रहे होते हैं लेकिन उपर उपर से दिखाई देते इस दुरुस्तपन में तब निरपवाद रूप से दरालेत पढ़ने लगती है जब आए दिन होने वाली वाद विवाद की टकराओ की और संतोस की भावनात्मक हिंसा की और सालिर्क हिंसा की भी घटनाई बढ़ती चली जाती है ऐसा लगता है कि ज़्यादतर प्रेम संबंद लबबा चलने से पहले ही प्रेम और प्रेम संबंद में बदल जाते हैं तब ज़्यासा बटन दबते ही प्रेम, उग्र, कुरूट वह आतरामक होटता है उसमें सत्रुभाव पनपने लगता है या वह अनुराग से पहले समाने सी बात माना जाता है, तब वह संबन्ध कुछ दिनों तक, कुछ महिनों तक या फिर कुछ वर्सों तक प्रेम और और प्रेम के भी जूलता रहता है, और इस से आपको कभी खुशी मिल जाती है तो कभी गम, यह आम बात है कि अधिकतर जोड़े इस कभी खुशी और कभी गम के दुश्चक्र के आदि हो जाते हैं यह नाटक उन्हें यह एहसास देता रहता है कि वे जिवित तो हैं ही सकरात्मक और नकरात्मक ध्रूगों के बीच का यह संतुला जब बिगड़ जाता है और नकरात्मक तथा विद्वासकारी गटना चक्रों की संता जब बढ़ती चले जाती है तब लंबा चलने से पहले ही देड़ से बेर ऐसे संबंद अंतितब भरभरा कर गिड़ी जाते हैं ऐसा लग सकता है कि अगर आप किवल इतना कर सके कि नकरात्मक या विद्वान सात्मक चक्रों को हटा दे तो सब ठीक हो जाएगा और संब संबंद बड़ी खुब सूर्ती से फलने फुने लगेंगे लेकिन अफसोस यह संभाव नहीं है यह दोनों ही दुरूफ एक दूसरे पर निर्वर रहा करते हैं एक के बिना दूसरा रहने ही पाता सकरात्मक्ता में और परकट रहने वाली नकरात्मक्ता पहले से ही यतावत मजूद रहती है दरसल दुनों ही एक ही गरबड़ी के अलग अलग पहलू है मैं यहां उस संबंद की बात कर रहा हूँ जिसे आम तोर पर रोमांटिक संबंद कहा जाता है सच्चे प्रेम की नहीं जिसमें की कोई विरोध धिता वहा ही नहीं करती क्योंकि सच्चा प्रेम म दुड़लव है उतनी ही दुड़लव जितनी की किसी चैतने मनुस्त का मिलना फिर भी मन के विचार परवाह में अगर कभी कोई अंतराल आ जाता है तब तो प्रेम की संचिप्थ और और अस्थाई झरक देखने को मिल जाया करती है वास्तों में समंदो की सक्रात्मक अवस् उसे पहशान अधिक आसान रहता है यह कई रुपे में प्रकठ हो सकता है जिसे मालिकाना हक जताना इल्ष्या करना अधिकार वर नियंतरन में रखना कि नाराक करना गुस्से में बोलना छोड़ देना खुद को सही समझना और सम्वेद्द सीर होना बस खुद से ही सरुकार र किसी अभिभाव को द्वारा दिये गए पुराने कश्टों के लिए अचेतन रूप से बदला लेना, रोस में रहना और सारीर के हिंसा करना सकरात्मक पच्छ में आप अपने सांथी के साथ प्रेम में रहते हैं, यह सबसे पहली और गहरी सम्तोस प्रदक अवस्था होती है आप गहन रूप से, प्रबल रूप से स्वयम को जिवन्त अनुभाव करते हैं अचानक ही, जैसे आपके जिवन को एक अर्थ, एक प्रियोजन मिल गया है क्योंकि किसी को आपके जरूरत है, चाहत है, वो आपको महत्पुर्ण होने का एहसास देता है और आप भी उसके लिए यहीं करते हैं जब आप दोनों एक साथ होते हैं, तब आपको पड़ी पुर्णता की अनुभूती होती है यह अनुभूती इतनी प्रवल होती है, यह बाके संसार का जैसे कोई खास महत्पुर्ण ना रह गया हो लेकिन आपने देखा होगा कि आपको उस व्यक्ति के जरूरत से महसुस होने लगती है आपको उसके साथ रहने के तलब रहती है मानों आपको उसका चसका लगया हो आपके लिए वह एक ड्रग जैसा हो जाता है या हो जाती है जब तक वह ड्रग आपको उपलब्ध रहती है तब तक आप बहुत प्रसंद और प्रफूल रहते हैं लेकिन यह आसंका यह विचार भी कि अब वह साइद आपको उपलब्ध ना रहे आपको इर्स्या करने, मालिकाना हक जमाने, भावनात्मक ब्लैक मेलिक द्वारा, मतलब साधने और दोसार उपन करने की उड़ ले जाता है और यह सब उसे खोद देने के भाई से उपजा होता है अगर वह आपको छोर कर चला जाए या चली जाए तो यह बात आपके अंदर पर चंड शत्रुता पुर्ण रवाईया पैदा कर देती है या फिर आपको अत्यांत गंभेड दुख में डुबो देती है कुछ पलों में ही प्रेम पुर्ण सा हिड़ देता वो सम्मेता एक जंगली आक्रमकता या त्रास्त दुख में बदल जाती है अब वह प्रेम कहा गया क्या प्रेम पलभर में प्रकर इतना प्रत्किल हो सकता है तो पहली अवस्था में जो था क्या वह प्रेम ही था या क्यों एक चसका था उस पर कबजा करने का उसका संग साथ पाने का सुख दुख के पार है सांती प्रश्ट सुख और आंतरिक सांती में क्या कोई अंतर है? हाँ सुख तो इस सितियों के सकरातमक वो अनकूल हो जाने पर निर्वर करता है लेकिन आंतरिक सांती किसी पर निर्वर नहीं रहा करती क्या यह संभाव है कि हम जीवन में क्यों सकरातमक इस स्थितियों को ही आकरसित करें? अगर हमारी प्रविर्ती और हमारी सूच हमेशा ही सकरातमक रहे तो हम क्यों सकरात्मग घटनाओ और इस तीतियों को ही पैदा करेंगे, क्या ऐसा नहीं है क्या आप सच में जानते हैं कि सकरात्मगता क्या होता है और नगरात्मग क्या होता है क्या पूरी तस्वीर आपके सामने रहती है बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके लिए सिमितता और सफलता, हानी, रोग या किसी भी रूप में दुख दर्द होना उनके सबसे बड़े सिक्छक सिधुए हैं इनी इस्थितियों ने उन्हें सिखाया है अपनी जूठी छवी को तिलांजली देना और दिखावटी अहम द्वारा तै किये जाने वाले लक्षियों और इक्षाओं को छोड़ देना इनी परिस्थितियों ने उन्हें गहराई दिये विनम्रता दिये करूना दिये इन्हीं अधिक सच्चा वह खरा बनाया है जब कभी भी कुछ नकरात्मक आपको प्रति घटीत होता है तो उसमें छिपा हुआ कोई गहरा सबक हुआ करता है भले ही उद समय वह आपको दिखाई नौ देता हो यहां तक कि कोई छोटी विमारी या कोई छोटी मुटी दुरुखटना आपको यह दिखा और बता सकती है कि आपके जीवन में क्या वास्त्विक है और क्या अवास्त्विक कि आखिर में क्या महतुर और मायने रखता है और क्या नहीं विहंगम द्रिष्टी से ये पूरी तश्वीर देखें तो इस्थितियां हमेशा ही सकरात्मक होती है लेकिन फिर भी सार संचेप में वे नो तो सकरात्मक होती है और नो ही नकरात्मक वे तो बस होती हैं जैसे भी वे हैं और जब आप जो हैं को पूरी तरह स्विखार करने की आवस्था में रहने लगते हैं जो कि जीवन को जीने का एक मात्र, स्वस्त और विचिप्त यानि विवेकसिल तरीका है तब आपके जीवन में नो कुछ अच्छा रहा जाता है और न दिखाई देते हैं इसलिए बुक अफ जेनेसिस में कहा गया है कि आदम और हववा को तब स्वर्ग में रहने नहीं दिया गया जब उन्होंने अच्छा और बुरा बताने वाले पेड़े के फॉल को खा लिया था यह बात तो और स्विकारने और खुद को धोखा देने जैसी लगती है जब मेरे साथ या मेरे किसी निकट संबंधी के साथ कोई भयावाह बात होती है जैसे दुर घटना बिमारी कोई दुख या मिर्टू तब भले ही मैं यह दिखावा करूं कि इसमें कुछ पुरा नहीं है तेकि सत्य तो यही है कि बुरा हुआ है तो मैं इस बात से इकार क्यों करूं आप कुछ दिखावा नौ करें जो हो रहा है उसे आप बस होने दें यह होने देना आपके मन की परतिरोध करने वाली उस परविर्थी से पार ले जाएगा जो उसे सकरात्मक नाकरात्मक का अच आप हर पल को छहमा कर देते हैं जानी वह जैसा भी है उसे होने देते हैं तो ऐसा कोई विद्वेश बचेगा नहीं जिसे की कभी बाद में छहमा करने के नौबात आए याद रखिए कि हम यहां सुख की खुशी की बात नहीं कर रहे हैं उदारन के लिए अगर हमारा कोई प्रिया मर जाए या आपको लगए कि आपकी मौत निकट आ रही है तब आप खुश थोड़े ही न हो सकते हैं यह और संभव है लेकिन आप सांथ और से रह सकते हैं आपको दुख भी हो सकता है आसू भी आ सकते हैं लेकिन अगर आपने दुख का प्रतिरोत करना चोड़ द सांती है यह वह अच्छा पन है जिसकी कोई विलोम प्रतिलोम नहीं होता प्रश्ट अगर कोई ऐसे स्थेती हो जिसमें मैं कुछ कर सकता हूं तो ऐसा कैसे होगा कि मैं उससे होने भी दूं और सांथ ही उसे बतल भी रहा हूं उत्तर आप जो कर रहे हैं वह करें लेकिन सब्सक्रावी होने से ततकाल मुक्त कर देता है और इस प्रकार वह आपको बिएंग के साथ पुना जोड़ देती है परिनाम सरूप करने के लिए अहम रचीत उकसावे जैसे भय, लोभ, लालाच, नियंतरन, बचाव, अहम की मिथ्या छवी को खुराग देने ये निश्क् मता आ गई होती है अपने भागे के रूप में लिखा जो कुछ भी तुम्हें मिले उसे स्विकार करो क्योंकि तुम्हारी आवस्ताओं में बिल्कुल सही फिट बैटने वाला और क्या हो सकता है यहाँ बात 2000 साल पहले मारकस और एलियस लिखा गया था जो कि ऐसे अत्यंत दूर्लम व्यक्टितव वाले लोगों में से एक था जिसके पास संसारिक बल भी था और बुद्धिमता भी थी ऐसा लगता है कि अधिकतल लोहों को प्रतिरोध करना छोड़ने और जो हैएको स्विकार करना शुरू करने से पहले यानी च्छामा करना शुरू करने से पहले अत्यादिक दुख तकलीफ में से गुजरन की अलसकता होती है जैसे ही वे ऐसे करते हैं एक बरत्चमतकार होता है जो कुछ बुराई जैसा दिख रहा था उसी के जड़िये बींग के चेतन्यता का जागरन हो जाता है और दुख तकलीफ आंतरिक शांती में तत्वारं अंतरित हो जाते हैं संसार के सारी दुख तकलीफों का अंतता यही प्रभाव होता है कि वह इंसान को यह समझने के लिए विवस कर देती है कि अपने नाम और रूप के परेवह क्या है इस परकार अपनी सीमित दृष्टी से जिसे हम बुराई के रूप में देखते हैं वह वास्तों में उस उच्चतर भलाई का ही एक अंस होता है जिसका कि कोई विलोग परतिलोग नहीं हुआ करता लेकिन आपके लिए यह छामा के माध्यम के अलावा अन्यथा सत्य सिध नहीं हुआत होता जब तक आप में छामा भाव नहीं आता तब तक बुराई का आना बारंबार होता रहता है और इसलिए बुराई बनी ही रहती है चमा जिसका किसारभूत अर्थ है अतीत की असारता को वियर्थता को और और वास्त विक्ता को पहचानना वह समझना तथा वर्तमान को जैसा वह है वैसा होने देना ऐसी चमा के माध्यम से ही रुपांतरन का चमतकार होता है नौकेवल भीतर बल्कि बाहर भी आपके सगन प्रेजन्स के आवस्ता एक सांत अकास बन जाती है नौकेवल आपके अंदर बलकि आपके आसपास भी जो कुछ भी और जो कोई भी चेतन्यता के इस चेतर में परवेश करता है वह इससे परभावित होता है कभी कभी तुरंत भी होता है और होता हुगा दिखता भी है और कभी किसी गहरे इस तर पर होता है और तब पड़िवर्टन थोरा बाद में दिखाई देता है तब आप भीना कुछ करे क्यों अपने होने से और उस सगन प्रेजन्स के तरंगों से ही वैमनस्यता वा करने लगते हैं पीरा दूर करने लगते हैं और चतर्नियता का निर्या करन करने लगते हैं अपने जीवन में नाटकों का अंध करना प्रश्ट जो है कुछ विकार करने और आंतरिक सांती होने की उस अवस्था में भले ही उसे आप बुरा नौ कहते हों लेकिन क्या तब भी आपके जीवन में कुछ ऐसा आ सकता है जिसे की साधारन चेतनाय के द्रिष्टी में बुरा कहा जाता हो। लोगों के जीवन में घटीत होने वाली अधिकास तथा कजित बुरी घटनाय और चेतन्यता के कारण ही होती है। वे यार तो लोगों द्वारा खुद खड़ी कर ली जाती है या फिर अहम द्वारा रची जाती है। मैं ऐसी बातों को प्रायह, नाटक या नोटंकी कहा करता हूँ। जब आप पूरी तरह चेतन्य रहने लगते हैं तब आपके जिवन में ये नाटक नोटंकी नहीं हुआ करते है। मैं ये संछेप में बताना चाहता हूँ कि अहम किस तरह हरकते करता है और नाटक नोटंकी कहा बखेरा खरा कर दिया करता है। अहम वहमन है जिसका कभी अलोकन नहीं किया जाता जिस पर कभी यह ध्यान ही नहीं दिया जाता कि वह क्या कर रहा है और आपको यह पता भी नहीं चलता कि आपके जिवन के बाग दौर उसने अपने हाथों में ले ली है और वहीं उसे चला रहा है क्योंकि आप दृष्टा के अन्ने के साथ कोई संब्ध ही नहीं है और जैसे उसके आसपास ये चारह ओर सब अहम वाले ही रहते हैं और इसलिए उन्हें की वह खुद के लिए संभावित खत्रा मानता है या उन्हें अपने ही लक्षों के लिए इस्तमार करने के कुछिस क्या करता है अहम द्वारा अपने बुनियादी तोर तरिके खुद के भीतर गहरे में अपने ही भय और अभाव की भावना के साथ जूजने के लिए बनाए गए होते हैं और वे हैं परतिरोद, नियंतरन, शक्तिव अधिकार, लोग, बचाओ, अक्रामक्ता अहम के कुछ यूपती, नितिया तो अत्यान, चतुराई, चलाके भड़ी हुआ करती है लेकिन फिर भी वे इसकी समस्याओ को कभी सुलजा नहीं पाती है किवल इसलिए क्योंकि अहम स्वयम की ही वह समस्या होता है जब अहम वाले कई लोग साथ मिल जाते हैं चाहे व्यक्तिगत सम्मंधों में या संगठनात्मक या संस्थाप्मक समंधों में तब अप्रिय घटनाए कभी भी घटित हो सकती है द्वंद, टकराव, समस्या, सक्ति वा अधिकार का संगठ्स, भावनात्मक या सारेडिक हिंसा यानि किसी न किसी तरह का नाटक वा नटंकी इस बुराई में सामोहिक बुराई सामिल हो सकती है जैसे युद्ध, नरसंगहार और विस्फोट या सब एक गत्र और चैतन्याता के कारण होता है इसके अलावा अहम के अनिरंतर परतिलोत के कारण अनेक परकार के रोग हो जाते हैं जो की शरीड में उजा के परवाह में कमी या बाधा का कारण बन जाते हैं लेकिन जब आप बेइंग से जुरे जाते हैं और अपने मन द्वारा संचालित वापड़िचालित होना बंद कर देते हैं तब आप ऐसे नाटक नौ टंकियों को नौ तो आप करते हैं और नोहीं उनमें हिस्सा लेते हैं जब दो या दो से अधिक अहमवादी एक साथ आ मिलते हैं तब किसी न किसी तरफ कोई नाटक नो टंकी होना तो निशित है लेकिन अगर आप नितांत अकेले रहते हैं तब ही आप अपना कोई नाटक रज सकते हैं जब आप खुद के लिए कुछ अफसोस कर रहे होते हैं वो अभी नाटक ही है अगर आप में अफराद भाव या व्यक्रता पनप रही है वो अभी नाटक है अगर आप अती या भविस्यो द्वारा वर्तमान को धोमिल किये जाने दे रहे हैं तब आप समय को यानि मनववेग्यानिक समय को रच रहे होते हैं या भी वह समगरी है इसे कि नाटक की रचना की जाती है। ऐसा होने देने के द्वारा जब कभी भी आप वर्थमान पल का सम्मान नहीं कर रहे होते हैं, तब आप नाटक की रचना ही कर रहे होते हैं। अधिकतर लोग अपनी खास तरह की नौटक नौटंकी से बराप्रेम करते हैं, उनकी कथा ही उनके पहचान होती है, उनका अहम ही उनके जीवन को संचालित कर रहा होता है, अपने स्वा का संपुर्ण भाव उन्होंने उसमें ही खपा दिया होता है, यह तक कि किसी उत्तर, कि किसी सुधार के लिए की जाने वाले उनकी कोई भी तलाज, जो की प्राया विफल ही रहती है, वो अभी इसे नाटक का एक हिसा बन जाया करती है, जिस चीजों से वे डरते हैं, और जिस चीजों का वे परतिरोत करते हैं, वह ही उनके नाटक का उद्देश सरह करता है, जब पुरी तरह स्विकार करने के अवस्था में रहने लगते हैं, तब वह अवस्था ही आपके जीवन में नाटक, नोटंकी का अवसान कर देती है, तब आपके साथ कोई वाद विवाद भी नहीं कर पाता, चाहे वह कितनी भी कोशिश कर ले, किसी पुरी तरह सजग व्यक्ति के साथ आप वाद विवाद या बहुत मुव बहासा भला कैसे कर सकते हैं वाद विवाद करने के लिए पहले तो आवस्चक है कि अपने मन तथा अमानसीक आवस्था के साथ खुद को तदाप्त में किया जाए और साथ ही दूसरे व्यक्ति की इस्थिति के परति परतिरोद वह नतीजा यह होता है कि आमने सामने वाले दोनों ही जंग एक दूसरे से उड़ जा वह उग्रता प्राप्त कर लेते हैं यह अच्चे तरन्यता के ही तोर तरीके हैं किसी तरह की प्रतिक किडियात्मक उग्रता के बिना भी और बचाओ तथा आकरत्मकता के कोई धाल तरवार लिए बिना भी तो आप अपनी समस्या आप अपनी बात इस पस्टिता तथा द्रिर्चा के साथ रख सकते हैं तब वह बात किसी नाटक में तब्दिल नहीं होगी जब आप पूरी तरह चेतन्य रहते हैं तब आप द्वंद में पढ़ना बंद कर देते हैं एक कोर्स इन मि पूल रूप से स्वम अपने ही अंदर द्वंद होने पर भी लागू होती है और इस तरह आपके अंदर का द्वंद यानि मन की मांगो वह चाहतों के और जो है कि भी चलने वाला द्वंद तब थम जाता है स्वाप्थ हो जाता है और अस्थाईत्व और जीवन चक्र तथा भी जब तक आप अपने इस सरीड में हैं और सामुहिक मानव मन से जुड़े हुए हैं तक कभी कभी ही सही लेकिन सारीरी कश्ठोनी के संभावना रहती ही है इसको दुख या मानसिक भावनात्मक फिरा मानने के भूल नहीं कर ली चाहिए जितनी भी दुख तकलीफ हैं वे सब अहम द्वारा रचित होती है और परतिरोत के कारण पैदा होती है साथ ही जब तक आप इस सरीड में हैं तब तक आप इसके आवागमन के चकर के अधीन और सभी चीजों के और अस्थाई होने के विधान के अधीन ही रहेंगे लेकिन इस से आप बुड़े के रूप में न देखें ऐसा बस है सबी चीजों के हैपन को होने देने से विरोधा भासों के खेल के नीचे रहने वाला एक गहरा आयाम आपके समक्च एक चीर इस्थाई प्रिजन्स की तरह एक आप और परिवरतन शीर गहन सांती की तरह अच इस तर पर अलग-अलग प्रतीतों होते नाम रूपों का जर्म होता है वह मिर्त्य होती है स्रिष्टी और विनिष्टी होती है विकास और विगटन होता है यह हर तरफ देखा जा सकता है कि सिताड़े या ग्रह के पंच तत्तों वाले इस शरीड के पेर पौधे के फूल के देशों के उत्थान वा पतन के राजनैतिक पढ़नाली के और विक्ति के जिवन में हानी वलाव वाले अवस्यामी चक्र में भी आते हैं सफलता के चक्र आते हैं जब चीजे आपकी तरफ आती है संपन्ता आती है उन्नती होती है और विफलता के चक्र भी आते हैं जब ची आतोवी चीज से चिपके रहते हैं तो इसका अर्थ है कि आप जीवन के परवाह के साथ चलने से इंकार कर रहे हैं। इससे आप दुखी ही होंगे। यह सच नहीं है कि उठता क्रम अच्छा ही होता है और गिर्ता क्रम बुरा होता है। यह बात तो मन की धारना मात्र है। अभी व्रिधी को आम तोर पर सकरात्मक माना जाता है। लेकिन कोई भी चीज हमेशा तो बढ़ती ही नहीं रह सकती। अभी ब्रिधी चाहे वह कोई भी सी हो यदि लगतार होती रहे तो अंद्यता वह द्यत्याकार हो जाएगी विरासकारी हो जाएगी नई अभी ब्रिधी होने के लिए पुरानी का विगटन अवस्यक है एक के बिना दूसर नहीं हो सकता अध्यात्मिक ज्यान के लिए अवनती वाले चक्र का होना अत्यांस अवस्यक है अध्यात्मिक आयाम की ओर आकर्सित होने के लिए किसी इस तरपर आपका गहाई तक और सफल होना या किसी गहडी हानी या पीरा का अनुभाव करना अवस्यक है या हो सकता है कि आपकी सफलता ह इतनी खोखली और निरर्थक हो जाए कि वह औसफलता ही लगने लगे हर सफलता में औसफलता चीपी रहती है और हर औसफलता में सफलता चीपी रहती है इस संसार में यानि नाम रूप वाले स्तर पर हर कोई देर सबेर औसफल होता ही है और हर उपलब्धी अंतता व्यार्थ वह अर्थ हिन हो जाया करती है, सभी मुर्थ रूप और अस्थाई होते हैं, तब भी आप सक्रिय हो सकते हैं और नए मुर्थ रूपों को रचने वह प्रकट करने का आनंद ले सकते हैं, लेकिन आपको उनके साथ तदात में नहीं होना होगा, उन्हें अपने सुवा का भाव देने की आपको आवसकता नहीं है, वे आपका जीवन नहीं है, वे आपके जीवन जीने की किवल स्थितिया हैं। कुछ हासिल नहीं कर रहे हैं कोई भी चक्र कितने भी समय के लिए ठार सकता है कुछ घंटों से लेकर कुछ वर्सों तक कुछ चक्र लंबा चलते हैं और उन लंबे चक्रों में छोटे छोटे चक्र आते हैं जाते रहते हैं कई रोग उन चक्रों के विरूत संघर्स करने से पैदा हो जाते हैं जो दुरुबल शक्ति वाले होते हैं लेकिन वे आत्मों नत्ति के लिए महत्पूर्ध होते हैं कुछ न कुछ करते रहने की जबरन आदत और उपलब्धी जैसे कारकों से स्वभिमान वा आत्म सम्मान महसूस करने वाली प्रविर्ती या वा भरानती है जो तब तक बनी रहती है जब तक कि आप अपने मन के साथ अदात्मियता बनाए रखते हैं या प्रविर्ती किसी भी निम्र चक्र को स्विकार करना या उससे होने देना आपके लिए कठी या और संभाव ही बना देती है इस परकार सारेलिक तंतर के प्रग्या आत्म रक्षात्मक रूप में हावी हो जाती है और कोई न कोई रूप रचती रहती है ताकि आपको और अस्थाईत्यों के साथ घनिष्टता से जुड़ी हुई है बुध्य ने इसे अपने सिक्षाओं का केंद्र बनाया है हर परिस्थिति बिल्कुल और अस्थाई होती है और दिरंतर प्रवाह वह पड़िवर्तन में रहा करती है या जैसा कि उन्होंने कहा है आपके करता बंद कर देगी जीजस के सिक्षाओं का केंद्र भी और अस्थाईत्वर है धर्थी पर अपने लिए धन दौलत का भंडार मत भरो जंग और दिमक उसे चाट कर जाएंगे और चोर सेंद्र लगा कर उसे लूट कर ले जाएंगे जब तक आपका मन किसी भी स्थिती को अच्छी होने का निसकर्थ से निकालता रहता है चाहे वह कोई संबंध हो, कोई संपत्ति अधिकार हो, कोई समाजिक प्रतिष्ठा हो, कोई पद हो या आपका या भोतिक स्थिड़ हो तब तक मन खुद को उसके साँज जोड़ता रह एसी स्थिती आपको खुश रखती है, खुद आपको वह अच्छा अच्छा मसूस होना कराती है, वह आप और वह आपका यह जो आप खुद को समस्दे हैं उसका एक सबन जाती है, लेकिन जंग और दिमक द्वारा चट कर लिए जाने वाले इस आया में कुछ भी दिर्खकाल तक नहीं टीक पाता, या तो वह खत्म हो जाता है, या पड़िवर्थित हो जाता है, या उसके ध्रूप बदल जाते हैं, यानि वहीं इस्थिती जो कि कल या पिछले वर्स अच्छी कही जा रही थी, वह अचानक ही बुरी मानी जाने लगती है, जो इस्थिती कभी आपको खुश किया करती थी, वहीं आपको दुखी करने लगती है, आज की समरिद्धी आने वाले कल में खोखला उपभोकता वाद लगने लगती है, सुब विवाह और सुखद हानिमून दुखदाई तलाक बिना तलाक के एक ही चत के नीचे कूड़ता हुआ, साथ बनकर रह जात हैं, ऐसा अकसर सुनने में आता है, कि अमुक व्यक्ति को भारी हानी हो गई या उसके परतिष्ठा जाती रही, तो उसने आत्महत्या कर ली, या ऐसी ही सोच के परकाश्ठा होती है, बाकी लोग जब भी, जब किसी तरह के कोई बड़ी हानी हो जाती है, तो बहुत गहराई तक दुखी रहने लगते हैं, या खुद को विमार कर लेते हैं, दरसल वे अपने जीवन और जीवन इस्तिती में अंतर नहीं कर पाते, हाल ही में, मैंने एक प्रसीद अबनेत्री के बारे में सुना, जिसके मृतु असी से भी अधिक उमुकी हुई, चुकि उसकी सुन्दर के साथ, अपने बाहरी रूप के साथ, खुद को तदात में कर दिया था, पहले उसका बाहरी रूप उसे सुख देता था, उसके अहम के तुष्टी करता था, लेकिन फिर उस रूप का नौरहना उसके लिए दुखध हो गया, अगर वा खुद को अपने भीतर के निराकार और स्वयब निर्पेक्षी जीवन से जोड लेती, तो वस्षानत रहने वाले और छुबद ना होने वाले अपने अंतख करन से, उस फीके पढ़ते अपने बाहरी रूप को द्रश्टा की तरह, साक्षी की तरह देख पाती और उसे बस होने देती, इसके अलावा उसका बा लेकिन किसी ने उसे नहीं बताया कि ऐसा भी हो सकता है, ज्यान का जो परकाट सबसे अधिकावशक्य है, अधिक्ता लोग उससे अभी भी दूर ही है, बुद्ध ने कहा है, आपका सुख भी दरसल दुख ही है, कश्ट है और संतोश है, सुख अपने बिलोम से यानि दुख से अलग नहीं रहता, इसका अर्थ या हुआ कि आपका सुख और दुख दरसल एक ही चीज है, केवल समय के दृष्टी भ्रहम के कारण वे अलग अलग दिखाई पड़ते हैं, ऐसा सोचना नकरात्मक होना नहीं है, यह तो केवल चीजों के सौभाव स्वरूप को पहचानन है, ताकि आप जीवान भर किसी मिर्ग मरीश्या के पीछे ही दौरते न रह जाएं, नहीं इसका अर्थ या है कि सुखद वो सुन्दर चीजों या स्थितियों की सरहना करना आप बंद कर दें, लेकिन उनसे किसी ऐसी चीज हासिल करने की चाहत रखना जो कि वे दें नहीं स जैसे एक पहचान, इस्थाईतों का भाव और उपलब्धी या अवस्य ही दुख, तकलीव और खिंता पाने का नुस्का है, आज का समुचा विज्यापन उद्यूप और उपभूकता समाच एकदम धराम हो जाएगा अगर लोग एनलाइटेंड हो जाएं और चीजों से ही अपनी पहचान बनाना वा चीजों में ही अपनी पहचान खोजना बंद कर दें, चीजों को अपनी पहचान बनाने वा मानने में आप जितना अधिक सुख चाहेंगे उतना ही अधिक आप इनके चक्कर में उलचते जाएंगे, बाहर का कुछ भी आपको कभी सुखी वसंतु प्रिश्ट नहीं बना सकता सिवाए और अस्थाई तोर पर और स्थाई तोर पर लेकिन इस सत्य को पहचानने से पहले आपको कई भ्रहांती मुक्तियों के अनुभाव में से गुजरदा होगा चीजे वह स्थितिया आपको सुख दे सकती है लेकिन वे आपको दुख भी देंगी चीजे वह स्थितिया आपको सुख दे सकती है लेकिन वे आपको आनंद नहीं दे सकती कोई भी चीज आपको आनंद नहीं दे सकती अनन्द और कारण होता है, स्वता होता है और आप भीतर से ही बीइंग के आनन्द रूप में प्रसफुटित होता है या सांती के भीतरी अवस्था का एक अभिन अंग होता है उस अवस्था का जिसे इस्वडिय सांती कहा जाता है यहीं आपके स्वभाविक वा सहज अवस्था होती है नौकि वह कि जिसके लिए आपको कोल्हू का बहल बनने की और उसे पाने के लिए जुझने वा संघर्स करने के अर्शता पड़ती हो अधिकतर लोगों या समझी नहीं पाते हैं कि कोई भी ऐसी चीज या कोई भी ऐसा काम कभी भी मुक्ती या उद्धार नहीं दिला सकता जो आप करते हैं या अपने स्वामे तुमें रखते हैं या जिसे उपलब्धी मानते हैं जो लोग इस बात को जान लेते हैं वे अक्सर विरक्त हो जाते हैं या अवसाद में चले जाते हैं और कहने लगते हैं जब कोई भी चीज आपको सच्ची पुर्णता परदान नहीं कर सकती है तो या फिर सारी जद्दो जहत कहें के लिए की जाए किसी भी चीज का फिर गंबर इस ग्यान को पाच चुके होंगे जब उन्होंने या लिखाता जो कुछ इस धर्दी पर किया जाता है वो सब मायने देखा है इसलिए धियान दो ये सब कुछ अब असार है मित्या भी मान है हवा को मुठी में बंद करने की कोशिस करने जैसा है जब आप इस मुकाम कर सफिन ये एक बार मुझे बताया 20 वर्स के अपने सन्यासी जिवन में मैंने जो सीखा है उसे मैं संश्चेप में एक वाकि में इस तरह कह सकता हूं जो आया है वह जायेगा भी मैंने यहीं सीखा है जो वह कहना चाह रहा था वहा दरसल यहा था मैंने सीखा है कि जो है के प्रति कोई प्रतिरोध मत करो मैंने सिखा है कि वर्तमान को होने दो और सभी चीजों तथा इस्तित्यों के और अस्थाई सवभाव को स्विकार करो इस तरह मैंने सांति पाई है जीवन के प्रति प्रत्रोध नो करना यानि शालिंता, सुघर्ता, मैत्रिभाव, सहज्टा, सरल्ता वर प्रफूल्ता की अवस्था में रहना यह अवस्था फिर इस बात पर निर्भर नहीं करेगी कि चीजे एक खास्त रस्य ही हो अच्छी या बुरी यह काफी यह बात काफी विरोधा भास भरी लग सकती है लेकिन जब किसी चीज पर आपकी निर्भरता नहीं रहेगी तो आपके जीवन की साधारन इस ठितियों में यानि बाहरी चीजों में परासुधार आने लगेगा वे चीजे लोग और इस ठितिया जिने आप समझते थे कि आपके सुख वो खुशी के लिए आवस्चक है अब वे आपकी किसी जद्दो जहाद और कुशिस के बिना ही आपके पास आने लगेगे और जब तक भी वे रहेंगे तब तक आप उनका आनन्द ले सकेंगे उनकी स सताएगा जीवन सहज वो सरल तरह से चला करेगा जो सुख जो खुशी किसी दूसरे सोरत से हासिल की जाती है वो बड़ी छिछली वो उथली हुआ करती है वो कभी भी बहुत गहरी नहीं होती है वो उस बीइंग का उस कांती में सांती का केवल एक फीका सा प्रतिविम होती है जिस बीइंग को आप अपने ही भीतर तप पाते हैं जब आप परतिरोधना करने की अवस्था में प्रविश कर जाते हैं बीइंग आपको मन के परस्पर विप्रीत धुरूओ के पार ले जाती है और चीजों पर रहने वाल निडभरतर से आपको मुक्त कर देती है आपक नकरात्मक्ता का स्त्माल करना और त्यागना जीतने भी आंतरिक प्रतिरोध हैं युश सभी किसी नर किसी तरह की नकरात्मक्ता के रूप में अनुभव किये जाते हैं नकरात्मक कोई भी हो वह प्रतिरोध खिंता वो रूटने वाली नराजगी से लेकर आत्मघाती निरासा तक रहता है परतिरोध कभी-कभी भावनात्मक्स संचीत दुख को जगा देता है भरका देता है और उस अवस्था में कोई छोटी सी भी बात प्रबल नकरात्मक्ता पैदा कर देती है जैसे क्रोध, आउसा या गहरा दुख अहम ऐसा मानता है कि नकरात्मक्ता के जड़िये वह वास्तुइता में हिर-फिर कर सकता है और इस तरह वह जैसा चाहता है वैसा पास सकता है उसका मानना है कि नकरात्मक्ता के जड़िये वह मनोवांशीत इस्थितिया पास सकता है और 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 वांशीत इस इस वास उभर कर आता है कि आपकी प्रसंता आपकी और प्रसंता आपकी इक्षा को पूरी कर देगी यदि आप अर्थारत मन यह मानता ही नहीं हो कि और प्रसंता कारगर होती है कामयाब होती है तो फिर आप उसे पैदा ही क्यों करेंगे वास्तों में तब यह यहीं है कि नकर जाए इसके की अवांशित इस्तिती को वह दूर करे वह उसे हमारे सामने बनाए रखती है। एक बार जब आप किसे नकरात्मक्ता के साथ खुद को तदात्मे कर लेते हैं तो फिर आप उसे छोड़ना नहीं चाहते हैं। बलकि एक गहरे और चैटन्ने इस्तर पर आप सकरात्मक्त बदलाव को भी नहीं चाहते हैं। ऐसा करदा आपको आपके दुखी, क्रोधी या सताय गए व्यक्ति वाली छोवी के लिए खत्रा पैदा कर देता है। तब आप अपने जिवान में सकरात्मक्ता की अपेक्छा करने लगते हैं। सहज रहती है, अब में पुरी तरह प्रचेंट रहती है। इतनी सांदार और बेनुक्स की केवल कोई मन से मुक्त प्राणे ही ऐसा रह सकता है। हाँ, कभी कभी दो बत्कों में लडाई हो जाती है, कभी किसी और स्पष्ट कारण से या कभी एक बत्क द्वारा दूसरे के निजी छेतर में आ जाने के कारण। जाले के कोवल में आ जाने कोवल के यादा है। तरह कर दो दो बत्क दोशना है। जाले कारण से बत्कों में आ जाने कभी कारण से प्राणी वीदार से लोगल